गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल edushala में। इस वीडियो में हम लोग घटना चक्र से संपूर्ण इतिहास देखेंगे। आधुनिक भारत का इतिहास, मध्यकालीन भारत का इतिहास और प्राचीन भारत का इतिहास, तीनों का डिस्कशन देखेंगे। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको नए नए वीडियो मिलता रहे। साथ ही वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आधुनिक भारत के इतिहास से। और सबसे पहले हम लोग उत्तरकालीन मुगल सम्राट देखेंगे। तो सबसे पहले बहादुर शाह प्रथम, जिसे साहेब अकबर के नाम से भी जाना जाता था, ये 1707 से 1712 तक रहा। जहांदार शाह, जिसे लंपट मूर्ख के नाम से जानते हैं, ये 1712 से 1713 के बीच रहा। फिर फर्रुखसियर आएगा, जिसे घृणित कायर के नाम से भी जाना जाता है, 1713 से 1719 तक। मोहम्मद शाह रंगीला 1719 से 1748 तक। अहमद शाह 1748 से 1754 तक। और फिर आलमगार आलमगीर द्वितीय जो है, ये अजीजुद्दीन के नाम से भी जाना जाता है, 1754 से 1759 तक। शाह आलम द्वितीय अली गौहर जिसे कहते थे, सत्रह सौ उनसठ से 1806 तक रहा। अकबर द्वितीय 1806 से 1837 तक और बहादुर शाह जफर अठारह सौ सैंतीस से अठारह सौ सत्तावन तक रहे। अब मुगलों से स्वतंत्र होने वाले जो राज्य थे, अवध, ये सादत खान और बुरहान मुल्क इसका नाम था। अवध को स्वतंत्रता जिसने घोषित की थी। और हैदराबाद की स्थापना, अवध की स्थापना सादत खान ने, हैदराबाद की स्थापना चिनकलीज खान या निजाम उल मुल्क ने किया था। रुहेलखंड ये दाऊद खान एवं अली मोहम्मद बंगश ने किया था। बंगाल का मुर्शिद कुली खान, कर्नाटक का सादत उल्ला खान था और भरतपुर का चूड़ामन एवं बदन सिंह था। तो ये सभी स्वतंत्र कराने वाले थे। अब देखेंगे यूरोपीय कंपनियों का आगमन। सबसे पहले पुर्तगाली आए हैं, P D E D F है जो, तो इसमें सबसे पहले पुर्तगाली हैं। यूरोप वासियों में सर्वप्रथम पुर्तगाली भारत आए थे। वास्को डी गामा ने मई चौदह सौ अंठानवे में भारत के पश्चिमी तट पर स्थित कालीकट बंदरगाह पहुंचकर भारत एवं यूरोप के बीच एक नए समुद्री मार्ग की खोज की। फ्रांसिस्को दी अल्मीडा को 1505 ईस्वी में भारत का प्रथम पुर्तगाली वायसराय बनाया गया। नोट देख लीजिए, यूरोपीय कंपनियों के भारत आगमन का क्रम है पुर्तगाली, डच, अंग्रेज, डेन, फ्रांसीसी। ठीक है, अब आगे देखते हैं। पुर्तगालियों ने अपनी पहली व्यापारिक कोठी कोचीन में खोली थी। पुर्तगालियों ने भारत में प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत करी थी। अब डच के बारे में देख लेते हैं। डच जो है नीदरलैंड या हॉलैंड के निवासी थे। डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 1602 ईस्वी में हुआ था। डचों द्वारा भारत में अपनी प्रथम व्यापारिक कोठी 1605 ईस्वी में मसूलीपट्टनम में खोली गई थी। अंग्रेजों के बारे में देख लेते हैं। इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ प्रथम ने 31 दिसंबर 1600 को ईस्ट इंडिया कंपनी को अधिकार पत्र प्रदान किया था। Captain Hawkins British East India Company के राजदूत के रूप में 1608 ईस्वी में जहांगीर के दरबार में आया था। जहांगीर ने अंग्रेजों को सूरत में 1613 ईस्वी में अस्थायी कारखाना स्थापित करने की अनुमति दी थी। इंग्लैंड के राजा चार्ल्स द्वितीय का विवाह 1661 में पुर्तगाली राजकुमारी कैथरीन ऑफ ब्रेगेंजा के साथ हुआ था। पुर्तगालियों ने चार्ल्स द्वितीय को दहेज के रूप में बम्बई द्वीप प्रदान किया था। बंगाल में अंग्रेजी शक्ति का उदय कैसे होता है, देखते हैं। मुर्शिद कुली खान बंगाल का स्वतंत्र शासक था। अलीवर्दी खान ने यूरोपियों की तुलना मधुमक्खियों से की है और कहा है कि यदि इन्हें न छेड़ा जाए तो शहद देंगी और यदि छेड़ा जाए तो काट काट कर मार डालेंगी। ये अलीवर्दी खान ने कहा है। अलीवर्दी खान की मृत्यु के पश्चात उसका नाती सिराजुद्दौला उसका उत्तराधिकारी बना था। सिराजुद्दौला 20 जून सत्रह सौ सत्तावन की रात में 146 अंग्रेजों को एक छोटे कमरे में बंद कर दिया गया। अगले सुबह मात्र 23 अंग्रेज ही जिंदा बचे थे और इस घटना को ब्लैक होल के नाम से जाना जाता है। प्लासी का युद्ध 23 जून सत्रह सत्तावन को अंग्रेज सेनापति रॉबर्ट क्लाइव और बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के बीच हुआ था। प्लासी के युद्ध में मीर जाफर की धोखाधड़ी के कारण सिराजुद्दौला की हार हुई थी। प्लासी के युद्ध के उपरांत अंग्रेजों ने मीर जाफर को बंगाल का नवाब बनाया था। अंग्रेजों ने मीर जाफर को हटाकर 1760 में उसके दामाद मीर कासिम को बंगाल का नवाब बनाया था। 22 अक्टूबर 1764 को बक्सर का युद्ध अंग्रेजों और मीर कासिम, अवध के नवाब सिराजुद्दौला, मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय, इन तीनों के संयुक्त सेना के बीच हुआ। हेक्टर मुनरो के नेतृत्व में अंग्रेजी सेना ने मीर कासिम की संयुक्त सेना को पराजित कर दिया। अब देखिए आंग्ल मैसूर युद्ध के बारे में देखते हैं। आंग्ल मैसूर युद्ध में प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर तक था। इस समय महत्वपूर्ण संधि थी मद्रास की संधि के साथ इसका, इस युद्ध का समाप्ति होती थी सत्रह सौ उनसठ में, नहीं सेवेंटी सिक्सटी नाइन है, ठीक है। मद्रास की संधि सेवेंटीन सिक्सटी नाइन में हुई थी। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध जो है 1780 से चौरासी के बीच हुआ और इस समय गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग था और मैंगलोर की संधि जो सत्रह सौ चौरासी में हुई है उसके द्वारा ये खत्म हुआ। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध 1790 से सत्रह सौ बानवे के बीच हुआ। कॉर्नवालिस जो था गवर्नर जनरल था और श्रीरंगपट्टनम की संधि सत्रह सौ बानवे ईस्वी में के साथ इस युद्ध की समाप्ति होती है। अब चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ निन्यानवे में होगा और इस समय लॉर्ड वेलेजली जो है गवर्नर जनरल था, ठीक है। और फिर इसके बाद टीपू सुल्तान मारा गया और उसके बाद मैसूर का को मिला लिया गया अंग्रेजों द्वारा, ठीक है। अब आगे देखते हैं आंग्ल मराठा युद्ध के बारे में। प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध जो था 1775 से सत्रह सौ बयासी के बीच, गवर्नर जनरल जो था वारेन हेस्टिंग था इस समय। द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध 1803 से 1805 तक, वेलेजली इस समय गवर्नर जनरल था। तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध 1817 से 1818 के बीच लॉर्ड हेस्टिंग जो था इस समय गवर्नर जनरल था। तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध 1817 से 1818 के पश्चात पेशवा का जो वंशानुगत पद था उसको समाप्त कर दिया गया। पेशवा बाजीराव द्वितीय अंतिम पेशवा था। अब सिख एवं अंग्रेज के संबंध देखते हैं। सिख धर्म के संस्थापक गुरु नानक थे। गुरु नानक का जन्म 1469 ईस्वी में पंजाब के तलवंडी नामक स्थान पर हुआ था। पंद्रह सौ उनतालीस में करतारपुर में गुरु नानक की मृत्यु हो गई थी। गुरु अंगद के बारे में देखते हैं, ये पंद्रह सौ उनतालीस से बावन तक रहे। ये सिखों के दूसरे गुरु थे। गुरु अंगद ने गुरुमुखी लिपि का आविष्कार किया था। अकबर ने गुरु रामदास को 500 बीघा जमीन प्रदान किया था और इसी जमीन पर इन्होंने अमृतसर नगर की स्थापना करी थी। अब गुरु अर्जुन देव ने आदि ग्रंथ की रचना की थी। गुरु अर्जुन को राजकुमार खुसरो की सहायता करने के कारण जहांगीर ने 1606 में मृत्युदंड दे दिया था। सिखों के नवे गुरु तेग बहादुर हुए। ये सोलह से 1675 तक रहे। गुरु गोविंद सिंह 1675 से 1708 के बीच में सिखों के दसवें एवं अंतिम गुरु थे।
गुरु गोविंद सिंह का जन्म सोलह में पटना में हुआ था। गुरु गोविंद सिंह ने सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में बैसाखी के दिन खालसा पंथ की स्थापना की थी। गुरु गोविंद सिंह ने सिख अनुयायियों से पांच वस्तुएं केस, कंघा, कच्छा, कृपान, कड़ा धारण करने को कहा था। गुरु गोविंद सिंह की हत्या कर दी गई 1708 में। दक्षिण भारत में नांदेड़ नामक स्थान पर एक पठान ने इनकी हत्या कर दी थी। बंदा बहादुर ने प्रथम सिख राज्य की स्थापना की। बंदा बहादुर को फर्रुख सियर के शासनकाल में मृत्युदंड दे दिया गया था। अब रंजीत सिंह सत्रह सौ निन्यानवे में लाहौर के शासक बनते हैं और रंजीत सिंह का संबंध सुकर चकिया मिसल से था। रंजीत सिंह का राज्य चार सूबों में बटा था, पेशावर, कश्मीर, मुल्तान, लाहौर। रंजीत सिंह के साम्राज्य की राजधानी लाहौर थी। रंजीत सिंह को कोहिनूर हीरा जो था वो शाह शुजा से प्राप्त हुआ था, कोहिनूर हीरा। अब देखेंगे आंग्ल सिख युद्ध के बारे में। तो प्रथम आंग्ल सिख युद्ध ये 1845 से 46 के बीच होता है और इसमें संधि जो होती है भैरोवाल की संधि 1846 में होती है। द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध अठारह सौ उनचास में होता है और अंग्रेजी राज्य में पंजाब का विलय कर दिया जाता है। अब अंग्रेजी शासन के विरुद्ध महत्वपूर्ण जो विद्रोह हुए हैं और उससे प्रभावित क्षेत्र, संबंधित नेता और उसका इस भी देख लेते हैं। तो सबसे पहले सन्यासी विद्रोह होगा बिहार बंगाल में और नेता जो थे इनसे संबंधित केना सरकार और दीर्जी नारायण, ये सत्रह से 1800 के बीच रहा। चुआर विद्रोह बा, बांकुड़ा बंगाल में दुर्जन सिंह नेता थे और सत्रह सौ उनहत्तर से निन्यानवे तक ये रहा, सत्रह सौ निन्यानवे तक। पौलीकरों का विद्रोह हुआ था तमिलनाडु में, वीर पी कट्टबोमन इसके नेता थे और सत्रह सौ निन्यानवे से 1801 तक ये रहा। भील विद्रोह पश्चिमी घाट में हुआ था और त्रयंबक जी इसके संबंधित नेता थे और ये 1818 से 31 के बीच हुआ। रामोसी विद्रोह देखिए, पश्चिमी घाट प्रभावित क्षेत्र था और चित्तर सिंह और उमा जी इसके नेता थे। 1822 से 26 के बीच पागलपंथी विद्रोह जो हुआ है बंगाल संबंधित है और करम शाह एवं टीपू इसके नेता थे। 1825 से 33 के बीच ये हुआ है। अहोम विद्रोह असम से संबंधित है, गोमधर कुंवर रूपचंद्र कोनार इसके नेता थे, 1828 से 33 के बीच हुआ है। वहाबी आंदोलन बिहार उत्तर प्रदेश में हुआ है, सैयद अहमद बरेलवी जी थे इनके नेता और 1826 से इकहत्तर तक ये रहा। वहाबी आंदोलनकारी नोट में देख लीजिए, वहाबी आंदोलनकारी मोहम्मद साहब कालीन इस्लाम को पुनः स्थापित करना चाहते थे, इन्हें सुधार पसंद नहीं था।
कोल विद्रोह देखते हैं तो ये छोटा नागपुर झारखंड से संबंधित है और इसके नेता बुद्धू भगत थे। 1831 से 32 के बीच ये चला है। खोंड विद्रोह तमिलनाडु से बंगाल तक था और चक्र बिसोई इसके नेता थे। 1817 से 1856 तक ये रहा। खासी विद्रोह मेघालय संबंधित है। तीरथ सिंह इसके नेता थे। अठारह में ये विद्रोह हुआ था। फराइजी आंदोलन बंगाल से संबंधित है। सरईतुल्ला दादू मियाँ इसके नेता थे और ये 1838 से संतावन तक रहा। संथाल विद्रोह संथाल विद्रोह बंगाल एवं झारखंड से संबंधित है। सिद्धू कान्हू इसके नेता थे और 1855 से छप्पन के बीच रहा। मुंडा विद्रोह झारखंड से संबंधित है। बिरसा मुंडा नेता थे। 1899 से 1900 के बीच रहा। पाइका विद्रोह उड़ीसा संबंधित है। बक्सी जगबंधु जो थे नेता और 1817 से 25 तक ये रहा। नील विद्रोह बंगाल से संबंधित है और इसके नेता दिगंबर विश्वास और विष्णु विश्वास थे। अठारह से 60 तक इसका काल रहा। पाबना विद्रोह, पाबना बंगाल में ईशान चंद्र राय एवं शंभुपाल इसके नेता थे। 1873 से 76 तक रहा। दक्कन विद्रोह महाराष्ट्र में 1874 से 75 के बीच विद्रोह हुआ था। मोबला विद्रोह मालाबार केरल में अली मुसलियार जो थे इसके नेता 1920 से 22 के बीच ये विद्रोह रहा। कूका आंदोलन पंजाब में भगवत जवाहर मल इसके नेता थे 1840 से बहत्तर तक ये रहा। रंपावो का विद्रोह आंध्र प्रदेश बिहार में सीताराम राजू इसके नेता और 1922 से 1924 तक रहा। टाना भगत आंदोलन जो है झारखंड से संबंधित है और ये जतरा भगत इसके नेता 1914 तक ये। अब देखेंगे अठारह का विद्रोह। अठारह की क्रांति का तात्कालिक कारण गाय और सुअर की चर्बी वाला कारतूस था। चौदहवीं चौंतीसवीं है, ठीक है, थर्टी फोर है। चौंतीसवीं रेजिमेंट बैरकपुर के सैनिक मंगल पांडे ने अपने अधिकारी लेफ्टिनेंट बाग और जनरल ह्यूसन को गोली मार दी। फलस्वरूप उन्हें गिरफ़्तार कर 8 अप्रैल अठारह को फांसी दे दी गई। 10 मई अठारह को मेरठ छावनी में सैनिकों ने विद्रोह कर दिया तथा अगले दिन दिल्ली पर नियंत्रण कर लिया। अठारह की क्रांति के समय भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग और इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? पामर्स्टन थे।
अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के स्वरूप के बारे में इतिहासकारों का जो मत है उसे देख लीजिए, एग्जाम में आता है। यह भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम था, तो ये बी डी सावरकर ने कहा है। यह राष्ट्रीय विद्रोह था, डिजरायली ने कहा है। यह पूर्णतया सिपाही विद्रोह था, सर जॉन लॉरेंस एवं सीले ने कहा है। यह अंग्रेजों के विरुद्ध हिंदू एवं मुसलमानों का षड्यंत्र था, जेम्स आउट्रम और डब्ल्यू टेलर ने कहा है। बर्बरता तथा सभ्यता के बीच युद्ध था, टी आर होम्स के द्वारा कहा गया है। यह धर्मांधों का ईसाइयों के विरुद्ध युद्ध था, ये एल ई आर रिज के द्वारा कहा गया है। अब देखिए महत्वपूर्ण पुस्तकें और उसके लेखक। The Indian war of independence अठारह सौ सत्तावन बी डी सावरकर से संबंधित है। The great rebellion Ashok Mehta से, Sepoy mutiny and the revolt of 1857 ये आर सी मजुमदार से संबंधित है। 1857 एस एन सेन ने लिखा है। इसी में अब देखते हैं कि किस स्थान पे किसने विद्रोह का नेतृत्व किया था और दमन किसने किया था। दिल्ली में देखा जाए तो बहादुर शाह जफर और बख्त खान ने विद्रोह का नेतृत्व किया था 11 मई अठारह सौ सत्तावन को। और दमन किसने किया था? निकलसन एवं हडसन ने किया था 21 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को। कानपुर में नेता थे नाना साहब और तात्या टोपे। 5 जून अठारह सौ सत्तावन डेट था। विद्रोह का दमन कैंपबेल ने किया था 6 दिसंबर अठारह सौ सत्तावन को। लखनऊ के नेता, लखनऊ में जो विद्रोह था अठारह सौ सत्तावन का, उसके नेता बेगम हजरत महल 30 मई अठारह सौ सत्तावन को। और दमन किसने किया था? कैंपबेल ने मार्च अठारह सौ अंठावन को। झांसी के नेता रानी लक्ष्मीबाई थी, जून अठारह सौ सत्तावन में विद्रोह किया था और दमन किया था ह्यूरोज ने अठारह सौ अंठावन को। इलाहाबाद में लियाकत अली नेता थे जून अठारह सौ सत्तावन में और विद्रोह का दमन कर्नल नील के द्वारा अठारह सौ अंठावन में किया गया था। जगदीशपुर में देखें तो जगदीशपुर में नेता थे कुंवर सिंह जून अठारह सौ सत्तावन और विलियम टेलर एवं विंसेंट आयर ने यहाँ अठारह सौ अंठावन में विद्रोह का दमन किया था। बरेली में देखें तो खान बहादुर खान नेता थे, अठारह सौ सत्तावन में विद्रोह किए थे, दमन किया था कैंपबेल ने अठारह सौ अंठावन में। फैजाबाद में नेता मौलवी अहमदुल्ला थे अठारह सौ सत्तावन और कैंपबेल जो थे इस यहाँ पे विद्रोह का दमन अठारह सौ अंठावन में किया था। ठीक है, तात्या टोपे का वास्तविक नाम क्या था? रामचंद्र पांडुरंग। रानी लक्ष्मीबाई 17 जून अठारह को वीर गति को प्राप्त हुई थी। अब हम लोग धार्मिक और सामाजिक सुधार आंदोलन देखेंगे और इसमें सबसे पहले है ब्रह्म समाज। तो ब्रह्म समाज की स्थापना 20 अगस्त 1828 को राजा राम मोहन राय ने किया था। राजा राम मोहन राय ने 1815 में आत्मीय सभा का गठन भी किया था। वेदांत कॉलेज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने 1825 में किया था। राजा राम मोहन राय को भारतीय पत्रकारिता का अग्रदूत माना जाता है। राजा राम मोहन राय ने डेविड हेयर के सहयोग से 1817 में कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना की थी। मुगल सम्राट अकबर द्वितीय ने राम मोहन राय को राजा की पदवी प्रदान की थी। देवेंद्रनाथ टैगोर ने तत्वबोधिनी सभा की स्थापना किया था। केशव चंद्र सेन ने भारतीय ब्रह्म समाज के गठन किया था। अब देखेंगे प्रार्थना समाज के बारे में। आत्माराम पांडुरंग ने अठारह सौ सड़सठ में बम्बई में प्रार्थना समाज की स्थापना करी थी। महादेव गोविंद रानाडे को पश्चिमी भारत में सांस्कृतिक पुनर्जागरण का अग्रदूत कहा जाता है। अब देखेंगे हम लोग सामाजिक सुधार। तो प्रतिबंध वर्ष दिया है, गवर्नर जनरल और विषय दिया है। तो शिशुवध सत्रह सौ पंचानवे में और 1804 में प्रतिबंध लगाया गया था। इसमें शिशुवध पर रोक लगाया गया था। सती प्रथा अठारह सौ उनतीस में लॉर्ड विलियम बेंटिक इस समय गवर्नर जनरल थे और इसका विषय था सती प्रथा पर रोक। दास प्रथा अठारह में किया गया था, एलन बरो गवर्नर जनरल और दास प्रथा पर रोक लगाया गया था। विधवा पुनर्विवाह अठारह सौ छप्पन में लॉर्ड कैनिंग के समय विधवा विवाह की अनुमति दी गई थी। नेटिव मैरिज एक्ट जो है अठारह सौ बहत्तर में नॉर्थ बुक के समय किया गया था और ये अंतरजातीय विवाह को प्रोत्साहन से संबंधित था। एज ऑफ कंसेंट एक्ट अठारह सौ इक्यानवे में लैंसडाउन के समय और लड़कियों के विवाह की आयु 12 वर्ष निश्चित इसमें की गई थी। शारदा एक्ट जो है उन्नीस सौ उनतीस में आया था इरविन के समय और लड़कियों के विवाह की उम्र इसमें चौदह वर्ष निश्चित किया गया था। अब आगे देखते हैं, रानाडे ने पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना 1870 में की थी और इन्हें महाराष्ट्र का सुकरात कहा जाता है। 21 दिसंबर अठारह सौ तिरानवे को डी के कर्वे ने विधवा पुनर्विवाह एसोसिएशन बनाया। आर्य समाज का देखते हैं। आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती ने बम्बई में 1875 में आर्य समाज की स्थापना किया था। दयानंद सरस्वती ने वेदों की ओर लौटो का नारा भी दिया था। स्वामी दयानंद सरस्वती की प्रमुख पुस्तकें देख लेते हैं।
तो सत्यार्थ प्रकाश है, ये 1875 में प्रकाशित हुआ था। पंच महायज्ञ विधि 1874 में, पाखंड खंडन ये 1866 में, अद्वैत मत का खंडन अठारह सौ सड़सठ सॉरी सेवेंटी सेवन है, तो 1877 में इसका प्रकाशन किया गया था। अब देखेंगे आगे यंग बंग आंदोलन के बारे में। तो 1826 में इस आंदोलन की शुरुआत हेनरी विवियन डेरोजियो द्वारा किया गया था। सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने डेरोजियो को बंगाल में आधुनिक सभ्यता का अग्रदूत कहा है, अपनी जाति के पिता के रूप में स्वीकार किया है। रामकृष्ण मिशन एवं स्वामी विवेकानंद। स्वामी विवेकानंद दक्षिणेश्वर के स्वामी कहे जाने वाले रामकृष्ण परमहंस के शिष्य, परम शिष्य थे। स्वामी विवेकानंद का बचपन का नाम नरेंद्र नाथ था। अठारह सौ तिरानवे में अमेरिका के शिकागो शहर में आयोजित विश्व धर्म सम्मेलन में स्वामी विवेकानंद ने भारत का नेतृत्व किया। अठारह सौ छियानवे में स्वामी जी अमेरिका में वेदांत सभा की स्थापना की। अठारह सौ सत्तानवे में स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की। सुभाष चंद्र बोस ने स्वामी विवेकानंद को आधुनिक राष्ट्रीय आंदोलन का आध्यात्मिक पिता कहा है। अब थियोसोफिकल सोसाइटी के बारे में देखते हैं। मैडम ब्लावत्स्की तथा कर्नल आलकाट ने न्याय ने, ने न्यूयॉर्क में 1875 में थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किया। थियोसोफिकल जो सोसाइटी है वो अड्यार मद्रास में अंतर्राष्ट्रीय इसका कार्यालय अठारह सौ बयासी में खोला गया। आलकट की मृत्यु के पश्चात 1907 में एनी बेसेंट इस सोसाइटी की अध्यक्षा बन गई। अन्य सामाजिक सुधार आंदोलन लोकहितवादी के नाम से गोपाल हरि देशमुख को जाना जाता है। Bharatiya Sevak Sangh the servant of India society की स्थापना 1905 में गोपाल कृष्ण गोखले ने किया था। मुस्लिम सुधार आंदोलन देखिए तो सर सैयद अहमद खान ने अलीगढ़ आंदोलन चलाया था। मोहम्मद कासिम ननौती एवं रशीद अहमद गंगोही ने 1866 में देवबंद में इस्लामी मदरसे की स्थापना करी थी। मिर्जा गुलाम अहमद ने अठारह सौ नवासी में अहमदिया आंदोलन की स्थापना की थी। अठारह में सर सैयद अहमद खान ने साइंटिफिक सोसाइटी तथा 1875 में Aligarh Muslim Anglo Oriental College की स्थापना की थी और यही कॉलेज वर्ष 1920 में अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय में परिवर्तित हो गया। वर्ष 1930 में सर्वप्रथम द्विराष्ट्र सिद्धांत की बात मोहम्मद इकबाल ने किया था। इकबाल ने अपनी पुस्तक बंग ए दर्रा में पहली बार इंकलाब शब्द का प्रयोग किया था। निम्न जातीय आंदोलन देखिए, अठारह में बम्बई में ज्योतिबा फूले ने सत्य शोधक समाज की स्थापना करी थी। ज्योतिबा फूले ने गुलामगिरी नामक पुस्तक की रचना की थी। 1924 में अंबेडकर ने बम्बई में बहिष्कृत हितकारिणी सभा की स्थापना की थी और 1927 में मराठी में बहिष्कृत भारत नामक पत्रिका का प्रकाशन अंबेडकर ने किया था। 1932 में महात्मा गांधी ने अछूतों को हरिजन नाम दिया और साथ ही हरिजन सेवक संघ की स्थापना करी। अब अन्य सुध आंदोलन व सुधार देखिए। विधवा पुनर्विवाह हेतु ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने अथक प्रयत्न किया था। डीके कर्वे ने 1916 में मुंबई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। भारतीय राष्ट्रीय संघ कांग्रेस का पूर्व नाम, तो भारतीय राष्ट्रीय संघ की स्थापना 1885 में एलेन ऑक्टेवियन ह्यूमन ह्यूम के द्वारा किया गया था, ए ओ ह्यूम के द्वारा। कांग्रेस का पहला अधिवेशन 28 दिसंबर अठारह को बम्बई के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत विद्यालय में हुआ था। अब हम लोग देखेंगे उपाधि और प्राप्तकर्ता एवं दाता, ठीक है। तो गुरुदेव की उपाधि रविन्द्रनाथ टैगोर को महात्मा गांधी ने दिया था और महात्मा महात्मा की उपाधि महात्मा गांधी को रविन्द्रनाथ टैगोर ने दिया था। नेताजी की उपाधि सुभाष चंद्र बोस को एडोल्फ हिटलर ने दिया था। सरदार की उपाधि वल्लभ भाई पटेल को बारदोली की महिलाओं के द्वारा दिया गया था। देश रत्न या आजाद शत्रु ये दिया गया था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को महात्मा गांधी के द्वारा। कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना को महात्मा गांधी ने दिया था। देश नायक सुभाष चंद्र बोस को दिया गया था रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा। विवेकानंद, स्वामी विवेकानंद को महाराजा खेतड़ी के द्वारा दिया गया था। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को सुभाष चंद्र बोस ने दिया था और राजा की उपाधि राम मोहन राय को अकबर द्वितीय ने दिया था। तो अब हम लोग देखेंगे भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित महत्वपूर्ण संगठन एवं संस्थाएँ। तो एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना सत्रह सौ चौरासी में विलियम जोन्स के द्वारा की गई थी। आत्मीय सभा की स्थापना 1815 में राजा राम मोहन राय के द्वारा किया गया था। युवा बंगाल आंदोलन 1826 में हेनरी लुई डिवियन डेरोजियो के द्वारा। ब्रह्म समाज की स्थापना 1828 में राजा राम मोहन राय के द्वारा। तत्वबोधनी सभा की स्थापना अठारह में देवेंद्र नाथ ठाकुर के द्वारा दिया गया, किया गया था। परमहंस मंडली अठारह में किसके द्वारा?
आत्माराम पांडुरंग, बालकृष्ण जयकर और दादोबा पांडुरंग के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। रहनुमाई मजदायन सभा, ये अठारह सौ इक्यावन में इसकी स्थापना दादा भाई नौरोजी ने किया था। मोहम्मडन लिटरेरी सोसाइटी की स्थापना अठारह में अब्दुल लतीफ़ ने किया था। वेद समाज की स्थापना अठारह में श्री के श्री धरालू नायडू ने किया था। के श्री धरालू नायडू ने। साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना अठारह में सर सैयद अहमद खान के द्वारा किया गया था। ईस्ट इंडियन एसोसिएशन की स्थापना अठारह में दादा भाई नौरोजी ने किया था। पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना 1870 में एम जी रानाडे के द्वारा। प्रार्थना समाज की स्थापना अठारह सौ सड़सठ में आत्माराम पांडुरंग के द्वारा। सत्य शोधक समाज की स्थापना 1873 में ज्योतिबा फुले के द्वारा किया गया था। Aligarh Mohammedan Anglo Oriental College की स्थापना 1875 में सर सैयद अहमद खान के द्वारा किया गया था। इंडियन लीग 1875 में शिशिर कुमार घोष के द्वारा किया गया था। आर्य समाज 1875 में स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा स्थापना की गई थी। थियोसोफिकल सोसाइटी 1875 में मैडम ब्लावत्स्की एवं कर्नल अल्कॉट के द्वारा। इंडियन एसोसिएशन 1876 में आनंद मोहन बोस और सुरेंद्र नाथ बनर्जी के द्वारा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 1885 में ए ओ ह्यूम के द्वारा। बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना 1885 में फिरोज शाह मेहता, तैलंग तथा तैयब जी के द्वारा की गई थी। वेलूर मठ की स्थापना अठारह में स्वामी विवेकानंद के द्वारा। इंडियन सोशल कॉन्फ्रेंस की स्थापना अठारह सतासी में महादेव गोविंद रानाडे के द्वारा। शारदा सदन की स्थापना अठारह सौ नवासी में रमाबाई के द्वारा किया गया था। और रामकृष्ण मिशन की स्थापना अठारह में स्वामी विवेकानंद के द्वारा स्थापित किया गया था। अभिनव भारत संस्था 1904 में विनायक दामोदर तथा गणेश दामोदर सावरकर के द्वारा किया गया था। अब नेक्स्ट है the servant of India society की स्थापना 1905 में गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा। मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में आगा खान एवं सलीम उल्ला के द्वारा। सोशल सर्विस लीग की स्थापना 1911 में श्री नारायण मल्हार जोशी के द्वारा।
विश्व भारती की स्थापना 1921 में रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा किया गया था। गद्दर पार्टी की स्थापना 1913 में लाला हरदयाल के द्वारा। हिंदू महासभा की स्थापना 1915 में मदन मोहन मालवीय के द्वारा। होम रूल लीग की स्थापना 1916 में तिलक एवं एनी बेसेंट के द्वारा किया गया था। विमेंस इंडिया एसोसिएशन 1917 में एनी बेसेंट के द्वारा। खिलाफत आंदोलन 1919 में अली बंधु के द्वारा। अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस की स्थापना 1920 में एम एन राय के द्वारा किया, एम एन जोशी के द्वारा, सॉरी, एम एन जोशी के द्वारा किया गया था। स्वराज पार्टी की स्थापना 1923 में मोतीलाल नेहरू एवं चितरंजन दास के द्वारा। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना 1924 में सचिंद्रनाथ सन्याल के द्वारा। बहिष्कृत हितकारिणी सभा, इसकी स्थापना 1924 में बी आर अंबेडकर के द्वारा। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ 1925 में डॉक्टर हेडगेवार के द्वारा। नौजवान सभा 1926 में भगत सिंह, छबीलदास एवं यशपाल के द्वारा। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन 1928 में भगत सिंह एवं चंद्रशेखर आजाद के द्वारा। खुदाई खिदमतगार उन्नीस सौ उनतीस में अब्दुल गफ्फार के खान के द्वारा। हरिजन सेवक संघ पुणे में 1932 में महात्मा गांधी के द्वारा। स्वतंत्र श्रमिक पार्टी की स्थापना 1936 में बी आर अंबेडकर के द्वारा। फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस के द्वारा। आज़ाद हिंद फौज की स्थापना 1942 में रास बिहारी बोस के द्वारा और आज़ाद हिंद सरकार की स्थापना उन्नीस में सुभाष चंद्र बोस के द्वारा। तो ये सभी संस्थाएं थी। अब आगे हम लोग देखेंगे ब्रिटिश काल में शिक्षा का विकास। गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग ने 1780 में कलकत्ता मदरसा की स्थापना की, जिसमें फारसी और अरबी भाषा का अध्ययन होता था। ब्रिटिश रेजिडेंट जोनाथन डंकन ने सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में वाराणसी में हिंदू कानून और दर्शन हेतु संस्कृत कॉलेज की स्थापना की थी। लॉर्ड वेलेजली ने 1800 ईस्वी में कंपनी के असैनिक अधिकारियों की शिक्षा के लिए फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की थी। सर्वप्रथम 1813 के चार्टर एक्ट में एक लाख रुपया भारत में शिक्षा के प्रसार हेतु व्यय करने का प्रावधान किया गया। अलेक्जेंडर डफ द्वारा शिक्षा के अधोमुखी निस्यंदन के सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया था। लॉर्ड मैकाले ने इसे भारत में लागू करवाया। चार्ल्स वुड के डिस्पैच को अठारह सौ चौवन ईस्वी में भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। हंटर कमीशन का गठन अठारह सौ बयासी में किया गया था, जिसने प्राथमिक शिक्षा के प्रसार हेतु उपाय सुझाया था।
1902 में लॉर्ड कर्जन द्वारा थॉमस रैले की अध्यक्षता में विश्वविद्यालय आयोग का गठन किया गया था, जिसके फलस्वरूप भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 पारित किया गया। वर्ष 1917 में ब्रिटिश सरकार ने कलकत्ता विश्वविद्यालय की संभावनाओं के अध्ययन तथा रिपोर्ट के लिए सैडलर विश्वविद्यालय आयोग का गठन किया। उन्नीस सौ उनतीस में भारत में शिक्षा के विकास पर रिपोर्ट देने के लिए हार्टोग समिति का गठन किया गया था। 1944 में केंद्रीय शिक्षा मंत्रणा मंडल ने एक राष्ट्रीय शिक्षा योजना तैयार की, जिसे सार्जेंट योजना के नाम से जाना जाता है। राधा कृष्णन आयोग 1948 के सुझावों पर भारत सरकार ने उन्नीस सौ तिरपन में विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना करी थी। भारतीय समाचार पत्रों का इतिहास देख लेते हैं। भारत में प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत सोलहवीं सदी में पुर्तगाली मिशनरियों के द्वारा की गई थी। जेम्स ऑगस्टस हिक्की ने 1780 में द बंगाल गजट का प्रकाशन किया, जिसे भारत का प्रथम अखबार माना जाता है। जुगल किशोर के द्वारा 1826 में कलकत्ता से हिंदी में प्रकाशित उदंत मार्तंड को भारत का पहला हिंदी समाचार पत्र माना जाता है। गदर का प्रकाशन सैन फ्रांसिस्को अमेरिका से 1913 में किया गया। इसका प्रकाशन उर्दू, अंग्रेजी, पंजाबी आदि भाषाओं में हुआ था। प्रेस के विरुद्ध लगाए गए प्रतिबंध देख लेते हैं। लॉर्ड वेलेजली ने 1799 में प्रेस नियंत्रण अधिनियम सेंसरशिप द्वारा समाचार पत्रों पर नियंत्रण लगाया था। चार्ल्स मेटकॉफ को समाचार पत्रों का मुक्तिदाता कहा जाता है। मेटकॉफ ने liberation of the Indian press act लागू करवाया था। अब हम लोग महत्वपूर्ण पत्र, पत्रिकाएं एवं पुस्तक देख लेते हैं और संपादक। अभ्युदय, लीडर हिंदुस्तान, ये मदन मोहन मालवीय की पत्रिका थी। इंडियन मिरर मनमोहन घोष, केशव चंद्र सेन से संबंधित है। इंडिपेंडेंट मोतीलाल नेहरू से, काल शिवराम महादेव परांजपे का था। कॉमरेड हमदर्द ये मोहम्मद अली का था। केसरी मराठी में, द मराठा जो था अंग्रेजी में, और गीता रहस्य, ये तीनों जो पत्रिका थी ये बाल गंगाधर तिलक की थी। कर्मयोगी, युगांतर, वंदे मातरम, लाइफ डिवाइन, सावित्री, ये अरविंद घोष की पत्रिका थी। Bengali a nation in making Surendranath Banerjee का, भवानी मंदिर बारिंद्र कुमार घोष का, यंग इंडिया, हरिजन, Navjivan, Hind Swaraj, my experiment with truth, ये महात्मा गांधी का था। संवाद कौमुदी राजा राममोहन राय से संबंधित है। सोम प्रकाश ईश्वर चंद्र विद्यासागर का था। अमृत बाजार पत्रिका शिशिर कुमार घोष से संबंधित है। Commonweal New India Annie Besant से संबंधित है। फ्री हिंदुस्तान तारक दा, नाथ दास से। द रिवोल्यूशनरी ये सचिंद्र नाथ सन्याल से। Poverty and un British rule in India और रास्त गोफ्तार ये दादा भाई नौरोजी का था। इंडिया डिवाइडेड डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद से संबंधित है। अनहैप्पी इंडिया लाला लाजपत राय का था। इंडिया विंस फ्रीडम गुब्बारे खातिर अल हिलाल ये अबुल कलाम आज़ाद से संबंधित था। Discovery of India, glimpses of world history, hints for self culture ये किसका था? जवाहरलाल नेहरू का था। ठीक है, इसमें ही हिंट्स फॉर सेल्फ कल्चर ये लाला हरदयाल का है। ठीक है, और discovery of India, glimpses of world history ये जवाहरलाल नेहरू का है। Indian unrest sir Valentine Cyril का था। India for Indians Chittaranjan Das, home in the world और गीतांजलि ये रविन्द्रनाथ टैगोर का है। नील दर्पण दीन बंधु मित्र का है। सोजे वतन कर्मभूमि शतरंज के खिलाड़ी ये प्रेमचंद से संबंधित है। बंग ए दरा तरान ए हिंद ये मोहम्मद इकबाल का है। भारत भारती मैथिली शरण गुप्त से संबंधित है। भारत दुर्दशा भारतेंदु हरिश्चंद्र से। कांग्रेस का इतिहास पट्टाभी सीतारमैया से। सत्यार्थ प्रकाश दयानंद सरस्वती से संबंधित है। इंडियन स्ट्रगल ये सुभाष चंद्र बोस से। आनंद मठ देवी चौधरानी बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय से संबंधित है। बंदी जीवन सचिन नाथ सन्याल से संबंधित है। अब देखेंगे हम लोग कांग्रेस के प्रमुख अधिवेशन और उनके प्रमुख तथ्य। ठीक है, तो चलिए इसको देखते हैं। पहला अधिवेशन 1885 में, स्थान कहाँ था? बम्बई में, और अध्यक्ष थे व्योमेश चंद्र बनर्जी। इसमें विशेष क्या था? बहत्तर प्रतिनिधि शामिल हुए थे। दूसरा अधिवेशन 1886 में कलकत्ता में हुआ था और दादा भाई नौरोजी इसके अध्यक्ष थे। तीसरा अधिवेशन अठारह सौ सतासी में मद्रास में बदरुद्दीन तैयब जी इसके अध्यक्ष थे और ये विशेष था प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी थे। चौथा अधिवेशन 1888 में इलाहाबाद में हुआ था, जॉर्ज यूले इसके अध्यक्ष थे और ये प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष थे।
बारहवां अधिवेशन अठारह सौ छियानवे में कलकत्ता में हुआ था। रहीमतुल्ला सयानी इसके अध्यक्ष। पहली बार वंदे मातरम इसमें गाया गया था। इक्कीसवां 1905 में हुआ था बनारस में, गोपाल कृष्ण गोखले इसके अध्यक्ष थे। बाईसवां जो था ये 1906 में कलकत्ता में हुआ था, दादा भाई नौरोजी इसके अध्यक्ष थे और पहली बार स्वराज शब्द का यहाँ प्रयोग किया गया था। तेईसवां अधिवेशन 1907 में सूरत में हुआ था, स्थगित हुआ था और ये डॉक्टर रास बिहारी घोष जो थे इसके अध्यक्ष थे। कांग्रेस का जो प्रथम विभाजन था इसी समय हुआ था। तेईसवां 1908 में मद्रास में हुआ था, डॉक्टर रास बिहारी घोष इसके अध्यक्ष थे। कांग्रेस संविधान का इसमें निर्माण हुआ था। पच्चीसवां 1910 में इलाहाबाद में हुआ था, विलियम वेडरबर्न इसके अध्यक्ष थे। छब्बीसवां 1911 में कलकत्ता में पंडित विशन नारायण दास इसके अध्यक्ष थे और इसी समय पहली बार जन गण मन गाया गया था। इकतीसवां 1916 में हुआ था लखनऊ में, अंबिका चरण मजुमदार इसमें अध्यक्ष थे और कांग्रेस मुस्लिम लीग पैक्ट इसमें हुआ था। बत्तीसवां 1917 में हुआ था कलकत्ता में और एनी बेसेंट इसके अध्यक्ष थी, प्रथम महिला अध्यक्ष। विशेष अधिवेशन एक हुआ था 1918 में बम्बई में, हसन इमाम इसके अध्यक्ष थे और इस समय कांग्रेस का दूसरा विभाजन हुआ था। चौंतीसवां अधिवेशन 1919 में अमृतसर में पंडित मोतीलाल नेहरू अध्यक्ष थे। पैंतीसवां में 1920 नागपुर में सी वी राघवाचारी इसके अध्यक्ष थे। कांग्रेस संविधान में परिवर्तन हुआ था। विशेष अधिवेशन 1920 में एक हुआ था जो कलकत्ता में लाला लाजपत राय के समय हुआ था, अध्यक्ष थे लाला लाजपत राय। छत्तीसवां अधिवेशन 1921 में अहमदाबाद में हुआ था, सी आर दास इसके अध्यक्ष थे, कार्यकारी अध्यक्ष हकीम अजमल खान थे। सैंतीसवां अधिवेशन 1922 गया में हुआ था, देशबंधु चितरंजन दास इसके अध्यक्ष थे। विशेष अधिवेशन 1930-23 में दिल्ली में हुआ था, इसके अध्यक्ष अबुल कलाम आजाद थे, सबसे युवा अध्यक्ष ये बने थे। उनतालीसवां अधिवेशन 1924 में बेलगांव में हुआ था और इसको इसके अध्यक्ष थे महात्मा गांधी। चालीसवां अधिवेशन 1925 कानपुर में हुआ था, श्रीमती सरोजनी नायडू अध्यक्ष बनी थी, ये प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष थी। इकतालीसवां अधिवेशन 1926 में गुवाहाटी में हुआ था और एस श्रीनिवास आयंगर जो थे इसके अध्यक्ष थे और इसमें विशेष क्या था, सभी सदस्यों हेतु खादी वस्त्र अनिवार्य कर दिया गया था। बयालीसवां अधिवेशन 1927 में मद्रास में हुआ था, डॉक्टर एम ए अंसारी अध्यक्ष थे और इसी समय पूर्ण स्वाधीनता की मांग की गई थी। तैतालीसवां में उन्नीस अट्ठाईस में कलकत्ता में पंडित मोतीलाल नेहरू इसके अध्यक्ष थे। चौवालीसवां देखें तो ये उन्नीस सौ उनतीस लाहौर में हुआ था। पंडित जवाहरलाल नेहरू इसके अध्यक्ष थे और इस समय पूर्ण स्वराज की मांग हुई थी। पैंतालीसवां उन्नीस सौ इकतीस कराची में हुआ था। सरदार वल्लभ भाई पटेल इसके अध्यक्ष थे। मौलिक अधिकार की इसमें मांग की गई थी। उनचासवां देखें तो 1936 में हुआ था लखनऊ और इसके अध्यक्ष थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, पचासवां देखिए, पचासवां 1936 में हुआ था फैजपुर में, पंडित जवाहरलाल नेहरू ही इसके अध्यक्ष थे और ये गांव में आयोजित होने वाला प्रथम अधिवेशन था। इक्यानवा देखें तो 1938 हरिपुरा में हुआ था, ये सुभाष चंद्र बोस यहाँ पे अध्यक्ष थे। बावनवा उन्नीस सौ उनतालीस में त्रिपुरी में हुआ था, सुभाष चंद्र बोस ही इसके अध्यक्ष थे और इन्होंने त्यागपत्र दे दिया था, जिसके बाद राजेंद्र प्रसाद अध्यक्ष बने थे। तिरपनवा 1940 में रामगढ़ में हुआ था और अबुल कलाम आज़ाद इसके अध्यक्ष थे। चौवनवा 1946 में मेरठ में हुआ था, आचार्य जे बी कृपलानी इसके अध्यक्ष थे और ये विशेष क्या है कि आज़ादी के समय भी यही अध्यक्ष थे। अब आगे देखते हैं, vernacular press act Lord Lytton के समय में 1878 ईस्वी में पारित हुआ था और इसको मुंह बंद करने वाला अधिनियम कहा गया। अठारह में रिपन ने इस अधिनियम को समाप्त कर दिया। अब भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं। तिलक ने अठारह सौ तिरानवे में गणपति एवं अठारह सौ पंचानवे में शिवाजी उत्सव मनाना प्रारंभ किया। वैलेंटाइन सिरोल ने बाल गंगाधर तिलक को भारतीय असंतोष का जनक कहा था। दादा भाई नौरोजी ने धन निकासी सिद्धांत का प्रतिपादन किया। वर्ष 1905 में लंदन में श्याम जी कृष्ण वर्मा ने इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना की। कर्जन द्वारा जुलाई 1905 में बंगाल विभाजन की घोषणा की गई थी। बंगाल विभाजन के विरोध में 7 अगस्त 1905 को कलकत्ता के टाउन हॉल में स्वदेशी आंदोलन की घोषणा की गई थी। रविन्द्रनाथ टैगोर ने स्वदेशी आंदोलन के समय एक प्रसिद्ध गीत अमार सोनार बांग्ला लिखा था, जो 1971 में बांग्लादेश का राष्ट्रीय गीत बना। तो ये अमार सोनार बांग्ला जो था 1971 में बांग्लादेश का राष्ट्रीय गीत बना। पी मित्रा ने बंगाल में अनुशीलन समिति की गठन किया था।
सलीमुल्लाह खान के ढाका सम्मेलन में अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी। मुस्लिम लीग ने बंगाल विभाजन का समर्थन किया था। प्रफुल्ल चाकी और खुदीराम बोस ने 30 अप्रैल 1908 को बंगाल प्रेसिडेंसी के मजिस्ट्रेट किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास किया था। प्रफुल्ल चाकी ने पुलिस से बचने के लिए आत्महत्या कर ली और खुदीराम बोस को फांसी दे दी गई। भिकाजी रुस्तम कामा भारतीय क्रांति की मां भी इनको कहा जाता है। इन्होंने 1907 में स्टुटगार्ट जर्मनी में प्रथम भारतीय राष्ट्रीय झंडा को फहराया था। वायसराय लॉर्ड हार्डिंग ने 1911 में दिल्ली में भव्य दरबार का आयोजन किया। इंग्लैंड के सम्राट जॉर्ज पंचम एवं महारानी मेरी के स्वागत में ऐसा किया गया था। इसमें बंगाल विभाजन को रद्द कर दिया गया। राजधानी को कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित करने की घोषणा हुई। वर्ष 1912 में दिल्ली भारत की राजधानी बनी। वायसराय लॉर्ड हार्डिंग के समय ऐसा हुआ था। 1915 में अंग्रेज सरकार ने महात्मा गांधी को कैसर ये हिंद की उपाधि दी थी। राजा महेंद्र प्रताप ने अपने सहयोगी बरकतुल्ला के साथ 1915 में काबुल में भारत की प्रथम अस्थायी सरकार का गठन किया था। कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन 1916 में कांग्रेस के दोनों दल, गरम दल एवं नरम दल में एकता हो गई थी। बाल गंगाधर तिलक ने अप्रैल या मई 1916 में होम रूल लीग की स्थापना की थी। एनी बेसेंट ने सितंबर 1916 में मद्रास में होम रूल लीग की स्थापना की थी। गांधी जी ने 1917 में अहमदाबाद में साबरमती आश्रम की स्थापना की थी। बिहार के राजकुमार शुक्ल के आग्रह पर गांधी जी चंपारण गए थे। गांधी जी द्वारा सत्याग्रह का सर्वप्रथम प्रयोग दक्षिण अफ्रीका में 1906 में, जबकि भारत में देखा जाए तो सब सर्वप्रथम प्रयोग 1917 में चंपारण बिहार में किया गया था। रविन्द्रनाथ टैगोर ने सर्वप्रथम गांधी जी को महात्मा कहा था। रॉलेट एक्ट 18 मार्च 1919 को पारित हुआ। इसे बिना अपील, बिना वकील, बिना दलील का कानून कहा गया। रॉलेट एक्ट के विरुद्ध 6 अप्रैल 1919 को गांधी जी ने देशव्यापी हड़ताल का आयोजन किया। 13 अप्रैल 1919 को अमृतसर के जालियांवाला बाग में डॉक्टर सतपाल और सैफुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी का विरोध कर रही एक जनसभा पर जनरल डायर ने गोलियाँ चलवाई थी, जिसमें कांग्रेस के अनुसार 1000 और सरकारी रिपोर्ट के अनुसार 300 नवासी निर्दोष व्यक्ति मारे गए थे और इसी घटना को जालियांवाला बाग हत्याकांड के नाम से जाना जाता है। जालियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में गांधी ने कैसर ए हिंद की उपाधि, जमनालाल बजाज ने राय बहादुर की उपाधि और रविन्द्रनाथ टैगोर ने सर की उपाधि वापस कर दी थी। जालियांवाला बाग हत्याकांड की जांच हेतु लॉर्ड हंटर की अध्यक्षता में कमेटी गठित की गई थी। महात्मा गांधी ने 1 अगस्त 1920 को असहयोग आंदोलन शुरू किया और इसी दिन बाल गंगाधर तिलक की मृत्यु हो जाती है। 4 फरवरी 1922 को गोरखपुर जिले के चौरी चौरा नामक स्थान पर आंदोलनकारियों ने थाने में आग लगा दी, जिससे 23 पुलिसकर्मियों की मृत्यु हो गई। चौरी चौरा की घटना से आहत होकर 12 फरवरी 1922 को गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन स्थगित कर दिया गया। काकोरी एक्शन डे की घटना 9 अगस्त 1925 को हुई, जिसमें एट डाउन ट्रेन में रखे गए सरकारी खजाना क्रांतिकारियों द्वारा लूट लिया गया। लाहौर में 30 अक्टूबर 1928 को साइमन कमीशन के विरोध में प्रदर्शन के दौरान पुलिस की लाठी से लाला लाजपत राय की घायल होते हैं और उसके बाद इनकी मृत्यु हो जाती है। चंद्रशेखर आजाद तथा भगत सिंह ने 1928 में दिल्ली में स्थित फिरोज शाह कोटला में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना किया था। कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में पूर्ण स्वराज को अपना लक्ष्य घोषित किया गया और इस अधिवेशन की अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने किया था। लाहौर अधिवेशन में 26 जनवरी 1930 को प्रथम स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाने का निश्चय किया गया था। महात्मा गांधी ने 12 मार्च 1930 को अपने 80 समर्थकों के साथ साबरमती आश्रम से लगभग 241 मील दूर डांडी के लिए यात्रा शुरू की तथा 24 दिनों के पश्चात 5 अप्रैल 1930 को डांडी पहुंचे तथा 6 अप्रैल 1930 को गांधी जी ने नमक कानून तोड़ा, सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की। उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत के मुसलमानों ने खान अब्दुल गफ्फार खान, सीमांत गांधी के नेतृत्व में सविनय अवज्ञा आंदोलन, लाल कुर्ती आंदोलन चलाया था। 5 मार्च 1931 को गांधी इरविन समझौता हुआ और इसके बाद गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित कर दिया। दूसरा गोलमेज सम्मेलन 7 सितंबर 1931 से 1 दिसंबर 1931 तक हुआ। महात्मा गांधी ने कांग्रेस के प्रतिनिधि के रूप में इसमें भाग लिया था। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने लंदन में हुए तीनों गोलमेज सम्मेलन में अछूतों के प्रतिनिधि के रूप में भाग लिया था। 16 अगस्त 1932 को तत्कालीन ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड ने सांप्रदायिक पंचाट, जिसे कम्युनल अवार्ड भी कहा जाता है।
को प्रस्तुत किया। इसके तहत मुसलमान व सिख के साथ साथ दलित वर्ग को भी अल्पसंख्यक मानकर हिंदुओं से अलग कर दिया गया था। 24 सितंबर 1932 को गांधी जी की ओर से मदन मोहन मालवीय तथा अन्य नेता व अंबेडकर के मध्य एक समझौता हुआ, जिसे पूना समझौता के नाम से जानते हैं। 23 मार्च 1931 को भगत सिंह, सुखदेव एवं राजगुरु को फांसी दे दी गई। सुभाष चंद्र बोस ने 3 मई उन्नीस सौ उनतालीस को कांग्रेस के भीतर ही फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किया था। गांधी जी ने 17 अक्टूबर 1940 को महाराष्ट्र के पवनार में व्यक्तिगत सत्याग्रह शुरू किया। पवनार आंदोलन या व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन के प्रथम सत्याग्रही विनोबा भावे, दूसरे जवाहरलाल नेहरू तथा तीसरे ब्रह्मदत्त थे। वर्धा में 14 जुलाई 1942 को कांग्रेस कार्य समिति की बैठक में अंग्रेजों भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित पास किया गया। भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत 9 अगस्त 1942 को की गई। भारत छोड़ो आंदोलन में गांधी जी ने करो या मरो का नारा दिया। ऑपरेशन जीरो आवर के अंतर्गत सभी महत्वपूर्ण कांग्रेसी नेताओं को 8 अगस्त 1942 की रात को ही गिरफ्तार कर लिया गया था। इस आंदोलन के दौरान बलिया, तामलुक तथा सतारा जैसे स्थानों पर समानांतर सरकार की स्थापना होती है। 21 अक्टूबर 1943 को सिंगापुर में आज़ाद हिंद सरकार का गठन सुभाष चंद्र बोस के द्वारा किया गया। आज़ाद हिंद फौज के ब्रिगेडों का नाम Subhash brigade, Gandhi brigade, Nehru brigade तथा महिलाओं के ब्रिगेड का नाम लक्ष्मीबाई ब्रिगेड रखा गया था। आज़ाद हिंद फौज के अभियुक्तों की ओर से भूला भाई देसाई ने वकीलों के समूह की अध्यक्षता की थी। 24 मार्च 1946 को कैबिनेट मिशन पैथिक लॉरेंस के नेतृत्व में दिल्ली आया था। इसके अन्य सदस्य स्टेफोर्ड क्रिप्स अध्यक्ष थे बोर्ड ऑफ ट्रेड के, और ए वी अलेक्जेंडर जो थे ये नौसेना मंत्री थे। 14 अगस्त को पाकिस्तान तथा 15 अगस्त को भारतीय अधिराज्य की स्थापना हो गई। भारत की आज़ादी के समय इंग्लैंड के सम्राट कौन थे? सर जॉर्ज षष्ठम थे। यह राष्ट्रमंडल देशों का प्रथम प्रधान भी था। भारत की आज़ादी के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली थे। एटली जो थे लेबर पार्टी के नेता थे। भारत की आज़ादी के समय कांग्रेस के अध्यक्ष जे बी कृपलानी थे। अब हम लोग देखेंगे भारतीय स्वतंत्रता के इतिहास से संबंधित महत्वपूर्ण आंदोलन एवं घटनाएँ। ठीक है, तो बंग भंग आंदोलन 1905 में हुआ था। संबंधित व्यक्ति या विषय देख लीजिए, तो बंगाल विभाजन के विरुद्ध ये हुआ था। कांग्रेस का विभाजन 1907 में, इसमें नरम एवं गरम दल में विभाजन हुआ था सूरत में।
लखनऊ पैक्ट में दिसंबर 1916 को कांग्रेस तथा मुस्लिम लीग के बीच समझौता हुआ था। मांटेग्यू घोषणा के अंतर 20 अगस्त 1917 को इसमें भारत मंत्री लॉर्ड मांटेग्यू की घोषणा थी। रॉलेट एक्ट मार्च 1919 को ये the anarchical and revolutionary crime act 1919 इसका नाम था। जालियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 को जनरल डायर द्वारा जनसंहार किया गया था अमृतसर में। खिलाफत आंदोलन 1919 में, इसमें शौकत अली और मोहम्मद अली थे। कांग्रेस का नागपुर अधिवेशन जो था ये दिसंबर 1920 को हुआ था और इसी में असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव पारित किया गया था। असहयोग आंदोलन का आरंभ हुआ था 1 अगस्त 1920 को महात्मा गांधी इसी दिन के द्वारा और इसी दिन तिलक की मृत्यु हुई थी। चौरी चौरा कांड 4 फरवरी 1922 को गोरखपुर उत्तर प्रदेश में हुआ था। स्वराज पार्टी की स्थापना जनवरी 1923 में मोतीलाल नेहरू एवं चित्तरंजन दास के अध्यक्षता में इन इन दोनों ने मिलकर स्वराज पार्टी की स्थापना करा था। साइमन कमीशन की नियुक्ति नवंबर 1927 में जॉन साइमन की अध्यक्षता में सात सदस्यीय आयोग का गठन किया गया था। साइमन कमीशन का भारत आगमन 3 फरवरी 1928 को हुआ था और विरोध प्रदर्शन के कारण लाहौर में अक्टूबर 1928 में लाठीचार्ज हुआ था, जिसमें लाला लाजपत राय गंभीर चोट लगी थी और इसके बाद इनकी मृत्यु हो गई थी। नेहरू रिपोर्ट अगस्त 1928 में आया था। पंडित मोतीलाल नेहरू इसके अध्यक्ष थे। बारदोली सत्याग्रह अक्टूबर 1928 में गुजरात के किसानों का लगान वृद्धि के विरोध में सरदार पटेल के नेतृत्व में यह आंदोलन हुआ था। सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली बम कांड आठ मई, आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को हुआ था। भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त द्वारा ब्रिटिश असेंबली में बम फेंका गया था। कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव इसमें रखा गया था। स्वाधीनता दिवस 26 जनवरी 1930 को मनाया गया था और इसीलिए 26 जनवरी को स्वाधीनता दिवस मनाया गया। दांडी मार्च देखिए 12 मार्च से 6 अप्रैल 1930 के बीच हुआ था। महात्मा गांधी के द्वारा साबरमती आश्रम से डांडी जाकर नमक बनाकर नमक कानून का उल्लंघन किया गया था। सविनय अवज्ञा आंदोलन 6 अप्रैल 1930 को सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत करा गया था। प्रथम गोलमेज सम्मेलन जो हुआ था, ये।
12 नवंबर 1930 से 19 जनवरी 1931 तक हुआ था और ये प्रधानमंत्री मैकडोनाल्ड की अध्यक्षता में लंदन में आयोजित किया गया था। गांधी इरविन समझौता जो हुआ था 5 मार्च 1931 को महात्मा गांधी और वायसराय इरविन के मध्य हुआ था तथा सविनय अवज्ञा आंदोलन इसमें स्थगित करने की घोषणा की गई थी। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 7 सितंबर से 1 दिसंबर 1931 को हुआ था। गांधी जी ने सम्मेलन में भाग लिया था। कम्युनल अवार्ड 16 अगस्त 1932 को मैकडोनाल्ड द्वारा पृथक प्रतिनिधित्व प्रदान करना इसका लक्ष्य था। पूना पैक्ट 24 सितंबर 1932 को गांधी जी व डॉक्टर अंबेडकर के मध्य हुआ था। तृतीय गोलमेज सम्मेलन 17 नवंबर से 24 दिसंबर 1932 को हुआ था। इसमें कांग्रेस ने भाग नहीं लिया था। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की गठन 1934 में जयप्रकाश नारायण, मीनू मसानी और एस एम जोशी के द्वारा किया गया था। फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना, ये गठन जो किया गया था मई उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस के द्वारा। मुक्ति दिवस 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस को मुस्लिम लीग द्वारा कांग्रेस मंत्रिमंडलों के त्यागपत्र के अवसर पर मुक्ति दिवस मनाया गया था। पाकिस्तान की मांग 22 से 24 मार्च 1940 को मुस्लिम लीग का लाहौर अधिवेशन में किया गया था। अगस्त प्रस्ताव 8 अगस्त 1940 को वायसराय लिनलिथगो के समय आया था। क्रिप्स मिशन प्रस्ताव मार्च 1942 में स्टेफोर्ड क्रिप्स जो थे इसके अध्यक्ष थे। भारत छोड़ो आंदोलन 9 अगस्त 1942 में महात्मा गांधी के द्वारा शुरू किया गया था। शिमला सम्मेलन 1945 में सभी राजनैतिक दलों का सम्मेलन हुआ था। नौसेना विद्रोह 18 फरवरी 1946 को मुंबई में हुआ था। एच एम I S तलवार के सैनिकों द्वारा किया गया था। प्रधानमंत्री एटली की घोषणा 20 फरवरी 1946 को भारत को स्वतंत्र करने का आश्वासन इसमें दिया गया था। कैबिनेट मिशन का आगमन 24 मार्च 1946 को Pethick Lawrence, sir Stafford Cripps एवं ए बी अलेक्जेंडर सदस्य इसमें थे। प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस 16 अगस्त 1946 में मनाया गया था मुस्लिम लीग के द्वारा। अंतरिम सरकार की स्थापना 2 सितंबर 1946 को हुई थी। नेहरू कार्यकारी परिषद के उपाध्यक्ष बने थे। माउंटबेटन योजना 3 जून 1947 को आया था। भारत विभाजन की ये योजना थी। स्वतंत्रता की प्राप्ति 15 अगस्त 1947 को भारत स्वतंत्रता अधिनियम के द्वारा हुई थी। भारतीय गणतंत्र की स्थापना 26 जनवरी 1950 को ये डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इसमें प्रथम राष्ट्रपति रहे। भूदान आंदोलन 1951 में हुआ था, ये विनोबा भावे के द्वारा शुरू किया गया था आंध्र प्रदेश से, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ आपका ये मॉडर्न इंडिया कंप्लीट होता है।
घटना चक्र से एंशियंट हिस्ट्री देखेंगे। प्राचीन भारत का इतिहास का डिस्कशन इस वीडियो में किया गया है। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। ये बहुत ही बेहतरीन नोट्स है शॉर्ट रूप में। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको नए नए वीडियो मिलता रहे। साथ ही वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं भारत का इतिहास। सबसे पहले इसमें हम लोग प्राचीन भारत देखेंगे, उसके बाद मध्यकालीन भारत देखेंगे। तो सबसे पहले प्राचीन भारत देखते हैं। इतिहास, इतिहास क्या है? इतिहास शब्द जो है इति प्लस ह प्लस आस से मिलकर बना है और इसका तात्पर्य है यह निश्चय था, ठीक है। ग्रीस के लोग इतिहास के लिए हिस्टोरिया शब्द यूज करते हैं, जिसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है? बुनना, ठीक है, बुनना इसका शाब्दिक अर्थ होता है। हिस्ट्री शब्द का प्रयोग हेरोडोटस ने सर्वप्रथम अपनी पुस्तक हिस्टोरिका में किया था, इसलिए हेरोडोटस को इतिहास का जनक माना जाता है। अध्ययन की सुविधा के लिए इतिहास को तीन भागों में, प्राचीन काल, मध्यकाल और आधुनिक काल में बांटा गया है और हम लोग यहाँ पे प्राचीन काल के बारे में देख रहे हैं। तो सबसे पहले इसमें देख लीजिए प्राचीन भारतीय इतिहास जो है इसके जानने का स्रोत क्या है। तो इसमें दो स्रोत आते हैं, साहित्यिक स्रोत और पुरातात्विक स्रोत। साहित्यिक स्रोत में देखते हैं, पहले पुरातात्विक देख लीजिए। पुरातात्विक स्रोत में अभिलेख है, सिक्के हैं, स्मारक हैं, मूर्तिकला है, चित्रकला है, ये सभी पुरातात्विक स्रोत हैं जिससे हमें इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। और साहित्यिक स्रोत में एक धार्मिक साहित्य होता है और एक लौकिक साहित्य होता है। तो धार्मिक साहित्य में देखा जाए तो दो तरह के ग्रंथ आते हैं, एक ब्राह्मण ग्रंथ है और दूसरा गैर ब्राह्मण ग्रंथ। तो ब्राह्मण ग्रंथ में आपका वेद हो जाएगा, पुराण हो जाएगा, आरण्यक हो जाएगा, उपनिषद हो जाएगा, महाभारत हो जाएगा, स्मृति ग्रंथ, ये सभी हो जाएगा। गैर ब्राह्मण ग्रंथ में क्या आ जाएगा? जैन, बौद्ध और भी जो धार्मिक ग्रंथ है ये सभी आ जाएगा। अगर लौकिक साहित्य के बारे में देखें तो इसमें क्या आ जाएगा? ऐतिहासिक जो ग्रंथ होते हैं या जीवनी जो लिखी जाती है, ये सभी ऐतिहासिक ग्रंथ, ये सभी लौकिक साहित्य हैं, ठीक है। तो इन सभी से हमें प्राप्त होता है इतिहास के बारे में जानकारी। अब हम लोग इनको एक करके, एक एक करके देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले साहित्यिक स्रोत में ब्राह्मण साहित्य देखेंगे। ब्राह्मण ग्रंथ प्राचीन भारतीय इतिहास की जानकारी हेतु अत्यंत महत्वपूर्ण है। इसमें सबसे पहले वेद है, ठीक है। वेद क्या है?
तो ब्राह्मण साहित्य में सबसे प्राचीन ग्रंथ जो है वेद है और वेदों के द्वारा प्राचीन आर्यों के धार्मिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक तथा राजनीतिक जीवन पर प्रकाश पड़ता है। वेद कितने हैं? चार वेद हैं। ठीक है, तो अब देखेंगे ब्राह्मण ग्रंथ। ब्राह्मण ग्रंथ की रचना संहिताओं की व्याख्या हेतु सरल गद्य में की गई है। ब्रह्म का अर्थ है यज्ञ, अतः यज्ञ के विषयों का प्रतिपादन करने वाले ग्रंथ जो होते हैं वो ब्राह्मण कहलाते हैं। प्रत्येक वेद के लिए अलग-अलग ब्राह्मण ग्रंथ होते हैं। आरण्यक, आरण्यक क्या होता है? आरण्यक ब्राह्मण ग्रंथ के अंतिम भाग हैं जिसमें दार्शनिक एवं रहस्यात्मक विषयों का वर्णन किया गया है। जंगल में पढ़े जाने के कारण इसे आरण्यक कहा जाता है। कुल सात आरण्यक उप-, उपलब्ध हैं। उपनिषद, उप का अर्थ होता है समीप और नी का अर्थ निष्ठापूर्वक और सद का अर्थ होता है बैठना। अर्थात जिस रहस्य विद्या का ज्ञान गुरु के समीप बैठकर प्राप्त किया जाता है उसे उपनिषद कहते हैं। वैदिक साहित्य के अंतिम भाग होने के कारण इसे वेदांत भी कहा जाता है। उपनिषदों में हमें आर्यों के प्राचीनतम दार्शनिक विचारों का ज्ञान प्राप्त होता है। भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य क्या है? सत्यमेव जयते। कहाँ से लिया गया है? मुंडकोपनिषद से लिया गया है। उपनिषदों की संख्या जो है 108 है। अब वेदांग देखते हैं। वेदांग की संख्या 6 है। कौन कौन? शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, ज्योतिष, छंद, ये सभी सूत्र के बारे में देखते हैं। वैदिक साहित्य को अक्षुण्ण बनाए रखने के लिए सूत्र साहित्य का प्रणयन हुआ है। सूत्र ग्रंथ कल्प नामक वेदांत से निकले हैं। कल्प का वर्गीकरण तीन भागों में किया गया है, स्रोत सूत्र, गृह सूत्र और धर्म सूत्र। तो स्रोत सूत्र में यज्ञ संबंधी नियम है, गृह सूत्र में लौकिक एवं पारलौकिक कर्तव्यों का वर्णन है और धर्म सूत्र में धार्मिक, सामाजिक एवं राजनीतिक कर्तव्यों का उल्लेख है। धर्म सूत्र से ही स्मृति ग्रंथों का विकास हुआ है। प्रमुख स्मृति ग्रंथ है मनुस्मृति, याज्ञवल्क्य स्मृति, पराशर स्मृति, नारद स्मृति, बृहस्पति स्मृति, ये सभी। मनु स्मृति जो है सबसे प्राचीन और प्रामाणिक माना जाता है। मनुस्मृति के जो टीकाकार हैं, भाष्यकार हैं, ये मेधातिथि और गोविंदराज, भारुचि एवं कुल्लुक भट्ट ये हैं। याज्ञवल्क्य स्मृति के टीकाकार विश्वरूप, विज्ञानेश्वर और अपरार्क हैं। व्याकरण ग्रंथों में सबसे महत्वपूर्ण पाणिनि कृत अष्टाध्यायी है। पुराण के बारे में देखते हैं। पुराणों की संख्या 18 है। पुराणों के रचयिता लोमहर्ष तथा उनके पुत्र उग्रश्रवा थे।
पुराणों में भविष्यकाल शैली में कलयुग के राजाओं का वर्णन मिलता है। मत्स्य पुराण सबसे प्राचीन एवं प्रामाणिक पुराण है। महाकाव्य वैदिक साहित्य के बाद धार्मिक साहित्य में रामायण और महाभारत नामक दो महाकाव्य महत्वपूर्ण हैं। रामायण की रचना महर्षि वाल्मीकि ने किया था और महाभारत की रचना वेद व्यास ने किया था। महाभारत में एक लाख श्लोक हैं, जिसके कारण इसे सत सहस्त्र संहिता कहा जाता है। ठीक है, सत सहस्त्र संहिता कहा जाता है महाभारत को। महाकाव्यों से प्राचीन भारत की सामाजिक, धार्मिक, राजनीतिक दशा की जानकारी मिलती है। अब हम लोग देखेंगे ब्राह्मणेतर साहित्य, जिसमें बौद्ध साहित्य है। तो सबसे प्राचीन बौद्ध ग्रंथ देखा जाए तो ये त्रिपिटक है। इनके नाम है सूत पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक। सूत पिटक को बौद्ध धर्म का इनसाइक्लोपीडिया भी कहा जाता है। जातकों में बुद्ध के पूर्व जन्मों की कथाएं हैं। प्राचीन बौद्ध ग्रंथ पाली भाषा में है। दीपवंश एवं महावंश से मौर्यकालीन इतिहास की जानकारी मिलती है। संस्कृत में लिखित महावस्तु एवं ललित विस्तार से महात्मा बुद्ध का जीवन चरित्र मिलता है। जैन साहित्य, जैन साहित्य को आगम कहा जाता है। भगवती सूत्र में महावीर के जीवन पर प्रकाश पड़ता है। जैन धर्म का प्रारंभिक इतिहास कल्प सूत्र से ज्ञात होता है। कल्प सूत्र की रचना भद्रबाहु ने किया था। जैन ग्रंथों की रचना प्राकृत भाषा में हुई है। सबसे महत्वपूर्ण जैन ग्रंथ हेमचंद कृत परिशिष्ट पर्वन है। जैन ग्रंथों का संकलन अंतिम रूप से छठी सदी में गुजरात के वल्लभी नगर में हुआ था। अब देखेंगे लौकिक साहित्य। लौकिक साहित्य के अंतर्गत ऐतिहासिक एवं अर्ध ऐतिहासिक ग्रंथ, विदेशी विवरण और जीवनियों को रखा जाता है। तो ऐतिहासिक रचनाओं में देखें तो कौटिल्य का अर्थशास्त्र महत्वपूर्ण स्थान है इसका। अर्थशास्त्र को भारत का पहला राजनीतिक ग्रंथ भी माना जाता है। अर्थशास्त्र जो है मौर्यकालीन इतिहास एवं राजनीतिक ज्ञान के लिए महत्वपूर्ण स्रोत है। इसके अतिरिक्त देखा जाए तो विशाख दत्त कृत मुद्रा सॉरी मुद्रा राक्षस विशाख के द्वारा लिखा गया है, विशाख दत्त के द्वारा मुद्रा राक्षस और सोमदेव के द्वारा कथा सरित सागर लिखा गया है। क्षेमेंद्र कृत बृहत कथा मंजरी भी स्रोत, ये सभी महत्वपूर्ण स्रोत हैं जिससे हमें जानकारी मिलती है। कल्हण द्वारा रचित राजतरंगिणी से ग्यारहवीं शताब्दी तक कश्मीर का इतिहास ज्ञात होता है। अब विदेशी यात्रियों का विवरण में देखते हैं। सबसे पहले इसमें यूनानी रोमन लेखक हैं।
हेरोडोटस की पुस्तक हिस्टोरिका से पांचवी शताब्दी ईसा पूर्व के भारत और फारस के संबंधों का उल्लेख मिलता है। सिकंदर के समकालीन नियार्कस, ये आनेसिक्रिटस, अरिस्टोबुलस, ये सिकंदर के समकालीन हैं, के विवरण अधिक प्रमाणिक हैं और विश्वसनीय हैं। तो ये सिकंदर के साथ ही भारत आए थे, नियाकस, आनेसिक्रिटस और अरिस्टोबुलस, ये सभी आए थे। सिकंदर के बाद के लेखकों में देखें तो तीन राजदूत मेगास्थनीज और डायमेकस और डायनोसियस उल्लेखनीय हैं। सेलुकस निकेटर का राजदूत मेगास्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के राजदरबार में आया था। मेगास्थनीज ने अपनी पुस्तक इंडिका में मौर्य युगीन समाज एवं संस्कृति का वर्णन किया है। डायमेकस जो है सीरियन नरेश एंटीओकस का राजदूत था, जो बिंदुसार के राजदरबार में आया था। डायनोसियस मिस्र नरेश टॉलमी फिलाडेल्फस का राजदूत था, जो अशोक के राजदरबार में आया था। टॉलमी ने दूसरी शताब्दी में जियोग्राफी नामक पुस्तक लिखी है। प्लिनी ने प्रथम शताब्दी में नेचुरल हिस्ट्री नामक पुस्तक लिखी है। नेचुरल हिस्ट्री में पेड़ पौधे, खनिज पदार्थों, भारतीय पशुओं आदि का उल्लेख मिलता है। Periplus of the Erythraean Sea नामक पुस्तक के लेखक के बारे में जानकारी नहीं है और इसका लेखक पहली शताब्दी में हिंद महासागर की यात्रा पर आया था। इसने उस समय के भारतीय बंदरगाहों तथा व्यापारिक वस्तुओं के बारे में जानकारी दिया था। चीनी लेखक में देखते हैं फाहियान पांचवी सदी में चंद्रगुप्त द्वितीय के समय भारत आया था। उसने तत्कालीन मध्य भारत की सामाजिक, आर्थिक तथा धार्मिक स्थिति पर प्रकाश डाला था। वेनसांग सातवीं सदी में हर्ष के शासनकाल में भारत आया था और वह भारत में सोलह वर्षों तक रहा था। छह वर्षों तक उसने नालंदा विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था। वेनसंग की भारत यात्रा का वृत्तांत सी यू की में के नाम से जाना जाता है। वेनसांग को प्रिंस ऑफ पिलग्रिम्स तथा अथवा यात्रियों का राजकुमार कहा जाता है। वेनसंग को प्रिंस ऑफ पिलग्रिम्स या यात्रियों का राजकुमार इसे कहा जाता है। इसिंग सातवीं सदी के अंत में भारत आया था। उसने विक्रमशिला, नालंदा विश्वविद्यालय एवं भारतीयों के वेशभूषा तथा खान पान आदि के विषय में लिखा था। मातवान लिन ने हर्ष के पूर्वी अभियानों तथा चाउ जुकुआ ये चोलकालीन इतिहास पर प्रकाश डाला है। ठीक है, चीनी यात्री सुंगयुन जो था ये 518 में भारत आया था।
चीनी यात्री सुंगयून 518 ईस्वी में भारत आया था। अरबी लेखक के बारे में देखेंगे, अलबरूनी ग्यारहवीं सदी में महमूद गजनी के साथ भारत आया था। उसने तहकीक ए हिंद अथवा किताब उल हिंद नामक ग्रंथ की रचना की थी, जिसमें राजपूत कालीन समाज, धर्म, रीति रिवाज आदि का विस्तृत वर्णन है। अलबरूनी ज्योतिष, गणित, विज्ञान, अरबी, फारसी तथा संस्कृत का अच्छा ज्ञाता था। नौवीं सदी में भारत आने वाले अरबी यात्री सुलेमान ने पाल एवं प्रतिहार शासकों के तत्कालीन आर्थिक, राजनीतिक एवं सामाजिक दशा का वर्णन किया है। बगदाद से भारत की यात्रा पर आने वाले अल मसूदी ने राष्ट्रकूट एवं प्रतिहार शासकों के विषय में जानकारी दिया है। अन्य विदेशी लेखकों के बारे में देखते हैं। इब्न बतूता द्वारा अरबी भाषा में लिखा गया उसका यात्रा वृत्तांत है रेहला। यह चौदहवीं शताब्दी में भारतीय उपमहाद्वीप के सामाजिक सांस्कृतिक जीवन के विषय में जानकारी का महत्वपूर्ण स्रोत है। तारानाथ एक तिब्बती लेखक था, इसने कंग्यूर और तंग्यूर नामक ग्रंथ की रचना की है। मार्को पोलो तेरहवीं सदी के अंत में पांड देश की यात्रा पर आया था। तो ये सभी साहित्यिक स्रोत थे। अब हम लोग देखेंगे पुरातात्विक स्रोत। प्राचीन भारत के अध्ययन के लिए पुरातात्विक सामग्रियां सर्वाधिक प्रमाणिक होती हैं। इसके अंतर्गत क्या आता है? अभिलेख है, सिक्के है, स्मारक है, भवन है, मूर्तियां हैं और चित्रकला है। तो इन सभी के बारे में अब देखेंगे। अभिलेख, अभिलेख में सर्वाधिक प्राचीन अभिलेख मध्य एशिया माइनर के बोगज कोई नामक स्थान से लगभग 1400 ईस्वी ईसा पूर्व का मिला है। बोगज कोई अभिलेख में इंद्र, मित्र, वरुण तथा नासत्य, इनको अश्विन कहते हैं, वैदिक देवताओं का उल्लेख किया गया है। भारत में सबसे प्राचीन अभिलेख अशोक का है, जो लगभग तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व के हैं। मास्की, गुर्जरा, निट्टूर, उडेगोलम से प्राप्त अभिलेखों में अशोक के नाम का स्पष्ट उल्लेख मिलता है। अशोक के अभिलेख मुख्यतः ब्राह्मी, खरोष्टी, यूनानी, अरामेइक लिपियों में मिले हैं। यवन राजदूत हेलियोडोरस के बेसनगर से प्राप्त गरुड़ स्तंभ लेख से द्वितीय शताब्दी ईसा पूर्व में भारत में भागवत धर्म के विकसित होने के साक्ष्य मिलते हैं। मंदसौर अभिलेख रेशम बुनकर श्रेणियों का उल्लेख इसमें मिलता है। सर्वप्रथम अठारह में जेम्स प्रिंसेप ने ब्राह्मणी लिपि में लिखित अशोक के अभिलेखों को पढ़ा था। अभिलेखों का अध्ययन क्या कहलाता है? इपिग्राफी कहलाता है। सती प्रथा का प्रथम साक्ष्य 510 ईस्वी के भानुगुप्त के एरन अभिलेख से मिलता है। सिक्के देखते हैं। सिक्कों का अध्ययन न्यूमिस्मेटिक्स कहलाता है, न्यूमिस्मेटिक्स कहलाता है। प्राचीन काल में सिक्के जो है तांबा, चांदी, सोना, सीसा धातु के बनाए जाते थे। भारत के प्राचीनतम सिक्के आहत सिक्के हैं जो ईसा पूर्व पांचवी सदी के हैं। ठप्पा मारकर बनाए जाने के कारण भारतीय भाषा में इसे आहत मुद्रा कहा जाता है। सातवाहनों ने शीशे के तथा गुप्त शासकों ने सोने के सर्वाधिक सिक्के जारी किए हैं। सर्वप्रथम लेख वाले स्वर्ण सिक्के हिंद यूनानी शासकों ने चलाए हैं, इंडो ग्रीक ने चलाए हैं। ठीक है, अब देख लीजिए अभिलेख है, अभिलेख और किससे संबंधित है ये देखते हैं। हाथी गुम्फा का अभिलेख कलिंग राजा खारवेल से संबंधित है। जूनागढ़ गिरनार अभिलेख रुद्रदामन संबंधित है। नासिक अभिलेख ये आपका गौतमी बलश्री संबंधित है। प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख समुद्रगुप्त से संबंधित है। मंदसौर, मंदसौर अभिलेख मालवा नरेश यशोवर्मन से संबंधित है। ऐहोल अभिलेख पुलकेशिन द्वितीय संबंधित है। ग्वालियर अभिलेख प्रतिहार नरेश भोज से संबंधित है। भीतरी एवं जूनागढ़ अभिलेख जो है स्कंद गुप्त से संबंधित है। देवपाड़ा, देवपाड़ा जो है ये बंगाल शासक विजय सेन से संबंधित है। अब हम लोग देखेंगे मूर्तियां। पुरातात्विक स्रोत में अब मूर्तियां, स्मारक, भवन और चित्रकला से संबंधित देख लेते हैं। भरहुत, बोध गया, अमरावती की मूर्ति कला में जनसाधारण के जीवन की सजीव झांकी मिलती है। महलों एवं मंदिरों की शैली से वास्तुकला के विकास पर पर्याप्त प्रकाश पड़ता है। अजंता, एलोरा आदि के चित्रों में मानवीय भावनाओं की सुंदर अभिव्यक्ति मिलती है। इतिहास का विभाजन अब देखते हैं। तो सबसे पहले प्राचीन भारतीय इतिहास का विशद सामग्री को समझने योग्य बनाने के लिए इतिहासकार ने इसे तीन भागों में, कौन कौन सा, प्राग ऐतिहासिक काल, आदि ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल में बांटा है। प्राग ऐतिहासिक काल में इस काल का इतिहास पूर्णतः पुरातात्विक साक्ष्यों से ही ज्ञात होता है, क्योंकि इस काल का कोई लिखित साक्ष्य उपलब्ध नहीं है। प्रागैतिहासिक काल का लिखित साक्ष्य उपलब्ध नहीं है। मानव सभ्यता के इस प्रारंभिक काल को सुविधा अनुसार तीन भागों में बांटा गया है, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नौ पाषाण काल। भीम भीमबेटका के गुफा चित्र जो हैं ये पूरा पाषाण कालीन हैं। पहिए का प्रयोग नौपाषाण काल में हुआ था। कृषि का आविष्कार भी नौपाषाण काल में हुआ था।
मानव द्वारा आग का सर्वप्रथम जो प्रयोग किया गया था ये भी नौपाषाण काल में किया गया था। मेहरगढ़ से कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं। पशुपालन का प्रारंभ मध्य पाषाण काल में हुआ था। पशुपालन के साक्ष्य भारत में आदमगढ़ जो होशंगाबाद मध्य प्रदेश में है तथा बागोर भीलवाड़ा राजस्थान से प्राप्त हुआ है। मध्य पाषाण कालीन महदाहा जो प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश में है, यहाँ से हड्डी एवं सींग से निर्मित उपकरण प्राप्त हुए हैं। ठीक है, मानव कंकाल के साथ कुत्ते का कंकाल बुर्ज होम से प्राप्त हुआ है जम्मू कश्मीर से। गर्तावास के साक्ष्य भी हमें बुर्ज होम से प्राप्त हुए हैं। आदि ऐतिहासिक काल, इस काल में लेखन कला का विकास तो हो चुका था, लेकिन इस काल की जो लिपि है को पढ़ने में अभी सफलता नहीं मिली है। हड़प्पा सभ्यता को इस काल में रखा जाता है। गैरिक एवं कृष्ण लोहित मृदभांड संस्कृति इसी काल से संबंधित है। ऐतिहासिक काल, इस काल की जानकारी हेतु साहित्यिक एवं पुरातात्विक तथा विदेशी लेखकों के वर्णन के मुख्य स्रोत उपलब्ध हैं। ठीक है, तो प्रागैतिहासिक काल जो है, सॉरी ऐतिहासिक काल में हमें साक्ष्य मिलते हैं साहित्यिक पुरातात्विक का, और जिसके, जिससे हम लोग जानते हैं इतिहास के बारे में। ताम्रपाषाण काल अब देखेंगे, जिस काल में मनुष्य ने पत्थर एवं तांबे के औजारों का साथ साथ प्रयोग किया है, इस काल को कहा जाता है ताम्रपाषाणिक अथवा कैल्कोलिथिक एज काल कहा जाता है। सर्वप्रथम तांबा जो है धातु का प्रयोग औजारों को बनाने में किया गया था। भारत में ताम्रपाषाण अवस्था के मुख्य क्षेत्र देखें तो दक्षिण पूर्वी राजस्थान में आहाड़ और गिलुंद है, पश्चिमी मध्य प्रदेश में मालवा, कायथा और एरन है, पश्चिमी महाराष्ट्र तथा दक्षिण पूर्वी भारत है। मालवा मृदभांड ताम्रपाषाण मृदभांडों में उत्कृष्ट माने गए हैं। जोरवे स्थल में सबसे बड़ा दायमाबाद है। आहाड़ का प्राचीन नाम ताम्बवती अर्थात तांबा वाली जगह है। कायथा के मृदभांडों पर प्राक हड़प्पन, हड़प्पन और हड़प्पोत्तर संस्कृति का प्रभाव दिखाई, मतलब यहाँ पे तीनों, हड़प्पा से पहले, फिर हड़प्पा का और हड़प्पा के बाद की जो संस्कृति है, यहाँ पे तीनों प्रभाव दिखाई देता है। सभी ताम्रपाषाण समुदाय चाकों पर बने काले व लाल मृदभांडों का प्रयोग करते थे। नोट देखिए, मानव द्वारा क्रमशः तांबा, कांसा और लोहा धातुओं का प्रयोग किया गया है। अब देखेंगे सिंधु सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता। सिंधु सभ्यता आदि ऐतिहासिक सभ्यता है। इसका जो सिंधु सभ्यता का काल है ये 2600 से 1700 ईसा पूर्व तक माना जाता है। काले रंग की आकृतियों से चित्रित लाल मृदभांड हड़प्पा सभ्यता की विशेषता है। नोट, सिंधु सभ्यता का सर्वाधिक जो पूर्वी पूरा स्थल है ये हिंडन नदी के किनारे आलमगीरपुर में है। कहाँ? मेरठ, उत्तर प्रदेश में। पश्चिमी देखा जाए स्थल तो दास्क नदी के किनारे स्थित है, सुत कांगे डोर में, ये बलूचिस्तान में है। उत्तरी पूरा स्थल जिनाब नदी के तट पर अखनूर के निकट मांडा जम्मू कश्मीर में है। और दक्षिणी पुरा स्थल गोदावरी नदी के तट पर दैमाबाद जो कहाँ है? अहमदनगर जिले में महाराष्ट्र में है। ठीक है, सिंधु सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी। सिंधु सभ्यता से परिपक्व अवस्था में प्राप्त होने वाले जो बड़े नगर हैं ये मोहनजोदड़ो है, हड़प्पा है, राखीगढ़ी है, धौलावीरा है, कालीबंगा है। भारत की स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात हड़प्पा सभ्यता के सर्वाधिक पूरा स्थलों का उत्खनन गुजरात में किया गया है। सिंधु वासियों को तांबा, कांसा, स्वर्ण, चांदी के विषय में जानकारी थी। लोथल से गोदीबाड़ा के साक्ष्य मिले हैं। हरियाणा के बनावली से पक्की मिट्टी की बनी हुई हल की प्रतिकृति मिली है। सैंधव सभ्यता के विशाल स्नानागार का साक्ष्य मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। राजस्थान के कालीबंगा से जोते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं। सैंधव सभ्यता कांस्य युगीन सभ्यता थी तथा यहाँ के लोग लोहे से परिचित नहीं थे। राखीगढ़ी हरियाणा के हिसार जिले में घग्गर नदी के पास स्थित है। सिंधु घाटी के लोग पशुपति शिव की भी पूजा करते थे। इसका प्रमाण मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ एक मुहर है जिस पर योगी की आकृति बनी हुई है। उस योगी के दाईं ओर बाघ और हाथी तथा बाईं ओर गैंडा एवं भैंसा चित्रित किए गए हैं। मार्शल महोदय ने इसे रुद्र शिव से संबंधित किया है। नोट देखिए, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के महानिदेशक सर जॉन मार्शल के निर्देश पर वर्ष दो उन्नीस सौ इक्कीस में दयाराम साहनी ने पंजाब पाकिस्तान में जो है कि तत्कालीन मांटगोमरी जिले में रावी नदी के बाएं तट पर स्थित हड़प्पा के टीले का सर्वेक्षण कराया था। वर्ष 1922 में राखलदास बनर्जी ने सिंध प्रांत के लरकाना जिले में सिंधु नदी के दाहिनी तट पर स्थित मोहनजोदड़ो के टीलों का पता लगाया था। मोहनजोदड़ो मतलब मोहनजोदारो का अर्थ है मृतकों का टीला, ठीक है, मृतकों का टीला। वस्त्रों के लिए कपास का उत्पादन सर्वप्रथम भारत में किया गया। सिंधु घाटी में कपास के उत्पादन का प्रमाण मिला है। मोहनजोदड़ो से सूती वस्त्र के साक्ष्य की प्राप्ति हुई है। मोहनजोदड़ो से कुब्बड़ वाले बैल की आकृति वाली मोहरें प्राप्त हुई हैं। सिंधु सभ्यता के मोहरों पर सर्वाधिक अंकन एक श्रृंगी पशु का है। इसके बाद कुबड़ वाले बैल का अंकन है। मोहनजोदड़ो से कांसे की नर्तकी की मूर्ति प्राप्त हुई है, जिसका आकार दस पॉइंट पाँच इंटू पाँच इंटू टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर है। वक्राकार ईंटें चन्हुदड़ों से मिली हुई है और लोथल एवं कालीबंगा से अग्निकुंड प्राप्त हुए हैं। मोहनजोदड़ो से एक बृहद स्नानागार प्राप्त हुआ है, जिसके मध्य स्थित स्नान कुंड की लंबाई जो है 11.88 मीटर, चौड़ाई 7.01 मीटर और गहराई 2.43 मीटर है। लोथल एवं चन्हुदड़ों से मनके के कारखाने मिले हैं। सिंधु सभ्यता की लिपि भाव चित्रात्मक है। सिंधु सभ्यता के वासियों ने नगरों तथा घरों के विन्यास के लिए ग्रिड पद्धति अपनाई। घरों की खिड़कियां, दरवाजे मुख्य सड़क की ओर न खुलकर गली की ओर खुलते थे। लोथल मात्र एक ऐसा शहर नगर था जिसके घरों के दरवाजे मुख्य सड़क की ओर खुलते थे। सिंधु सभ्यता में मुख्य फसल गेहूं और जौ थे। रंगपुर तथा लोथल से धान की भूसी के साक्ष्य मिले हैं, जिसे धान की खेती होने का प्रमाण मिलता है। मेसोपोटामिया के अभिलेखों में मेलुहा शब्द का उल्लेख मिलता है और इसका आशय सिंधु सभ्यता से ही है। ठीक है, सिंधु सभ्यता वासी जो है ये मातृ देवी की को उर्वरता की देवी के रूप में पूजा करते थे। मातृदेवी पूजा, नाग पूजा, वृक्ष पूजा, जल पूजा के साक्ष्य भी सिंधु सभ्यता से मिलते हैं। मातृदेवी की पूजा और सिंधु सभ्यता में सर्वाधिक प्रचलित थी। स्त्री मृण मूर्तियां अधिक संख्या में मिलने के आधार पर अनुमान लगाया जाता है कि सैंधव सभ्यता क्या था, ये मातृसत्तात्मक सत्ता थी। कालीबंगा एकमात्र हड़प्पा कालीन स्थल है जिसके दोनों टीले रक्षा प्राचीरों से घिरे हुए थे। शवों को जलाने एवं गाड़ने की प्रथाएं अंतिम संस्कार हेतु प्रचलित थी। लोथल से तीन एवं कालीबंगा से एक युगल समाधियों के साक्ष्य मिले हैं। अब सिंधु सभ्यता के पतन का कारण और उनके मानने वाले विद्वान देख लेते हैं। तो जलवायु परिवर्तन के कारण सिंधु सभ्यता का पतन हुआ है, ऐसा आर एल स्टाइन का मानना है। भूतात्विक परिवर्तन से हुआ है, एम आर साहनी ने ऐसा मानना है इनका। प्राकृतिक आपदा के कारण है, कनेडी विद्वान कहते हैं। बाढ़ के कारण हुआ है, किसने कहा है, मैके एवं मार्शल ने। आर्यों के आक्रमण के कारण है, तो ये गार्डन चाइल्ड और ह्यूलर ने कहा है। प्रशासनिक शिथिलता के कारण, तो ये जॉन मार्शल के द्वारा कहा गया है। हड़प्पा कालीन नदियों के किनारे बसे नगर देख लेते हैं। हड़प्पा रावी नदी के किनारे बसा है, रोपड़ सतलज नदी के किनारे, लोथल भोगवा के किनारे, सुतकाको सादिकौर के किनारे, रंगपुर भादर नदी के किनारे, कुनाल सरस्वती नदी किनारे, बनावली सरस्वती नदी किनारे, भगवानपुरा सरस्वती के किनारे, आमरी सिंधु के किनारे, मोहनजोदड़ो सिंधु के किनारे, कालीबंगा घगर के किनारे, सुतकांगेडोर दास्क नदी के किनारे, आलमगीरपुर हिंडन नदी के किनारे, कोटदीजी सिंधु के किनारे, चन्हुदड़ो सिंधु के किनारे, मांडा जो है चिनाब के किनारे, दैमाबाद प्रवरा के किनारे, राखीगढ़ी घगर के किनारे। ठीक है, अब देखिए प्रमुख धातु एवं प्राप्ति स्थल, कहाँ से कौन सी धातु प्राप्त होती थी। तो तांबा जो है खेतड़ी राजस्थान एवं बलूचिस्तान से प्राप्त होता था। लाजवर्त ये बदखसा ये अफगानिस्तान से प्राप्त होता था। फिरोजा टीन ये ईरान से, चांदी राजस्थान की जावर एवं अजमेर की खानों से प्राप्त होता था, अफगानिस्तान एवं ईरान से भी प्राप्त होता था। सीसा अफगानिस्तान से, शिलाजीत हिमालय से और गोमेद जो है गुजरात से प्राप्त होता था। अब हम लोग वैदिक संस्कृति के बारे में देखेंगे। तो सिंधु सभ्यता के पश्चात वैदिक संस्कृति का विकास हुआ। वैदिक काल का विभाजन दो भागों में किया गया है, ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल। ऋग्वैदिक काल का समय देखें तो ये 1500 से 1000 ईसा पूर्व के बीच है और उत्तर वैदिक काल का 1000 से 600 ईसा पूर्व तक है। ऋग्वैदिक काल जो है देखते हैं इसके बारे में। वैदिक संस्कृति को मानने वाले को आर्य कहा जाता है और आर्य जो है संस्कृत भाषा का शब्द है जिसका शाब्दिक अर्थ होता है श्रेष्ठ या कुलीन। वैदिक संस्कृति ग्रामीण थी, आर्यों की भाषा संस्कृत थी। चारों वेदों को सम्मिलित रूप से संहिता कहते हैं। वेदों में सर्वाधिक महत्वपूर्ण एवं प्राचीन ऋग्वेद है। सर्वाधिक महत्वपूर्ण और प्राचीन कौन है? ऋग्वेद है। ऋग्वेद, यजुर्वेद तथा सामवेद को वेद त्रयी कहा जाता है। वर्ण शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है। ऋग्वेद में वर्ण शब्द रंग के अर्थ में तथा कहीं-कहीं व्यवसाय के चयन के अर्थ में प्रयुक्त हुआ है। ऋग्वेद के दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में सर्वप्रथम शूद्र शब्द मिलता है। यहाँ चारों वर्णों की उत्पत्ति एक विराट पुरुष के विभिन्न अंगों से बताई गई है। ऋग्वेद में ईश्वर महिमा, देवताओं की स्तुति, यजुर्वेद में कर्मकांड एवं सामवेद में संगीत का विस्तृत उल्लेख किया गया है। ऋग्वेद में कुल दस मंडल हैं। ऋग्वेद में कुल दस सौ अट्ठाईस सूक्त हैं और दस हजार पाँच सौ बावन ऋचाएं हैं। पहला और दसवां मंडल जो है नवीनतम है। ऋग्वेद के तृतीय मंडल के रचयिता जो हैं ये विश्वामित्र हैं। प्रसिद्ध गायत्री मंत्र तृतीय मंडल में मिलता है। ऋग्वेद की अनेक बातें अवेस्ता से मिलती है। अवेस्ता जो है पारसी धर्म का प्राचीनतम ग्रंथ है। ऋग्वेद में ढाई सौ दो सौ पचास जो सूक्त है ये इंद्र को
दो सौ सूक्त अग्नि को समर्पित हैं। ऋग्वेद का नवा मंडल जो है सोम को समर्पित है। यज्ञ संबंधी विधि विधानों का उल्लेख यजुर्वेद में प्राप्त होता है। यजुर्वेद के दो भाग हैं, शुक्ल यजुर्वेद, कृष्ण यजुर्वेद। शुक्ल यजुर्वेद को वाज, वाजसनेयी संहिता भी कहा जाता है। शुक्ल यजुर्वेद केवल पद्य में है तथा कृष्ण यजुर्वेद जो है पद्य एवं गद्य दोनों में है। यजुर्वेद का अंतिम भाग ईशानोपनिषद है, जिसका संबंध याज्ञिक याज्ञिक अनुष्ठान से न होकर आध्यात्मिक चिंतन से है। तो यजुर्वेद का जो अंतिम भाग है ईशोपनिषद, इसका संबंध आध्यात्मिक चिंतन से है। सामवेद में सामवेद में कुल एक हजार आठ सौ पचहत्तर छंद हैं। इसमें से पचहत्तर, जबकि कुछ विद्वानों के अनुसार निन्यानवे को छोड़कर से सभी ऋग्वेद में भी हैं। सामवेद से ही भारतीय संगीत का जन्म हुआ है। सामवेद की तीन शाखाएं हैं, कमुथई, रानायनी और जैमिनी। ये किसकी शाखाएं हैं? सामवेद की। अथर्ववेद देखते हैं, कुल 730 सूक्त हैं तथा पाँच हजार नौ सौ सतासी मंत्र हैं। इसमें तंत्र, मंत्र एवं वशीकरण के संदर्भ में साक्ष्य हैं। आर्यों की प्रशासनिक इकाई कई भागों में विभक्त थी। ये थी कुल या गृह, ग्राम, बीस तथा जन। ग्राम का मुखिया ग्रामणी कहलाता था, बीस का प्रधान बीसपति कहलाता था और जन का शासक राजन कहलाता था। ऋग्वैदिक काल में पुरोहित एवं सेनानी प्रमुख राजा अधिकारी होते थे। रत्नियों की संख्या यहाँ पे बारह थी। सेनानी, पुरोहित, युवराज, महिषी, सूत, ग्रामीणी, छत्री, संग्रहिता, बाग, भागदूत, अक्षवाप, पालागल और गोई करता, ये सभी रत्नी रत्न थे। वाजपति, वाजपति किसको कहते थे? गोचर भूमि का जो अधिकारी होता था। विदथ आर्यों की सर्वाधिक प्राचीन संस्था थी। अथर्ववेद में सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया है। सभा वृद्ध, सभा जो होता था ये वृद्ध एवं अभिजात वर्ग लोगों की संस्था होती थी। ठीक है, वृद्ध यहाँ पे मतलब श्रेष्ठ और सम्राट लोगों की संस्था थी। समिति केंद्रीय राजनीतिक संस्था थी, सामान्य जनता की प्रतिनिधि सभा थी। समिति राजा की नियुक्ति पदच्युत करने और उस पर नियंत्रण रखती थी। समिति के सभापति को ईशान कहा जाता है। ऋग्वैदिक काल में स्त्रियां सभा एवं समिति दोनों में भाग लेती थी। दासराक युद्ध का वर्णन ऋग्वेद में है। यह युद्ध परुष्णी नदी, रावी नदी के तट पर सुदास एवं दस जनों के बीच लड़ा गया, जिसमें सुदास विजयी हुआ।
उपनिषद दर्शन पर आधारित पुस्तक है। उपनिषद में प्रथम बार मोक्ष की चर्चा मिलती है। कठोपनिषद में यम और नचिकेता का संवाद उल्लेखित है। उपनिषदों में विदेह के राजा जनक, पांचाल के राजा प्रवाहन जाबली जबाली है, केकई के राजा व अश्वपति और काशी के राजा अजातशत्रु का उल्लेख मिलता है। ऋग्वेद में सर्वाधिक बार उल्लेख सिंधु नदी का हुआ है। सरस्वती ऋग्वैदिक आर्यों की सर्वाधिक पवित्र नदी है। सरस्वती को माते तमा, देवी तमा और नदी तमा कहा गया है। आश्रम व्यवस्था, आश्रम व्यवस्था में ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ एवं संन्यास, इनका प्रचलन उत्तर वैदिक काल में हुआ है। छांदोग्य उपनिषद में केवल तीन आश्रमों का उल्लेख मिलता है, जबकि जाबालो उपनिषद में सर्वप्रथम चारों आश्रमों का उल्लेख मिलता है। नैतिक व्यवस्था का प्रावधान होने के कारण वरुण को ऋतस्य गोपा भी कहा जाता था। बृहस्पति को वैदिक देवताओं का पुरोहित माना गया है। वैदिक साहित्य में कई ऐसी विदुषी स्त्रियां हुई हैं जिन्होंने वेद मंत्रों की रचना की थी, जैसे अपाला, घोषा, विश्ववारा, लोपा मुद्रा, ये सभी हैं। अब देख लेते हैं वैदिक युगीन शब्दावलियां और उसके अर्थ क्या हैं। तो अघन्या, अघन्या मतलब वध्य न करने योग्य अर्थात गाय। उर्वरा जूते हुए खेत। लांगल हल को कहा जाता था, वृक बैल को, यव जौ को कहा जाता था, गोधूम गेहूं को और हिरण्य या सुवर्ण सोना को कहा जाता था। करीस गोबर की खाद को, बेकनाट ऋण देकर ब्याज देने वाला वर्ग कहलाता था। तंदुल धान कहलाता था। ब्रीही, ब्रीही जो है चावल को कहा जाता था। लोपामुद्रा ऋषि अगस्त्य की पत्नी थी। लोपामुद्रा जो थी ऋषि अगस्त्य की पत्नी थी। आर्यों का समाज पितृ प्रधान था। समाज की सबसे छोटी इकाई परिवार या कुल थी, जिसका मुखिया पिता होता था, जिसे कुलप कहा जाता था। स्त्रियों को पति के साथ यज्ञ कार्य में भाग लेने की स्वतंत्रता थी। बाल विवाह पर्दा प्रथा का प्रचलन नहीं था। विधवा अपने मृतक पति के छोटे भाई यानी कि देवर के साथ विवाह कर सकती थी और इसे कौन सी प्रथा कहा जाता है? नियोग, नियोग प्रथा। आजीवन अविवाहित रहने वाली महिलाओं को अमाजू कहा जाता था। पशुपालन एवं कृषि आर्यों का मुख्य व्यवसाय था। आर्यों का प्रिय पशु घोड़ा था। आर्यों के सर्वाधिक प्रिय देवता इंद्र थे। ऋग्वैदिक काल के लोग लोहे का प्रयोग नहीं करते थे। उत्तर वैदिक काल में प्रयोग की जाने वाली धातु श्याम यश या कृष्ण अयस के नाम से चर्चा मिलती है। लेन देन में वस्तु विनिमय प्रणाली प्रचलित थी। व्यापार वाणिज्य का कार्य पड़ी वर्ग के लोग करते थे। अग्नि की पूजा मनुष्य एवं देवता के बीच मध्यस्थ भूमिका निभाने वाले देवता के रूप में होती थी अग्नि की पूजा।
मनुष्य एवं देवता के बीच ये मध्यस्थ की भूमिका निभाते थे, इस रूप में उनकी पूजा होती थी। ऋग्वेद में गंगा नदी का एक बार और यमुना नदी का उल्लेख तीन बार हुआ है। ठीक है, मुंडकोपनिषद में यज्ञ की तुलना टूटी नाव से की गई है। वैदिक काल में सोने का आभूषण या सिक्के को क्या कहा जाता था? निष्क कहा जाता था। अब वैदिक कालीन संहिता देखते हैं, उसके ब्राह्मण देखेंगे, आरण्यक देखेंगे और उपनिषद देखेंगे। तो ऋग्वेद का ब्राह्मण ऐतरेय और कसी कौशितकी है, ऐतरेय और कौशितकी आरण्यक है, उपनिषद भी ऐतरेय और कौशितकी है। सामवेद का ब्राह्मण क्या है? टांडय जैमिनीय है और आरण्यक है जैमिनीय छांदोग्यारण्यक, और इसका छांदोग्य और जैमिनीय है उपनिषद। यजुर्वेद का तैत्तिरीय शतपथ है और तैत्तिरीय शतपथ ही आरण्यक है और उपनिषद कौन सा है? बृहदारण्यक और कठोपनिषद। अथर्ववेद का ब्राह्मण गोपथ है और उपनिषद इसका मुंडकोपनिषद और मांडुक्यो उपनिषद है। ठीक है, पुरुष मेध यज्ञ का उल्लेख शतपथ ब्राह्मण में है। गोत्र शब्द का प्रयोग सबसे पहले ऋग्वेद में हुआ था। ऋग्वेद की मूल लिपि ब्राह्मणी थी। जंगल की देवी को अरण्यानी कहा जाता था। ऋग्वेद कालीन नदियां देख लेते हैं, इसके प्राचीन नाम और आधुनिक नाम। कुमरू, क्रुमु, ये आधुनिक नाम इसका कुर्रम है। वितस्ता का झेलम है। परुष्णी नदी का रावी नदी है। विपाशा नदी का ब्यास नदी है। दृषद्वती नदी का घग्गर नदी है। सुआ वस्तु का स्वात नदी है। कुब्भा का काबुल है। अस्कनी का नाम चिनाब है। सतुद्री का सतलज है। सतानीरा का ये गंडक है। गोमती का गोमल है। ये सभी इसके आधुनिक नाम थे। अब ऋग वैदिक कालीन देवता देख लेते हैं और इनका संबंध। तो इंद्र जो है युद्ध के नेता एवं वर्षा के देवता होते थे। अग्नि देवता एवं मनुष्य के बीच मध्यस्थ की भूमिका निभाते थे। वरुण जो है आकाश, पृथ्वी एवं सूर्य का निर्माता, समुद्र का देवता, जगत का नियंता, देवताओं का पोषक एवं ऋतु का नियामक होता था, सत्य का प्रतीक होता था, ऋतु परिवर्तन एवं दिन रात का कर्ता होता था। धौ जो है आकाश का देवता होता था। सोम जो है वनस्पति देवता होते थे। उषा ये प्रगति एवं उत्थान की देवी होती थी। अश्विन विपत्तियों को हरने वाले देवता होते थे। पूषण जो है पशुओं का देवता। विष्णु विश्व के संरक्षक एवं पालन करता। मरुत जो है आंधी तूफान का देवता और रुद्र जो है आसुरी शक्तियों का दमन करने वाले देवता होते थे। अब हम लोगों ने ऋग्वैदिक काल देख लिया, अब हम लोग उत्तर वैदिक काल देखेंगे।
उत्तर वैदिक काल का इतिहास जो है मुख्यतः यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, ब्राह्मण ग्रंथ, आरण्यक एवं उपनिषद ग्रंथों पर आधारित है। इस काल में वर्ण जन्म के आधार पर निर्धारित होने लगे थे। इस काल के लोग लोहे के हथियारों का प्रयोग करते थे। इस सभ्यता का विस्तार देखें तो गंगा यमुना द्वाब तक विस्तारित हो गया था। उत्तर वैदिक काल में आजीविका का मुख्य आधार कृषि हो गया था। शतपथ ब्राह्मण में कृषि की चारों क्रियाएं कौन कौन सी? जुताई, बुआई, कटाई, मड़ाई का उल्लेख हुआ है। काठक संहिता में 24 बैलों द्वारा खींचे जाने वाले हल का उल्लेख मिलता है। कृषि एवं विविध शिल्पों में प्रगति के कारण उत्तर वैदिक कालीन लोग अस्थायी निवास बनाने लगे थे। इस काल में हल को सिर तथा हल रेखा को सीता कहा जाता था। उत्तर वैदिक काल में मुद्रा की इकाई निष्क और शतमान थी। प्रजातांत्रिक संगठनों में सभा समिति तो बनी रही, किंतु विदत का अस्तित्व यहाँ पे समाप्त हो जाता है। सभा में स्त्रियों का प्रवेश वर्जित हो गया। उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों की स्थिति में गिरावट आई है। शतपथ ब्राह्मण में इस काल की अनेक विदुषी महिलाएं हुई हैं, जैसे गाग्री, गार्गी हैं, मैत्री हैं, इन सभी का उल्लेख मिलता है। इस काल में गोत्र प्रथा स्थापित हुई थी। गोत्र का शाब्दिक अर्थ होता है गोष्ठ या वह स्थान जहाँ समूचे कुल का गोधन पाला जाता था, लेकिन कालांतर में एक ही मूल पुरुष से उत्पन्न लोगों के समुदाय के अर्थ में यह शब्द रूढ़ हो गया। पूषण जो है ये पशुओं का रक्षक देवता थे, अब शूद्रों के देवता हो गए थे। उपनिषदों में स्पष्ट योगों एवं कर्म कांडों की निंदा की गई थी तथा ब्रह्म की एकमात्र सत्ता स्वीकार की गई थी। अब देखेंगे छठी शताब्दी ईसा पूर्व में धार्मिक आंदोलन। तो सबसे पहले बौद्ध धर्म के बारे में देखते हैं। बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध थे। इनका जन्म पाँच ईसा पूर्व में कपिल वस्तु के लुम्बिनी वन रुमनदेई नामक स्थान पर हुआ था। कपिल वस्तु के लुम्बिनी वन में हुआ था। गौतम बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था। इनके पिता का नाम शुद्धोधन तथा माता का नाम माया देवी अथवा महामाया थी। ये कोलीय गणराज्य की कन्या थी, महामाया जो थी। शुद्धोधन शाक्य गण के मुखिया थे। गौतम बुद्ध के जन्म के बाद इनकी माता की मृत्यु हो गई थी, अतः इनका लालन पालन जो किया था इनकी मौसी प्रजापति गौतमी ने किया था। इनका विवाह 16 वर्ष की अल्पायु में यशोधरा के साथ हो गया था। अन्य नाम गोपा और बिंबा भी मिलता है।
गौतम बुद्ध के पुत्र का नाम राहुल था। सांसारिक दुखों से व्यतीत होकर सिद्धार्थ ने 29 वर्ष की अवस्था में गृह त्याग कर दिया था और इस घटना को महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है। गृह त्याग के पश्चात सिद्धार्थ ने वैशाली के अलार कमान से सांख्य दर्शन की शिक्षा ग्रहण की थी। इसके पश्चात सिद्धार्थ ने राजगीर के रुद्र कराम पुत्र से शिक्षा ग्रहण की थी। महात्मा बुद्ध द्वारा सर्वप्रथम पांच ब्राह्मण सन्यासियों को सारनाथ में उपदेश दिया गया था। उरुवेला में बिना अन्न जल ग्रहण किए छह वर्ष की कठिन तपस्या के बाद 35 वर्ष की अवस्था में वैशाख की पूर्णिमा को निरंजना नदी के किनारे पीपल वृक्ष के नीचे इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। ज्ञान प्राप्ति के बाद सिद्धार्थ बुद्ध कहलाए। जहां उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ था वह स्थान बोध गया के नाम से जाना जाता है। इस प्रथम उपदेश को बौद्ध ग्रंथों में धर्म चक्र प्रवर्तन कहा गया है। महात्मा बुद्ध ने अपना उपदेश जनसाधारण की भाषा पाली में दिया है। उन्होंने अपने सर्वाधिक उपदेश कौशल की राजधानी श्रावस्ती में दिए। इनके प्रमुख अनुयायी अनुयायी जो देखें तो ये अनुयायी शासक जो थे ये थे बिंबिसार, प्रसेनजीत तथा उदयन थे। चार सौ तिरासी ईस्वी में कुशीनगर जिले के कुशीनारा नामक स्थान पे 80 वर्ष की उम्र में इनकी मृत्यु हो जाती है। इस घटना को महापरिनिर्वाण कहा जाता है। अब बुद्ध के जीवन से संबंधित बौद्ध धर्म के प्रतीक देख लीजिए। घटना और प्रतीक दिया हुआ है। गर्भस्थ होना, हाथी, जन्म ले, जन्म में आ, कमल एवं सार से प्रतीक है और गृह त्याग में घोड़ा प्रतीक है, ज्ञान में पीपल, बोधि वृक्ष और निर्वाण में पद्म चिन्ह, महापरिनिर्वाण में स्तूप प्रतीक है। एक अनुश्रुति के अनुसार मृत्यु के बाद बुद्ध के शरीर के अवशेषों को आठ भागों में बांटकर उन पर आठ स्तूपों का निर्माण कराया गया है। बौद्ध धर्म के विषय में विस्तृत ज्ञान जो है त्रिपिटक, विनय पिटक, सूत पिटक और अभिधम्म पिटक से प्राप्त होता है। बौद्ध धर्म मूलतः अनात्मावादी है। बुद्ध के अनुयायी दो भागों में विभाजित थे, एक भिक्षुक थे और दूसरे उपासक। तो भिक्षुक जो थे ये बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए संन्यास ग्रहण करने वाले को भिक्षुक कहा जाता है। उपासक जो थे गृहस्थ जीवन व्यतीत करते हुए बौद्ध धर्म अपनाने वाले उपासक कहा गया। बौद्ध संघ में प्रवेश करने वाले संस्कार को उपसंपदा कहा जाता था। बुद्ध धम्म और संघ को बौद्ध धर्म में मिलाकर क्या कहा गया है? त्रिरत्न कहा गया है। चतुर्थ बौद्ध संगीति के बाद बौद्ध धर्म को दो भागों में हीनयान और महायान में विभाजित हो गया। बौद्ध धर्म का सबसे पवित्र त्यौहार वैशाख पूर्णिमा है, जिसे बुद्ध पूर्णिमा के नाम से जाना जाता है। इसका महत्व इसलिए है कि बुद्ध पूर्णिमा के दिन ही बुद्ध का जन्म, ज्ञान की प्राप्ति एवं महापरिनिर्वाण की प्राप्ति हुई थी। बुद्ध ने सांसारिक दुखों के संबंध में चार आर्य सत्यों का उपदेश दिया, जो इस प्रकार है: दुख, दुख समुदाय, दुख निरोध, दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा। दुख समुदाय को समझने के लिए प्रतीत समुदाय समुत्पाद कारण कार्य सिद्धांत की व्याख्या की गई है। प्रतीत समुत्पाद की व्याख्या की गई है। सांसारिक दुखों से मुक्ति हेतु बुद्ध ने अष्टांगिक मार्ग की बात कही है, जो इस प्रकार है। अष्टांगिक मार्ग में सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाणी, सम्यक कर्मांत, सम्यक आजीव, सम्यक व्यायाम और सम्यक स्मृति, सम्यक समाधि, ये सभी हैं। अष्टांगिक मार्ग का स्रोत जो है तैत्तिरीय उपनिषद है। बौद्ध धर्म का परम लक्ष्य है निर्वाण, जिसका अर्थ होता है दीपक का बुझ जाना, अर्थात मरण चक्र से मुक्त हो जाना। ठीक है, अब देखेंगे हम लोग बौद्ध संगीतियाँ। तो संगीति है, समय है, स्थान, अध्यक्ष और शासक। तो प्रथम संगीति चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में राजगिरी में हुआ था। महाकश्यप इसके अध्यक्ष थे और शासक कौन थे? अजातशत्रु। द्वितीय बौद्ध संगीति तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में वैशाली में हुआ था और सर्वकामी इसके अध्यक्ष थे। कालाशोक इसका शासक था इस समय। तृतीय बौद्ध संगीति दो सौ सैतालीस ईसा पूर्व में हुआ था पाटलिपुत्र पाटलिपुत्र में, और मोगाली पुत्र तीस इसके अध्यक्ष थे, अशोक के समय में हुआ था। चतुर्थ जो है ये ईसा की इस ये प्रथम शताब्दी में हुआ था, ठीक है, प्रथम शताब्दी में कुंडलवन कश्मीर में हुआ था। वसुमित्र इसके अध्यक्ष थे और अश्वघोष इसके उपाध्यक्ष थे। कनिष्क के समय में हुआ था, शासक कनिष्क थे। महात्मा बुद्ध ने मध्यम मार्ग, मध्यम प्रतिपदा का उपदेश दिया। बौद्ध धर्म आत्मा के अस्तित्व को स्वीकार नहीं करता, जबकि पुनर्जन्म में विश्वास करता है। जातक कथाओं में भगवान बुद्ध के पूर्व जन्मों की कथाएं वर्णित हैं। प्रारंभ में संघ में प्रवेश, स्त्रियों का प्रवेश वर्जित था, किंतु आनंद के अनुरोध पर संघ में स्त्रियों के प्रवेश की अनुमति दी गई। संघ में प्रवेश करने वाली प्रथम स्त्री महात्मा बुद्ध की विमाता प्रजापति गौतमी थी। वैशाली की नगरवधु आम्रपाली भी महात्मा बुद्ध की शिष्या थी। कालांतर में महायान जो था दो भागों में, शून्यवाद माध्यमिक और विज्ञानवाद योगाचार में विभाजित हो गया। शून्यवाद के प्रवर्तक नागार्जुन थे। बौद्ध संप्रदाय की एक शाखा वज्रयान के रूप में विकसित हुई। सर्वाधिक बुद्ध मूर्तियों का निर्माण गांधार शैली गंधार कला शैली के अंतर्गत किया गया है, किंतु बुद्ध की प्रथम मूर्ति संभवतः मथुरा कला के अंतर्गत बनी थी। बुद्ध द्वारा प्रदत्त पंचशील उपदेश का उल्लेख छांदोग्य उपनिषद में मिलता है। बुद्ध घोष की कृति जो है विशुद्धि मग में बौद्ध सिद्धांतों का स्पष्टीकरण किया गया है। इसे बौद्ध सिद्धांत कोश भी कहते हैं। जैन धर्म के भगवती सूत्र और बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय में सोलह महाजनपदों का उल्लेख किया गया है। अब हम लोग देखेंगे महाजनपदों का उदय, महाजनपद, उसकी राजधानी और वर्तमान स्थिति। महाजनपद, उसकी राजधानी और वर्तमान स्थिति। तो सोलह महाजनपद थे, इनकी राजधानियां देखेंगे और ये कहाँ पे हैं ये देखेंगे। तो अंग की राजधानी चंपा थी और ये भागलपुर मुंगेर बिहार में अभी वर्तमान स्थिति है, वहाँ पर था। अवंती की राजधानी उज्जैन या महिष्मती थी, ये मालवा मध्य प्रदेश में था। सूरसेन की राजधानी मथुरा थी और ये मथुरा उत्तर प्रदेश में था। काशी की राजधानी वाराणसी थी और वाराणसी के आसपास के जो क्षेत्र हैं ये उत्तर प्रदेश में है। कौशल की राजधानी श्रावस्ती साकेत या अयोध्या मंडल उत्तर प्रदेश में है। कुरु की राजधानी इंद्रप्रस्थ, ये आधुनिक दिल्ली, मेरठ एवं हरियाणा के कुछ क्षेत्र हैं। कंबोज की राजधानी हाटक या राजपुर थी और ये कहाँ है? राजौरी एवं हजारा क्षेत्र दक्षिण पश्चिम कश्मीर में। अस्मक की राजधानी पोटिल या पोतन थी, गोदावरी नदी क्षेत्र था ये और ये दक्षिण भारत का एकमात्र जनपद था। चेदी की राजधानी थी सुक्तिमती और ये बुंदेलखंड उत्तर प्रदेश से संबंधित है। पांचाल की राजधानी अहिछत्र काम्पिल्य थी और ये बरेली, बदायूं, फर्रुखाबाद ये संबंधित है उत्तर प्रदेश से। वजी वजी की राजधानी वैशाली विदेह थी और ये मुजफ्फरपुर एवं दरभंगा के मिथिला के आसपास का क्षेत्र है बिहार। वत्स की राजधानी कौशाम्बी थी और ये प्रयागराज इलाहाबाद के आसपास का क्षेत्र है उत्तर प्रदेश में। मगध की राजधानी गिरिव्रज राजगीर या पाटलिपुत्र थी और ये पटना गया बिहार में स्थित था। मत्स्य की राजधानी विराटनगर, ये जयपुर के आसपास का क्षेत्र था जो राजस्थान में है। मल्ल की राजधानी पावा तथा कुशीनगर था, कुशावती भी कहते हैं इसको। ये कुशीनगर देवरिया उत्तर प्रदेश में है। गांधार की राजधानी तक्षशिला थी और ये रावलपिंडी एवं पेशावर पाकिस्तान में स्थित था।
अब हम लोग जैन धर्म देखेंगे। जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर एवं संस्थापक कौन थे? ऋषभदेव। और जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ थे। पार्श्वनाथ जो थे ये काशी के इक्ष्वाकु वंशीय राजा अश्वसेन के पुत्र थे। इन्होंने तीस वर्ष की अवस्था में संन्यास ग्रहण कर लिया था और तिरासी दिनों की तपस्या के बाद इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हो गई थी। इनके द्वारा दी गई शिक्षाएं सत्य, अहिंसा, असत्य, चोरी न करना, अपरिग्रह, संपत्ति न रखना, ये सभी ये चार थे। और महावीर के माता पिता पार्श्वनाथ के अनुयायी थे। महावीर स्वामी जैन धर्म के चौबीसवें और अंतिम तीर्थंकर हुए। इनका जन्म पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व में कुंडग्राम वैशाली में हुआ था। महावीर के पिता सिद्धार्थ ज्ञात्रिक कुल के मुखिया तथा माता जो थी त्रिशला लिच्छवी राजा चेटक की बहन थी। महावीर स्वामी के बचपन का नाम वर्धमान था। इनकी पत्नी का नाम यशोदा था और इनकी पुत्री का नाम अनोजा या प्रियदर्शनी था। महावीर ने तीस वर्ष की आयु में माता पिता की मृत्यु के पश्चात अपने बड़े भाई नंदीवर्धन से अनुमति लेकर संन्यासी जीवन को अपनाया। बारह वर्षों की कठोर तपस्या के बाद महावीर को जृंभिक ग्राम के समीप ऋजुपालिका नदी के तट पर साल वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ। ज्ञान प्राप्त होने के बाद महावीर जिन मतलब विजेता, अहर्त, पूज्य और निर्ग्रंथ बंधन मुक्त कहलाए। महावीर स्वामी ने अपना उपदेश जो दिया था ये प्राकृत भाषा अर्धमागधी भाषा में दिया था। महावीर के जमाता जो दामाद थे जामाली उनके प्रथम अनुयायी बने थे। ठीक है, दार्शनिक पद्धतियां और उनके प्रवर्तक देख लेते हैं। सांख्य दर्शन के प्रवर्तक कपिल हैं, योग दर्शन के पतंजलि, न्याय दर्शन के गौतम, वैशेषिक दर्शन के कनाद या उलुक, पूर्व मीमांसा के जैमिनी, उत्तर मीमांसा के बाद रायन। ठीक है, ये सभी थे। प्रथम जैन भिक्षुणी चंपा नरेश दधिवाहन की पुत्री चंदना थी। महावीर के ग्यारह प्रमुख शिष्य थे जो गणधर कहलाए। इनमें से दस की मृत्यु महावीर के जीवन काल में ही हो गई थी। महावीर की मृत्यु के बाद केवल सुधर्मन जीवित थे। बहत्तर वर्ष की उम्र में आ, इनकी भी मृत्यु हो जाती है, निर्वाण प्राप्त कर लेते हैं। पाँच सौ सत्ताईस ईसा पूर्व में बिहार के राज्य के पावापुरी में हो गया था। चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल के अंतिम वर्षों में मगध में बारह वर्षों का भीषण अकाल पड़ा था, जिसके कारण भद्रबाहु अपने शिष्यों के सहित ये कर्नाटक चले गए थे भद्रबाहु। तो भद्रबाहु के जो शिष्य थे दिगंबर कहलाए, जो नग्न रहने, ये नग्न रहते थे इनके शिष्य। और स्थूलभद्र के शिष्य श्वेतांबर कहलाए, ये श्वेत धा, वस्त्र धारण करते थे। जैन धर्म के त्रिरत्न सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक आचरण है। महावीर ने चार महाव्रतों में पांचवा महाव्रत किसको जोड़ा है? जो चार महाव्रत अभी हम लोगों ने देखा था, उसमें इन्होंने पांचवा जोड़ा है, ब्रह्मचर्य को जोड़ा है। जैन धर्म में त्रिरत्न के अनुशीलन में गृहस्थों के लिए पांच अनुव्रतों का पालन करना अनिवार्य था। जैन धर्म आत्मा में विश्वास करता था। ठीक है, जैन धर्म अनीश्वरवादी है और जैन धर्म जो है पुनर्जन्म एवं कर्मवाद में विश्वास करता है। जैन धर्म के सप्त भंगनीय भंगीन ज्ञान के अन्य नाम स्यादवाद और अनेकांतवाद है। ठीक है, जैन धर्म मतावलंबी प्रमुख राजा कौन थे? उदयन थे। चंद्रगुप्त मौर्य, कलिंग नरेश खारवेल, राष्ट्रकूट राजा अमोघवर्ष थे। कर्नाटक के श्रवण बेलगोला में मैसूर के गंग वंश के मंत्री चामुंड ने दसवीं शताब्दी में विशाल बाहुबली की मूर्ति का निर्माण करवाया। इसे गोमतेश्वर की मूर्ति कहा जाता है। और भद्रबाहु द्वारा रचित कल्पसूत्र में जैन तीर्थंकरों की जीवनी का उल्लेख है। ठीक है, अब देखेंगे आगे अहिंसा जैन धर्म का आधारभूत बिंदु है। चौदह पूर्व प्राचीनतम जैन ग्रंथ है। बारह अंगों में जैन सिद्धांतों का संकलन प्रथम जैन भाषा में किया गया था। अब देखेंगे जैन संगीतियाँ और कहाँ हुआ था। तो प्रथम जैन संगति तीन सौ दस ईसा पूर्व में पाटलिपुत्र में हुआ था। अध्यक्ष इसके स्थूलभद्र थे और चंद्रगुप्त मौर्य इस समय शासक था। और इसमें क्या हुआ था, जैन साहित्यों की रचना हुई थी। द्वितीय बौद्ध संगीति 512 में हुआ था और वल्लभी में, और देवर्धि गणी या क्षमा स्वर्ण इसके अध्यक्ष थे। इसमें विलुप्त जैन ग्रंथों का नए ढंग से निर्धारण एवं निष्पा एवं संपादन हुआ था। जैन साहित्य को आगम या सिद्धांत कहा जाता है। महामस्तकाभिषेक जैन धर्म का एक महत्वपूर्ण उत्सव है जो 12 वर्ष के अंतराल पर कर्नाटक राज्य के श्रवण बेलगोला में आयोजित किया जाता है। शैव धर्म के बारे में अब देखेंगे। भगवान शिव के उपासकों को शैव कहा गया। ऋग्वेद में शिव को रुद्र कहा गया है। मत्स्य पुराण में लिंग पूजा का पहला स्पष्ट वर्णन किया गया है।
वामन पुराण में शैव संप्रदाय की संख्या चार मिलती है: पाशुपत, कपालिक, कालामुख और शैव। शैव धर्म का सबसे प्राचीन संप्रदाय पाशुपत संप्रदाय है। पाशुपत संप्रदाय की स्थापना लकुलिश ने किया था। लकुलिश को भगवान शिव का अवतार भी माना जाता है। शैव धर्म का दूसरा प्रमुख संप्रदाय कापालिक है। इसके उपासक भैरव को शिव का अवतार मानकर उपासना करते हैं। शिव पुराण में काला मुख संप्रदाय के अनुयायियों को महाव्रतधर कहा गया है। काला मुख संप्रदाय के लोग नर कपाल में ही भोजन, जल और सुरापान करते हैं और साथ ही अपने शरीर पर चिता की भस्म लगाते हैं। लिंगायत संप्रदाय दक्षिण भारत में प्रचलित था। इन्हें जंगम भी कहा जाता था। ये शिवलिंग के उपासक थे। लिंगायत संप्रदाय के प्रवर्तक अल्लभ प्रभु तथा इनके शिष्य बासव थे। लिंगायत संप्रदाय को वीर शैव संप्रदाय भी कहा जाता है। दसवीं शताब्दी में मत्स्येंद्र नाथ ने नाथ संप्रदाय की स्थापना की। नाथ संप्रदाय का सर्वाधिक प्रचार प्रसार गुरु गोरखनाथ के समय हुआ था। दक्षिण भारत में चालुक्य, राष्ट्रकूट, पल्लव एवं चोलों के समय शैव धर्म अत्यधिक लोकप्रिय रहा। सर्वप्रथम शिव एवं पार्वती की संयुक्त मूर्तियां गुप्त काल में निर्मित हुई थी। पल्लव काल में नायनार संतों ने शैव धर्म के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तिरसठ नयनार संतों में प्रमुख थे अपार, संबंदर और सुंदर मूर्ति, ये सभी प्रमुख थे। एलोरा की जो प्रसिद्ध कैलाश मंदिर है, इसका निर्माण राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम ने करवाया था। तंजौर में प्रसिद्ध राजराजेश्वर शैव मंदिर का निर्माण चोल शासक राजराज प्रथम ने करवाया था। इसे बृहदेश्वर मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। कुमारगुप्त प्रथम के समय कर्मन करमदंडा एवं खो में शिवलिंग की स्थापना हुई थी। करमदंडा और खो में शिवलिंग की स्थापना की गई थी। गुप्त काल में भूमरा में शिव एवं नचना कुठार में पार्वती के मंदिरों का निर्माण हुआ था। कुषाण शासकों की मुद्राओं पर शिव एवं नंदी का अंकन प्राप्त होता है। ठीक है, अब हम लोग वैष्णव भागवत धर्म के बारे में देखेंगे। वैष्णव धर्म का विकास भागवत धर्म से हुआ है। इसके प्रवर्तक वृष्णि वंशी कृष्ण थे। कृष्ण का उल्लेख सर्वप्रथम छांदोग्य उपनिषद में किया गया। इसमें उन्होंने उन्हें देवकी पुत्र एवं घोर अंगिरस का शिष्य बताया गया है। वसुदेव का पुत्र होने के कारण उन्हें वसुदेव कृष्ण भी कहा जाता है। कृष्ण के अनुयायी उन्हें भगवत कहते हैं और इस कारण उन्हें उनके द्वारा प्रवर्तित धर्म की संज्ञा भागवत हो गई है। भगवत धर्म से संबंधित प्रथम प्रस्तर स्मारक जो है विदिशा बेसनगर का गरुड़ स्तंभ है, जो यूनानी राजदूत हेलियोडोरस द्वारा स्थापित किया गया था। यूनानी राजदूत मेगास्थनीज सूरसेन मथुरा के लोगों को हेराक्लीज का उपाजक, उपासक बताता है, जिससे तात्पर्य वासुदेव कृष्ण से ही है। अपोलोडोटस ने के सिक्कों पर सबसे पहले भागवत धर्म के चिन्ह मिलते हैं। गुप्त नरेश वैष्णव मतानु थे। गुप्त नरेश जो थे वैष्णव मता अनुयायी थे और इन्होंने इसे राजधर्म भी बनाया था। गुप्त शासकों के काल में वैष्णव धर्म का चरमोत्कर्ष हुआ है। अधिकांश गुप्त शासक परम भागवत की उपाधि ग्रहण करते थे। विष्णु का वाहन गरुड़ गुप्तों का राज चिन्ह था। राष्ट्रकूट शासक दंती दुर्ग ने एलोरा में प्रसिद्ध दशावतार मंदिर बनवाया था। तमिल प्रदेश में वैष्णव धर्म का प्रचार प्रसार अलवार संतों द्वारा किया गया था। अलवार संतों की संख्या कितनी थी? बारह थी। अलवार संतों में प्रमुख थे तिरुमंगई, पेरिय अलवार, अंडाल, नामलवार, ये सभी थे अलवार संतों के प्रमुख थे। अलवारों में एकमात्र महिला संत कौन थी? अंडाल थी। मत्स्य पुराण में विष्णु के दशावतारों का उल्लेख मिलता है। कौन कौन है? मत्स्य, कूर्म, कच्छप, वाराह, नृसिंह, वामन, परशुराम, राम, कृष्ण, बुद्ध, कल्कि, दसवा, ठीक है, कल्कि, ठीक है। अब देख लेते हैं कुछ अन्य संप्रदाय, मत एवं संस्थापक। तो संप्रदाय देखते हैं, मत देखते हैं, उसके संस्थापक। दसनामी जो थे अद्वैतवाद मत के थे और इसके संस्थापक आदि शंकराचार्य। वैष्णव के विशिष्टाद्वैतवाद, विशिष्टाद्वैत ये रामानुज इसके संस्थापक थे। ब्रह्म के मत द्वैत थे और आनंद तीर्थ इसके संस्थापक थे, माधवाचार्य भी कहा जाता है। रुद्र, रुद्र संप्रदाय के शुद्धाद्वैत, शुद्धाद्वैत है मत और वल्लभाचार्य या विष्णु स्वामी इसके संस्थापक थे। सनक का द्वैताद्वैत और निम्बार्क इसके संस्थापक थे। प्रमुख संप्रदाय और संस्थापक देख लीजिए। बरकरी संप्रदाय का नामदेव संस्थापक थे, धरकरी का रामदास, श्री वैष्णव का रामानुज, आजीवक मखली गोसाल, यदृच्छावाद का आचार्य अजित केश कम्बलिन, भौतिकवादी का पकुत कच्चायन थे, घोर अक्रियावादी पूरन कश्यप, अनिश्चयवादी संजय वेल वेल्ठी पुत्र थे, ठीक है, ये सभी थे। अब देखेंगे हम लोग मगध राज्य का उस उत्कर्ष। आधुनिक बिहार के पटना तथा गया जनपदों की भूमि पर स्थित मगध प्राचीन भारत का एक महत्वपूर्ण राज्य था। मगध का प्रथम राजवंश हर्यक वंश था।
इस वंश का संस्थापक बिंबिसार था, जिसने गिरिव्रज राजगिरि को अपनी राजधानी बनाई थी। बिंबिसार ने अपने राज्य वैद्य जीवक को अवंती नरेश चंड प्रद्योत की चिकित्सा के लिए उनके राज्य में भेजा था। बिंबिसार के पश्चात उनका पुत्र अजातशत्रु कुनिक शासक बना। हर्यक वंश का अंतिम शासक जो था नागदशक था। नागदशक को उसके अमात्य शिशुनाग ने अपदस्थ कर शिशुनाग वंश की स्थापना की। शिशुनाग वंश का अंतिम राजा नंदीवर्धन तथा महानंदिन था। नंद वंश का संस्थापक महापद्मनंद था। नंद वंश का अंतिम शासक घनानंद था। घनानंद सिकंदर का समकालीन था। घनानंद को पराजित कर चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य वंश की स्थापना की। अब मौर्य साम्राज्य के बारे में देखेंगे। चाणक्य, जिनको कौटिल्य या विष्णुगुप्त भी कहा जाता है, इन्होंने घनानंद को हराने में चंद्रगुप्त की सहायता की तथा चंद्रगुप्त का प्रधानमंत्री बना। चाणक्य द्वारा लिखी गई पुस्तक कौन सी है? अर्थशास्त्र है। इसका विषय राजनीति है। राजनीति पे पुस्तक लिखी गई है। चंद्रगुप्त के बारे में अब देखेंगे। चंद्रगुप्त मौर्य ने 305 ईसा पूर्व के आसपास सेलुकस निकेटर, जो बेबीलोन का शासक था, उसको पराजित किया, जिसके बाद में अपनी पुत्री कार्नेलिया हेलेना का विवाह चंद्रगुप्त के साथ करके इसने क्या किया, सेलुकस निकेटर को पराजित किया था, तो उसने अपनी पुत्री कार्नेलिया या हेलेना कह लीजिए विवाह चंद्रगुप्त के साथ कर लिया और उसे एरिया जो काबुल वाला क्षेत्र है, अराकोसिया, कंधार, पेरीपेमिसदाई, हेरात तथा जेड्रोसिया, मकरान कुल चार प्रांत दहेज में दे दिए। चंद्रगुप्त एवं सेल्यूकस के मध्य युद्ध का वर्णन एपियानस ने किया है। सेल्यूकस का राजदूत मेगास्थनीज चंद्रगुप्त के दरबार में आया था। मेगास्थनीज द्वारा लिखित पुस्तक इंडिका थी। चंद्रगुप्त जैन धर्मावलंबी था तथा जैन गुरु भद्रबाहु का शिष्य था। चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु दो सौ संतानवे ईसा पूर्व में कर्नाटक के श्रवण बेलागो श्रवण बेलगोला में उपवास पद्धति द्वारा हुई, जिसे संलेखना विधि भी कहते हैं। नोट देखिए, जस्टिन ने चंद्रगुप्त मौर्य की सेना को डाकुओं की सेना कहा है। बिंदुसार देखते हैं, चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र था ये बिंदुसार। ये दो सौ संतानवे ईसा पूर्व में मगध की गद्दी पर बैठा। बिंदुसार की माता का नाम दुर्धरा था। बिंदुसार को अमित्र घात, शत्रु विनाशक एवं सिंह सेन के नाम से भी जाना जाता है। अशोक के बारे में देखते हैं, बिंदुसार के बाद उसका पुत्र अशोक मगध की राजगद्दी पर बैठा। अशोक का राज्याभिषेक 269 ईसा पूर्व में हुआ और राजा बनने से पहले अशोक जो था अवंती उज्जैनी का उपराजा या वायसराय था या राजपाल। अशोक की माता का नाम शुभ सुभद्रांगी था, ठीक है। अशोक की जो माता थी ये सुभद्रांगी थी। पुराणों में अशोक को अशोकवर्धन कहा गया है। मास्की, गुर्जरा, नेतुर, उदय गोलम अभिलेख में उसका नाम क्या मिलता है? अशोक मिलता है। अभिलेखों में अशोक को देवानाम प्रिय तथा देवानाम पियदस्सी उपाधियों से संबोधित किया गया है। राज्य अभिषेक के आठ वर्ष बाद अशोक ने कलिंग पर आक्रमण किया दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में। अशोक को उपगुप्त ने बौद्ध धर्म में दीक्षित किया था। अशोक को किसने? उपगुप्त ने किया था। अशोक ने आजीवक संप्रदाय के अनुयायियों को रहने के लिए बराबर की गुफाओं, पहाड़ी जो थी उसमें चार गुफाएं बनवाई थी इसने। इसका नाम था लोमस ऋषि, कर्ण चौपार, सुदामा और बिच झोपड़ी, ठीक है। अब अशोक द्वारा धर्म के प्रचारक के लिए भेजे गए प्रचारक, तो धर्म प्रचारक और क्षेत्र ने सोन एवं उत्तरा ये स्वर्ण भूमि वर्मा गए, महेंद्र एवं संघमित्रा श्रीलंका गए, मंछांतिक कश्मीर और गांधार गए, महारक्षित यवन राज्य में गया। अशोक के अभिलेखों को तीन भागों में बांटा गया है, शिलालेख, स्तंभ लेख और गुहालेख। अशोक के शिलालेख की खोज 1750 में टेम्फेथलर ने किया था। कौशाम्बी अभिलेख को रानी का अभिलेख कहा जाता है। रुमनदई सबसे जो स्तंभ लेख है ये सबसे छोटा है। धम्म यात्रा के दौरान अशोक द्वारा लुम्बिनी में भू राजस्व की दर घटाने का उल्लेख रुमनदेई स्तंभ लेख में किया गया है। सरेकुना कंधार अभिलेख ग्रीक एवं अरामाइक भाषाओं में प्राप्त हुआ है। अशोक के समय मौर्य साम्राज्य में प्रांतों की संख्या पाँच थी। प्रांतों को चक्र कहा जाता था। अशोक के बौद्ध होने का सबसे प्रबल प्रमाण भाब्रू बैराट से प्राप्त लघु शिलालेख है। राज्याभिषेक से संबंधित मास्की के लघु शिलालेख में अशोक ने स्वयं को बुद्ध शाक्य कहा। सोहगौरा ताम्र अभिलेख तथा महास्थान अभिलेख में अकाल के समय राजा द्वारा अनाज वितरण का उल्लेख मिलता है। अब अशोक के प्रमुख अभिलेख एवं उसमें वर्णित विषय देख लेते हैं। तो सबसे पहले पहला शिलालेख पशु बलि की इसमें निंदा की गई है। पहला पृथक शिलालेख, इसमें सभी मनुष्य मेरी संतान है ऐसा लिखा गया है। दूसरा शिलालेख मनुष्य एवं पशु की चिकित्सा व्यवस्था तथा सीमांत राज्यों जैसे चोल, पांड्य, सतीपुत्र, केरलपुत्र, सिलोन का उल्लेख मिलता है। तीसरे अभिलेख में राजकीय अधिकारियों युक्त रजुक प्रादेशिक को हर पांचवें वर्ष दौरे पर जाने का आदेश दिया गया है, पांचवें सॉरी तीसरे अभिलेख में।
चौथा अभिलेख भेरी घोष की जगह धम्म घोष की घोषणा की गई है। पांचवें अभिलेख में धम्म महामात्रों की नियुक्ति के विषय में जानकारी मिलती है। छठे अभिलेख में प्रजा के कार्य के लिए मुझे हर जगह सूचना दे सकते हैं, ऐसा लिखा गया है। सातवें अभिलेख में आत्मनियंत्रण, मस्तिष्क की शुद्धता का उपदेश दिया गया है। आठवें अभिलेख में अशोक की तीर्थ यात्राओं का उल्लेख है। नौवें शिलालेख में सच्ची भेंट एवं सस्य शिष्टाचार का उल्लेख किया गया है। दसवां अभिलेख शिलालेख में धम्म के पालन का उपदेश दिया गया है। ग्यारहवां में धम्म की व्याख्या की गई है। बारहवें शिलालेख में धार्मिक सहिष्णुता की नीति का उल्लेख किया गया है। तेरहवें शिलालेख में कलिंग युद्ध, पड़ोसी राजाओं का वर्णन और आठवीं के राज्यों का उल्लेख किया गया है तेरहवें में। ठीक है, ये अशोक के समय प्रांत और उसकी राजधानी है अशोक के समय की, तो प्राच्य या पूर्वी प्रांत कह लीजिए। इसकी राजधानी पाटलिपुत्र थी, कलिंग की राजधानी तोसली थी, अवंती की राजधानी उज्जैनी थी, उत्तरापथ की राजधानी तक्षशिला थी और दक्षिणापथ की राजधानी सुवर्णगिरी थी। मेगास्थनीज के अनुसार नगर का प्रशासन छह समितियों में विभाजित था। प्रत्येक समिति में पांच सदस्य होते थे। एग्रोनोमोई मार्ग निर्माण अधिकारी था। अर्थशास्त्र में गुप्तचर को गूढ़ पुरुष कहा गया है। भ्रमणशील गुप्तचरों को संचरा तथा एक जगह रहने वाले गुप्तचरों को संस्था कहा जाता था। न्यायालय दो प्रकार के थे, धर्मस्थीय दीवानी न्यायालय है और कंटक शोधन फौजदारी न्यायालय। सरकारी भूमि सीता कहलाती थी। बिना वर्षा के उपजाऊ भूमि अदेव मातृक कहलाती थी। राजकीय भूमि की व्यवस्था करने वाला प्रधान अधिकारी सीता अध्यक्ष था। राजुक युक्त प्रादेशिक धम्म महामात्र स्त्रयाध्यक्ष ब्रजभूमिक मौर्य काल के प्रमुख प्रशासनिक पदाधिकारी थे। शासन की सुविधा के लिए केंद्रीय प्रशासन अनेक विभागों में बटा हुआ था, जिसे तीर्थ कहा जाता था। अर्थशास्त्र में 18 तीर्थ तथा 26 अध्यक्षों का उल्लेख मिलता है। मेगस्थनीज ने भारतीय समाज को सात वर्गों में विभाजित किया। कौन कौन है ये? सैनिक, निरीक्षक, दार्शनिक, अहीर, किसान, कारीगर और सभासद, ये सभी थे। मौर्य वंश का देखिए अंतिम शासक, अंतिम शासक बृहद्रथ था। बृहद्रथ की हत्या उसके सेनापति पुष्यमित्र शुंग ने एक सौ चौरासी ईसा पूर्व में करके शुंग वंश की स्थापना किया। शुंग वंश का संस्थापक पुष्यमित्र शुंग था। इसने दो अश्वमेघ यज्ञ किया था तथा पतंजलि इसके पुरोहित थे। भरहुत स्तूप का पुनरुद्धार पुष्यमित्र ने करवाया था। पुष्यमित्र की मृत्यु के बाद उसका पुत्र अग्निमित्र शुंग वंश का शासक बना। कण्ववंश, शुंग वंश का अंतिम शासक देवभूति था, जिसकी हत्या करके 75 ईसा पूर्व में वासुदेव ने कण्व वंश की स्थापना की। सातवाहन वंश, सिमुक ने कण्व वंश के अंतिम शासक सुशर्मा की हत्या करके सातवाहन वंश की स्थापना की। सातवाहनों की राजधानी प्रतिष्ठान कहाँ थी? महाराष्ट्र में। इस वंश के महत्वपूर्ण शासकों में सिमुक सातकर्णी प्रथम और गौतमीपुत्र सातकर्णी, वशिष्ठीपुत्र पुलवामी एवं यज्ञश्री सातकर्णी थे। पश्चिम का स्वामी गौतमीपुत्र सातकर्णी को कहा जाता है। उसने दो अश्वमेघ यज्ञ तथा एक राजसूय यज्ञ किया था। सातवाहन शासकों ने चांदी, तांबा, सीसा, पोटीन की मुद्राओं का प्रचलन किया। सातवाहन शासकों ने सर्वप्रथम शीशे के सिक्के चलवाए। ब्राह्मणों को भूमिदान करने की प्रथा सातवाहन वंश ने प्रारंभ किया था। सातवाहन शासकों को दक्षिणापथ का स्वामी कहा जाता है। गाथा सप्तशती के रचयिता हाल तथा बृहद कथा के रचयिता गुणाढ्य सातवाहन काल के कौन थे? साहित्यकार थे। अब भारत में विदेशी आक्रमणकारी देखते हैं। हिंद यूनानी, इंडो ग्रीक, शक, पल्लव और कुषाणों ने क्रमशः भारत पर आक्रमण किया। तो इनका एक क्रम था, हिंद यूनानी, फिर शक आए, फिर पल्लव और फिर कुषाण। तो भारत पर सर्वप्रथम डेमेट्रियस ने आक्रमण किया था और इसने साकल को अपनी राजधानी बनाई। हिंदू हिंद यूनानी शासकों में सबसे प्रसिद्ध मिनांडर था। मिनांडर की राजधानी साकल सियालकोट थी। मिनांडर को नागसेन ने बौद्ध धर्म में दीक्षित किया था। मिलिंद पन्हो, मिलिंद के प्रश्न में मिनांडर एवं नागसेन के प्रश्न उत्तरों का वर्णन है। सर्वप्रथम हिंद यूनानी शासकों ने ही भारत में लेख वाले सिक्के तथा सोने के सिक्के जारी किए थे। हेलेनिस्टिक कला का संबंध हिंद यूनानी शासकों से है। भारत में कांधार कला इसका सर्वोत्तम उदाहरण है। शक देखें, यूनानियों के पश्चात शक भारत आए। शक मूलतः मध्य एशिया से आए थे। शक पांच शाखाओं में विभक्त थे। उज्जैन को एक शासक ने शकों को पराजित करके विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी तथा संतावन ईसा पूर्व में विक्रम संवत चलाया। भारत में शकों का सबसे प्रतापी शासक रुद्रदामन था। रुद्रदामन ने विशुद्ध संस्कृत भाषा का सबसे पहला अभिलेख जूनागढ़ गिरनार में जारी किया। शकों ने प्रशासन की क्षत्रप प्रणाली अपनाई थी। ठीक है, अब देखते हैं हिंद पार्थियन या पल्लव। तो शकों के बाद पश्चिमोत्तर भारत में इनका आधिपत्य हुआ। पल्लव वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक देखें तो ये गोंडो फर्निस था। गोंडो फर्निस गोंडो फर्निस के शासनकाल में सेंट थॉमस ईसाई धर्म का प्रचार करने भारत आया था। कुषाण वंश, पल्लव पार्थियाई के पश्चात कुषाण भारत आए। कुषाण जो थे चीन की यूची जाति की शाखा के थे। कुषाण वंश की स्थापना कुजुल कटफिसेस ने किया था। कुषाण शासकों में भीम कटफिसस ने सर्वप्रथम सोने के सिक्के जारी किए और भीम कटफिसस ने महेश्वर की उपाधि धारण की थी। उसके सिक्कों पर शिव, नंदी तथा त्रिशूल की आकृति मिलती है। इस वंश का सबसे प्रतापी शासक कनिष्क था। कनिष्क की प्रथम राजधानी पुरुषपुर पेशावर थी तथा दूसरी राजधानी इसकी मथुरा थी। कनिष्क ने संभवतः गद्दी पर बैठते समय अठहत्तर ईसा में, अठहत्तर ईस्वी में शक संवत चलाया था। यह बौद्ध धर्म के महायान संप्रदाय का अनुयायी था। कनिष्क का राजवैद्य चरक था। चरक संहिता चरक की प्रमुख रचना है। बौद्ध धर्म का विश्वकोश महा विभास सूत्र को कहा जाता है। इसके रचनाकार वसुमित्र थे। अश्वघोष कनिष्क का राजकवि था, जिसने बुद्ध चरित, सौदरानंद, सारिपुत्र प्रकरण और सूत्रांग सूत्र अलंकार की रचना की थी। किसने? अश्वघोष ने। कनिष्क के दरबार में आचार्य नागार्जुन, पार्श्व और वसुमित्र आदि भी रहते थे। नागार्जुन ने प्रज्ञा पारमिता सूत्र की रचना किया था। कुषाण शासकों ने सर्वाधिक शुद्ध स्वर्ण सिक्के जारी किए थे। कुषाण शासकों की उपाधियां महाराज, महाराजाधिराज, सो राजधिराज है, देवपुत्र, ठीक है, महाराज था, राजधिराज था और देवपुत्र थी। अब हम लोग गुप्त साम्राज्य देखेंगे। गुप्त वंश का संस्थापक श्री गुप्त था। पाटलिपुत्र गुप्त साम्राज्य की राजधानी थी। इस वंश का प्रथम महान शासक चंद्रगुप्त प्रथम था। ये लगभग 319 से 335 ईस्वी में इन इस चंद्रगुप्त प्रथम का जो शासनकाल है ये 319 से 335 रहा। इसने सर्वप्रथम महाराजधिराज की उपाधि धारण की तथा लिच्छवी वंश की राज, राजकुमारी कुमार देवी से विवाह किया। चंद्रगुप्त प्रथम ने 319 ईस्वी में गुप्त संवत प्रारंभ किया था। इसके पश्चात समुद्रगुप्त गुप्त वंश का शासक बना, जिसको भारत का नेपोलियन कहा जाता है। इसने आर्यावर्त के नौ शासकों और दक्षिणापथ के बारह शासकों को पराजित किया। समुद्रगुप्त को कविराज की उपाधि दी गई है। समुद्रगुप्त के संधि विग्राहक विदेश मंत्री जिसको कहा जाता था तथा राजकवि कौन था? हरिसेन था। और ये प्रयाग प्रशस्ति की इसने रचना की थी हरिसेन ने। समुद्रगुप्त का उत्तराधिकारी चंद्रगुप्त द्वितीय 375 में गद्दी पर बैठा। चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में फाहियान नामक चीनी यात्री भारत आया था। शकों को पराजित करके इसने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी तथा चांदी के सिक्के चलवाए थे।
चंद्रगुप्त द्वितीय का उत्तराधिकारी कुमारगुप्त हुआ। ये 415 से 455 ईस्वी तक था। कुमारगुप्त ने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना करवाई थी। कुमारगुप्त प्रथम का उत्तराधिकारी स्कंदगुप्त हुआ। ये 455 से सड़सठ तक रहा। स्कंदगुप्त के समय हीणों का आक्रमण हुआ था और इसने गिरनार इस सुंदर सुदर्शन झील का पुनरुद्धार करवाया था। विष्णुगुप्त गुप्त वंश का अंतिम शासक था। गुप्त साम्राज्य अनेक प्रांतों में विभाजित था। प्रांत को देश, अवनी तथा भुक्ति कहते थे। भुक्ति के शासक को उपरिक कहा जाता था। सीमांत प्रदेशों के शासक गोप्ता कहलाते हैं। भुक्ति विषय में बटे हुए थे, जिसके प्रमुख विषयपति कहलाते थे। तो भुक्ति जो थे विषय में बटे हुए थे और इसके प्रमुख को विषयपति कहा जाता था। दंडपासिक पुलिस विभाग का प्रमुख होता था। प्रशासन की सबसे छोटी इकाई जो थी ग्राम होती थी। ग्राम समूह को पेट कहा जाता था। गुप्त काल में सामान्यतः भू राजस्व की जो दर थी एक बटा छः थी। ठीक है, सिंचाई हेतु अरघट रहट जिसे घंटी यंत्र कहा जाता है, इसका प्रयोग होता था। गुप्त राजाओं ने सर्वाधिक स्वर्ण सिक्के चलाए थे जिन्हें दिनार कहा जाता था। स्वर्ण सिक्के को दिनार कहा जाता था। कायस्थ वर्ग का सर्वप्रथम उल्लेख याज्ञवल्क्य स्मृति में मिलता है। ओसनम स्मृति में कायस्थों का उल्लेख सर्वप्रथम जाति के रूप में हुआ है। गुप्त शासक वैष्णव धर्म के अनुयायी थे। इनका राज्य सिंह जो था भगवान विष्णु का वाहन गरुड़ था। देवगढ़ के दशावतार मंदिर का निर्माण गुप्त काल में हुआ था। मंदिर निर्माण की कला का प्रारंभ गुप्त काल में हुआ था। गुप्त काल में याज्ञवल्क्य, नारद, कात्यायन, बृहस्पति स्मृतियों की रचना हुई है। अजंता में गुफा संख्या 16, 17, 19 ये गुप्त काल की गुप्त काल की गुफा है। इसमें महात्मा बुद्ध के विभिन्न दृश्यों जैसे जन्म, महाभिनिष्क्रमण, महापरिनिर्वाण इन सभी का चित्रण किया गया है। अजंता की गुफाएं बौद्ध धर्म के महायान शाखा से संबंधित है। महायान शाखा से चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में महाकवि कालिदास एवं प्रसिद्ध आयुर्वेद चिकित्सक धन्वंतरी निवास करते थे। आर्यभट्ट महान गणितज्ञ थे। इन्होंने आर्यभट्टियम तथा सूर्य सिद्धांत नामक ग्रंथ की रचना किया। गुप्त काल को भारतीय इतिहास का स्वर्ण काल कहा जाता है। आर्यभट्ट ने सर्वप्रथम बताया था कि पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा करती है। अब देखेंगे वाकाटक, वाकाटक राजवंश। वाकाटक राजवंश की स्थापना 250 ईस्वी में बिंद शक्ति ने किया था। प्रवरसेन प्रथम वाकाटक वंश का एकमात्र शासक था जिसने सम्राट की उपाधि धारण की थी। प्रवरसेन प्रथम ने चार अश्वमेघ यज्ञ किए थे।
रुद्रसेन द्वितीय का विवाह चंद्रगुप्त द्वितीय की पुत्री प्रभावती गुप्त से हुआ था। प्रवरसेन द्वितीय ने सेतुबंध नामक प्राकृत काव्य ग्रंथ की रचना की थी। वर्धन वंश देखते हैं। गुप्त वंश के पतन के पश्चात दिल्ली, पंजाब, हरियाणा क्षेत्र में थानेश्वर नामक स्थान पर पुष्पभूति कह लीजिए या पुष्पभूति ने वर्धन वंश की स्थापना की थी। प्रभाकर वर्धन को इस वंश का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है। प्रभाकर वर्धन के दो पुत्र थे, राजवर्धन और हर्षवर्धन, तथा एक पुत्री राजश्री भी थी। राजश्री का विवाह मौखरी वंश के राजा ग्रहवर्मा से हुआ था। मालवा के शासक देवगुप्त ने राजश्री के पति ग्रहवर्मा की हत्या कर दी थी। किसने? मालवा के शासक देवगुप्त ने करके राजश्री को बंदी बना लिया था। राजवर्धन ने देवगुप्त की हत्या कर दी, किंतु कुछ दिनों बाद देवगुप्त के मित्र गौड़ शासक शशांक ने धोखा देकर राजवर्धन की भी हत्या कर दी। राजवर्धन की मृत्यु के पश्चात 606 ईस्वी में हर्षवर्धन राजगद्दी पर बैठा। ठीक है, हर्ष का दूसरा नाम शिलादित्य था। हर्षवर्धन ने परम महेश्वर, परम भट्टारक की उपाधि धारण किया था। हर्षवर्धन ने अपनी राजधानी थानेश्वर से कन्नौज स्थानांतरित किया। हर्ष ने कश्मीर के शासक महात्मा बुद्ध का दंत अवशेष प्राप्त किया था कश्मीर के शासक से। हर्षचरित्र ग्रंथ के रचयिता बाणभट्ट हर्षवर्धन के दरबार में था। नागानंद, प्रियदर्शिका और रत्नावली हर्षवर्धन की रचनाएं हैं। दक्षिण में साम्राज्य विस्तार के समय नर्मदा नदी के तट पर इसका युद्ध पुलकेशिन द्वितीय से हुआ था। सम्राट हर्षवर्धन प्रत्येक पांचवें वर्ष प्रयाग में महामोक्ष परिषद का आयोजन करता था। हर्षवर्धन ने 641 में अपने दूत चीन भेजे थे। चीनी यात्री वेनसंग हर्षवर्धन के काल में भारत आया था और इसने नालंदा विश्वविद्यालय में शिक्षा ग्रहण किया था। इसका मुख्य उद्देश्य बौद्ध ग्रंथों का संग्रह करना था। वेनसंग ने अपनी यात्रा पर एक ग्रंथ लिखा जिसे सी यू की कहा जाता है। हुईली ने वेनसंग की जीवनी लिखी। अब देखेंगे दक्षिण भारत का इतिहास, संगम युग। संगम का आशय तमिल कवियों, विद्वानों, आचार्यों की परिषद या गोष्ठी या सम्मेलन से है। इन्हीं सभाओं में रचित साहित्य संगम साहित्य कहलाता है। कुल तीन संगम आयोजित किए गए थे। तीनों संगम का आयोजन पांड्य शासकों के संरक्षण में हुआ था। तोलकापियम को तमिल भाषा का प्राचीनतम व्याकरण ग्रंथ माना जाता है। चेर वंश संगम साहित्य में तीन प्रमुख राज्यों चेर, चोल, पांड्य राजाओं के इतिहास की रूपरेखा दी गई है। चेर राज्य के आधुनिक केरल प्रांत में स्थित, चेर राज्य जो है आधुनिक केरल प्रांत में स्थित था। संगम युग में प्रथम चेर शासक उदीन जेरल था।
चेरों का राजकीय राज्य चिन्ह जो था ये धनुष था। चेर शासक सेनगुट्टवन ने पत्नी पूजा की प्रार्थना प्रथा आरंभ की थी। ठीक है, चोल वंश संगम साहित्य में उल्लिखित चोल शासकों में करिकाल प्रमुख था। करिकाल को जले हुए पैरों वाला कहा गया है। करिकाल को कालांतर में विजयालय ने पल्लव वंश के अवशेषों पर चोल वंश की स्थापना की और इस वंश की राजधानी तंजौर थी। विजयालय ने तंजौर तंजावुर पर अधिकार करके नरकेसरी की उपाधि धारण की। परांतक प्रथम, राजराज प्रथम, राजेंद्र प्रथम, राजेंद्र द्वितीय एवं कुलोतुंग चोल वंश के प्रमुख राजा थे। राजराज प्रथम ने श्रीलंका के उत्तरी भाग पर अधिकार करके नए प्रांत मुम्माडी चोलमंडलम की स्थापना की। मुम्माडी चोलमंडलम की स्थापना किया। इसकी राजधानी कहाँ थी? पोलनरुआ थी। ठीक है, पोलनरुआ। राजराज प्रथम ने तंजौर में बृहदेश्वर एवं या राजराजेश्वर मंदिर, जिसे जो शिव मंदिर है, इसका निर्माण करवाया। राजेंद्र प्रथम ने बंगाल के शासक महिपाल को पराजित कर गंगई कोंड चोल की उपाधि धारण किया। बंगाल विजय के उपलक्ष्य में नवीन राजधानी गंगई कोंड चोलपुरम की स्थापना की तथा उसके निकट चोल गंगम नामक तालाब बनवाया। राजेंद्र तृतीय ने चोल वंश, जो राजेंद्र तृतीय था, ये चोल वंश का अंतिम शासक था। चोल प्रशासन के उत्तराधिकारी पेरुंदनम तथा निम्न श्रेणी के, देखिए चोल प्रशासन के जो उच्च अधिकारी होते थे उसको पेरुंदनम कहा जाता था और निम्न श्रेणी के जो पदाधिकारी होते थे इसको सिरुदनम कहा जाता था। संपूर्ण चोल साम्राज्य छह प्रांतों में विभक्त था। तो ये हायरार्की दिया हुआ है। प्रांत सबसे पहले प्रांत मंडलम में, प्रांत या मंडलम में था, फिर वलनाडु में था, फिर जिला व नाडु में था, फिर कुर्रम ग्राम संघ में था और सबसे नीचे ग्राम सभा थी। इस तरह बटा हुआ था। उर्स जो थी सर्वसाधारण लोगों की सभा थी। सभा या महासभा मूलतः अग्रहार ब्राह्मण बस्तियों की सभा, ग्रामों की सभा थी। ठीक है, इसके सदस्य पेरुम कल कहलाते थे। व्यापारियों की सभा नगरम कहलाती थी। ब्राह्मणों को दी गई कर मुक्त भूमि चतुर्वेदी मंगलम कहलाती थी। दान दी गई भूमि को ब्रह्मदेय कह, कहलाता था और सोने के सिक्के जो होता था ये कासु कहलाता था। कंबन ने तमिल रामायण की रचना की थी। कंबन और टुकुटन और पुगलेदी ये जो थे तमिल साहित्य के त्रिरत्न थे। नटराज की प्रतिमा को चोल कला का सांस्कृतिक सार कहा जाता है। चोलकालीन महत्वपूर्ण बंदरगाह जो था एक कावेरी पट्टनम था। चोलों की राजकीय चिन्ह क्या थी? बाघ थी। पांड्य वंश देखें, पलसालई मुदुकुदुमी प्रथम ऐतिहासिक पांड्य शासक था। नेडुन जेलियमन भी इस वंश का प्रसिद्ध शासक हुआ। यह ब्राह्मण धर्म का अनुयायी था। पांडवों की राजधानी राजकीय चिन्ह मछली थी। पांडवों की प्रथम राजधानी कोरकाई थी, जिसे बाद में मदुरा, बाद में मदुरा स्थानांतरित कर दिया गया। अब राष्ट्रकूट वंश देखते हैं। चालुक्य शासक कीर्तिवर्मन को पराजित करके दंती दुर्ग ने राष्ट्रकूट वंश की स्थापना की थी। इसने मानख्यत मनकीर, ये जो वर्तमान में मालखेड़ सोलापुर के निकट है, इसको राजधानी बनाया था मानखेत को। एलोरा के कैलाश मंदिर, ये गुहा मंदिर है, इसका निर्माण कृष्ण प्रथम ने करवाया था। ध्रुव धारावर्ष राष्ट्रकूट का वंश का पहला शासक था जिसने कन्नौज पर अधिकार हेतु त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लिया। अमोघवर्ष जैन धर्मानुयायी था। इसे, इसने कन्नड़ भाषा में कवि राजमार्ग की रचना की। अमोघवर्ष ने आदि पुराण के लेखक जिनसेन और गणित सार संग्रह के लेखक महावीराचार्य को अपने दरबार में आश्रय दिया था। अरब निवासी अल मसूदी इंद्र तृतीय के शासनकाल में भारत आया था। राष्ट्रकूट वंश का अंतिम महान शासक कृष्ण तृतीय था। शांति पुराण के लेखक और कन्नड़ भाषा के प्रमुख कवि पोन ये कृष्ण तृतीय के दरबार में रहते थे। एलोरा एवं एलिफेंटा गुफाओं में मंदिरों का निर्माण राष्ट्रकूटों के समय में हुआ था। एलोरा में चौंतीस शैलकृत गुफाएँ हैं। इनमें से एक से बारह तक बौद्ध, तेरह से उनतीस तक हिंदू तथा तीस से चौंतीस तक जैन गुफाएँ हैं। राष्ट्रकूटों ने अपने राज्य में मुसलमान व्यापारियों को बसने तथा इस्लाम के प्रचार की स्वीकृति दी थी। अब देखेंगे चालुक्य वंश कल्याणी के, ठीक है, कल्याणी के। राष्ट्रकूटों के पतन के कारण के पश्चात तैलप द्वितीय ने नौ सौ तिहत्तर से नौ सौ संतानवे तक रहा, तो इसने कल्याणी के चालुक्य वंश की स्थापना की। सोमेश्वर प्रथम ने कल्याणी को राजधानी बनाया। कल्याणी के चालुक्य वंश का सबसे प्रतापी शासक विक्रमादित्य छह था, सिक्स था। तो विक्रमादित्य सिक्स के दरबार में विक्रमांक देवचरित के लेखक बिल्हन और मिताक्षरा के लेखक विज्ञानेश्वर निवास करते थे। इसने अपने राज्य आरोहण के समय चालुक्य विक्रम संवत का प्रवर्तन किया। कल्याणी के चालुक्य वंश का अंतिम शासक तैलप तृतीय का पुत्र सोमेश्वर फोर था। चालुक्यों का पारिवारिक चिन्ह जो था वाराह था। ऐहोल को मंदिरों का नगर कहा गया है। चालुक्य वंश अब वातापी के देखेंगे। पुलकेशिन प्रथम ने वात
वादामी तथा अथवा वतापी बीजापुर के निकट है ये। इसको अपनी राजधानी बनाकर वतापी के चालुक्य वंश की स्थापना की थी पुलकेशिन प्रथम ने। इस वंश का सबसे प्रतापी शासक पुलकेशिन द्वितीय था। ऐहोल अभिलेख से पता चलता है कि पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को नर्मदा नदी के तट पर पराजित किया था। पल्लव शासक नरसिंह वर्मन प्रथम ने पुलकेशिन द्वितीय को परास्त कर वातापी कोंड की उपाधि धारण की थी। ऐहोल प्रशस्ति की भाषा संस्कृत एवं लिपि जो थी ब्राह्मणी थी। इसके रचनाकार कौन थे? रवि कृति हैं। इस वंश का अंतिम शासक देखें तो कीर्तिवर्मन द्वितीय थे और इसके सामंत दंती दुर्ग ने पराजित कर राष्ट्रकूट वंश की ये राष्ट्र राष्ट्रकूट वंश की स्थापना किया था। दंती दुर्ग ने इनको पराजित करके राष्ट्रकूट वंश की स्थापना किया था। अब चालुक्य वंश वेंगी के वेंगी के चालुक्य वंश का संस्थापक विष्णुवर्धन था। इसने वेंगी आंध्र प्रदेश को अपनी राजधानी बनाया था। इस वंश का सबसे प्रतापी शासक विजयादित्य थर्ड था। पल्लव वंश देखेंगे, सिंह विष्णु ने कांची को अपनी राजधानी बनाकर पल्लव वंश की स्थापना की थी। सिंह विष्णु वैष्णव धर्म का अनुयायी था। सिंह विष्णु के दरबार में किराता अर्जुनियम के लेखक और संस्कृत के महाकवि भारवी निवास करते थे। पल्लव वंश के प्रमुख शासक देखें तो क्रमशः महेंद्र वर्मन प्रथम, नरसिंह वर्मन प्रथम, महेंद्र वर्मन द्वितीय, परमेश्वर वर्मन प्रथम, नरसिंह वर्मन द्वितीय और नंदी वर्मन द्वितीय था। ठीक है, महेंद्र वर्मन प्रथम ने मत विलास प्रहसन की रचना की थी। नंदी वर्मन द्वितीय ने कांची के मुक्तेश्वर और वैकुंठ पेरुमल मंदिर का निर्माण करवाया था। अरब आक्रमण के समय पल्लव शासक का ना, का शासक पल्लव वंश का शासक कौन था? नरसिंह वर्मन द्वितीय था अरब आक्रमण के समय। नरसिंह वर्मन प्रथम ने पहाड़ों को काटकर मंडप और एकात्मक मंदिरों का निर्माण करवाया था, जिसे रथ मंदिर कहा जाता है। इस शैली के सभी मंदिर को मामल्लपुरम में महाबलीपुरम में विद्यमान है। इस शैली को मामल्ल शैली भी कहा जाता है। इस शैली के प्रमुख रथ मंदिर इस प्रकार हैं: द्रौपदी रथ, अर्जुन रथ, भीम रथ, नकुल सहदेव या धर्मराज रथ, गणेश रथ, पिंडारी रथ, वलयकुट्टय रथ, ये सभी हैं। इनमें धर्मराज रथ जो है सबसे बड़ा और द्रौपदी रथ सबसे छोटा है। नरसिंह वर्मन द्वितीय ने कांची के कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया था। दस कुमार चरित के लेखक दंडी नरसिंह वर्मन द्वितीय के दरबार में रहते थे। प्रसिद्ध वैष्णव संत तिरुमंगई नंदी वर्मन द्वितीय के समकालीन थे।
अपराजित वर्मन पल्लव वंश का अंतिम शासक था। यादव वंश, अब यादव वंश देखते हैं। चालुक्य नरेश सोमेश्वर फोर के सामंत भिल्लम ने स्वतंत्र यादव वंश की स्थापना की थी। यादव वंश की राजधानी देवगिरी थी। इस वंश का सबसे प्रतापी राजा सिंघन था। इस वंश का अंतिम राजा रामचंद्र था, जिसने अलाउद्दीन के सेनापति मलुक काफिर के सामने आत्मसमर्पण किया था। अब देखेंगे होयसल, होयसल वंश। चालुक्य नरेश सोमेश्वर द्वितीय तृतीय है। इसका सामंत विष्णुवर्धन ने अपने को स्वतंत्र घोषित कर होयसल वंश की स्थापना की थी। होयसल वंश की राजधानी द्वार समुद्रम, जो आधुनिक हलेबीड है, वहाँ था। वेल्लूर में चेन्ना केशव मंदिर का निर्माण विष्णुवर्धन ने कराया था। होयसल वंश का अंतिम शासक देखे तो बल्लाल तृतीय था। इसने अलाउद्दीन से पराजित होने के बाद वार्षिक कर देना स्वीकार किया था। कंदम वंश, पल्लव वंश के सामंत मयूर शर्मन ने स्वयं को स्वतंत्र घोषित कर कंदम वंश की स्थापना की। मयूर, क्या नाम है? मयूर शर्मन ने। कंदम वंश की राजधानी वनवासी या वैजयंती थी। मयूर शर्मन को 18 अश्वघोष अश्वमेघ यज्ञ को अनुसंधान करने वाला कहा जाता है। अब देखेंगे पूर्व मध्यकाल। पूर्व मध्यकाल गुर्जर प्रतिहार वंश। गुर्जर प्रतिहार वंश का संस्थापक नागभट प्रथम था। वत्स राज्य को गुर्जर प्रतिहार साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। मिहिर भोज प्रथम इस वंश का सर्वाधिक महत्वपूर्ण शासक था। मिहिर भोज प्रथम ने आदिवराह एवं प्रभात जैसी उपाधियां धारण की थी। महेंद्रपाल प्रथम की राजसभा में प्रसिद्ध विद्वान राजशेखर निवास करते थे। राजशेखर ने कर्पूर मंजरी, काव्य मीमांसा, विद्वत्साल भंजिका, बाल रामायण, भुवन कोश तथा हर विलास जैसे प्रसिद्ध ग्रंथों की रचना किया था। गहड़वाल वंश। गहड़वाल वंश की स्थापना चंद्रदेव ने किया था। गोविंद चंद्र इस वंश का सर्वाधिक योग्य एवं शक्तिशाली शासक था। गोविंद चंद्र के मंत्री लक्ष्मीधर ने कृत्य कल्पतरु नामक ग्रंथ लिखा था। कृत्य कल्पतरु। चंदावर के युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे में जो हुआ था, ये मोहम्मद गोरी ने इस वंश के शासक जयचंद को पराजित किया था। अब देखेंगे चाहमान राजवंश। चाहमान वंश का संस्थापक वासुदेव था। अजय राज प्रथम ने अजमेर नगर की स्थापना की थी। विग्रह राज फोर्थ जो था, ये चौहान वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक था। हरिकेली नामक नाटक की रचना विग्रह राज फोर ने किया था। हरिकेली। ललित विग्रह राज नामक ग्रंथ सोमदेव ने लिखा था। पृथ्वीराज चौहान को पृथ्वीराज तृतीय भी कहा जाता है। प्रसिद्ध कवि चंद्र चंदबरदाई पृथ्वीराज चौहान की राजसभा में निवास करते थे। पृथ्वीराज रासो नामक महाकाव्य की रचना चंद बरदाई ने किया था। तराइन के प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ था। इसमें पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गोरी को पराजित किया था। तराइन के द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बानवे में हुआ था और मोहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज चौहान को पराजित किया था। मालवा का परमार राजवंश, परमार वंश की स्थापना दसवीं शताब्दी ईस्वी में उपेंद्र अथवा कृष्णराज नामक व्यक्ति ने किया था। धारा नगरी परमार वंश की राजधानी थी। परमार वंश की स्वतंत्रता का संस्थापक हर्ष अथवा सियक द्वितीय था। भोज परमार वंश का सर्वाधिक महत्वपूर्ण शासक था। भोज ने राजधानी धारा में सरस्वती मंदिर का निर्माण करवाया था। भोज ने सरस्वती कंठाभरण, श्रृंगार प्रकाश, प्राकृत व्याकरण, कूर्म शतक, युक्ति कल्पतरु तथा समरांगन सूत्रधार आदि ग्रंथों की रचना की थी। भोपाल में स्थित भोजसर नामक झील का निर्माण भोज ने करवाया था। चित्तौड़ में स्थित त्रिभुवन नारायण मंदिर का निर्माण भोज ने करवाया था। चंदेल राजवंश, बुंदेलखंड का प्राचीन नाम जेजाक भुक्ति था बुंदेलखंड का। चंदेल वंश की स्थापना लगभग 831 ईस्वी में ननुक ने किया था। राजा धंग ने चंदेलों की राजधानी कालिंजर से खजुराहो स्थानांतरित किया था। विद्याधर ही एकमात्र भारतीय नरेश था जिसने महमूद गजनवी की महत्वाकांक्षाओं का सफलतापूर्वक प्रतिरोध किया था। खजुराहो के मंदिर का निर्माण चंदेल शासकों ने करवाया था। कंदरिया महादेव मंदिर खजुराहो के मंदिरों में सर्वाधिक प्रसिद्ध है। खजुराहो के अन्य मंदिरों में जगदम्बिका मंदिर, चित्रगुप्त मंदिर और विश्वनाथ मंदिर, पार्श्वनाथ मंदिर ये सभी उल्लेखित हैं। ठीक है। और त्रिपुरी का कलचुरी चेदी वंश, तो त्रिपुरी के कलचुरी चेदी वंश का संस्थापक कोकल प्रथम था। कलचुरी चेदी वंश की राजधानी त्रिपुरी थी। भेड़ाघाट जो जबलपुर का है, ये भेड़ाघाट का प्रसिद्ध चौसठ योगिनी मंदिर का निर्माण युवराज देव प्रथम के कार्यकाल में हुआ था। राजपूत राजाओं में गांगदेव ने ही स्वर्ण सिक्के प्रचलित करवाए थे। गुजरात का चालुक्य अथवा सोलंकी वंश, गुजरात के चालुक्य वंश की स्थापना मूल राज प्रथम ने किया था। इस वंश के शासकों की राजधानी अनिलवाड़ थी। भीम प्रथम के शासनकाल में महमूद गजनवी ने सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया था। भीम प्रथम के मंत्री विमल शाह ने आबू पर्वत पर दिलवाड़ा का प्रसिद्ध जैन मंदिर बनवाया था। हेमचंद्र सूरी ने कुमारपाल चरित की रचना की थी। 1178 में मोहम्मद गोरी को
भीम द्वितीय ने पराजित किया था। गुजरात के चालुक्य वंश के शासक जैन धर्म के पोषक तथा अनुयायी थे। अब कश्मीर का राज्य देख लीजिए। कश्मीर के हिंदू राज्य का इतिहास कलहन की राजतरंगिणी से ज्ञात होता है। कश्मीर पर क्रमशः कारकोट वंश, उत्पल वंश, लोहार वंश ने शासन किया था। सातवीं शताब्दी में दुर्लभ वर्धन नामक व्यक्ति ने कश्मीर में कारकोट वंश की स्थापना की थी। कारकोट वंश के शासकों में ललितादित्य मुक्तापीड सर्वाधिक शक्तिशाली था। कश्मीर में सूर्य के प्रसिद्ध मार्तंड मंदिर का निर्माण ललितादित्य मुक्तापीड ने करवाया था। उत्पल वंश की रानी दिद्दा एक अत्यंत महत्वाकांक्षी शासिका थी। वह लोहार वंश की राजकुमारी थी। इनका विवाह उत्पल वंश के शासक क्षेमगुप्त के साथ हुआ था। लोहार वंश का संस्थापक संग्राम राज्य था। कलहन लोहार वंश के शासक हर्ष का आश्रित कवि था। अब बंगाल का पाल राजवंश देख लेते हैं। बंगाल के पाल वंश के संस्थापक गोपाल था। गोपाल ने नालंदा में एक विहार का निर्माण करवाया था। धर्मपाल ने विक्रमशिला तथा सोमपुरी विहारों की स्थापना की थी। धर्मपाल की राजसभा में प्रसिद्ध बौद्ध लेखक हरिभद्र निवास करते थे। ग्यारहवीं सदी के गुजराती कवि सोडल ने धर्मपाल को उत्तरापथ स्वामी की उपाधि दिया है। जावा के शैलेंद्र वंशी शासक बालपुत्र देव के अनुरोध पर देवपाल ने उसे नालंदा में एक बौद्ध विहार बनाने के लिए पांच गांव दान में दिया था। पाल वंश के शासक बौद्ध धर्म के अनुयायी थे और विक्रमशिला विहार और नालंदा विश्वविद्यालय को मुस्लिम आक्रमणकारी बख्तियार खिलजी ने ध्वस्त कर दिया था। रामचरित नामक ऐतिहासिक काव्य ग्रंथ की रचना संध्याकर नंदी ने किया था। अब देखते हैं सेन राजवंश। सेन वंश का संस्थापक प्रथम महत्वपूर्ण शासक विजय सेन हुआ। बल्लाल सेन ने दान सागर तथा अद्भुत सागर नामक ग्रंथों की रचना की थी। गीत गोविंद के लेखक जयदेव, पवन दूत के लेखक धोई, ब्राह्मण सर्वस्व के लेखक हलायुध, लक्ष्मण सेन की राजभाषा में निवास सॉरी राज्यसभा में निवास करते। ये सभी लक्ष्मण सेन की राज्यसभा में निवास करते थे। सेन वंश की राजधानी कहाँ थी? नदिया थी। कामरूप का वर्मन वंश, कामरूप के वर्मन वंश की स्थापना पुष्य वर्मन ने किया था और वर्मन वंश की जो राजधानी थी प्राग ज्योतिष थी। भास्कर वर्मन हर्ष का समकालीन था। तो इस तरह आपका प्राचीन भारत कंप्लीट हो गया। अब हम लोग मध्यकालीन भारत देखेंगे।
घटना चक्र से।
मध्यकालीन भारत का इतिहास देखते हैं। सबसे पहले अरबों का आक्रमण। मुहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में 712 में अरबों ने सिंध पर सफल आक्रमण किया था। अरब आक्रमण के समय सिंध पर हिंदू राजा दाहिर का शासन था। इस युद्ध में दाहिर की पराजय हुई थी। सिंध विजय के पश्चात मुहम्मद बिन कासिम ने सर्वप्रथम धार्मिक कर जजिया लगाया था। अरब आक्रमण के विषय में महत्वपूर्ण सूचना चचनामा तथा याहिया अल बलधूरी कृत किताब फुतूह अल बलदान से मिलती है। अरबों के इस प्रथम आक्रमण का मुख्य उद्देश्य क्या था? धन संपदा लूटना और इस्लाम धर्म का प्रचार करना था। महमूद गजनवी, ये नौ सौ अंठानवे से एक हज़ार तीस ईस्वी तक, तो नौ सौ बासठ में अल्पतगीन नामक एक व्यक्ति ने गजनी में स्वतंत्र तुर्क राज्य की स्थापना किया और 977 में अल्पतगीन का दास और दामाद सुबुक्तगीन गद्दी पर अधिकार कर लिया। सुबुक्तगीन की मृत्यु के बाद उसका पुत्र महमूद गजनवी 27 वर्ष की अवस्था में नौ सौ अंठानवे में शासक बनता है। बगदाद के खलीफा ने महमूद गजनवी को यामीन उद्दौला साम्राज्य की दक्षिणी भुजा एवं अमीन उल मिल्ला धर्म संरक्षण की उपाधि प्रदान किया था। महमूद गजनवी ने 1001 ईस्वी में हिंदू शाही राजा जयपाल के विरुद्ध आक्रमण किया था, जिसमें जयपाल की पराजय हुई थी। महमूद गजनवी के भारत पर आक्रमण का मुख्य उद्देश्य धन लोलुपता थी। भारतीय इतिहास में महमूद गजनवी को लुटेरा एवं बुत शिकन, मूर्ति भंजक कहा जाता है। इसका सबसे उल्लेखनीय आक्रमण गुजरात के सोमनाथ मंदिर का आक्रमण था। उस समय वहां का शासक भीम प्रथम था। महमूद गजनवी के दरबार में अलबरूनी, फिरदौसी, उतबी तथा बैहाकी जैसे विद्वान रहा करते थे। अलबरूनी को अबू रेहान भी कहा जाता है। इसका जन्म 973 में ख्वारिज्म में, वर्तमान खीवा में हुआ था। अलबरूनी महमूद गजनवी के आक्रमण के समय भारत आया था। उसकी पुस्तक किताब उल हिंद तत्कालीन इतिहास जानने का महत्वपूर्ण स्रोत है। मुहम्मद गोरी 1175 से 1206, तो मुहम्मद गोरी गजनी के अधीन गोर प्रांत का शासक था। वह संसबनी वंश का से संबंधित था। मुहम्मद गोरी का प्रथम आक्रमण 1175 में मुल्तान पर हुआ था। उस समय मुल्तान पर करमाथी जाति के मुसलमान का शासन था। 1178 में गोरी ने गुजरात पर आक्रमण किया, किंतु मूलराज द्वितीय ने अपनी योग्य एवं साहसी विधवा माँ नायिका देवी के नेतृत्व में आबू पहाड़ के निकट गोरी को परास्त किया था। मोहम्मद गोरी के सिक्कों पर एक ओर कलमा तथा दूसरी ओर लक्ष्मी की आकृति अंकित थी। सल्तनत काल अब देखते हैं 1206 से 1526 ईस्वी। गुलाम वंश सबसे पहले 1206 में गोरी की मृत्यु के बाद कुतुबुद्दीन ऐबक ने गुलाम या ममलुक वंश की स्थापना की थी। कुतुबुद्दीन ऐबक कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी लाहौर थी। कुतुबुद्दीन ऐबक को भारत में तुर्की राज्य का संस्थापक भी माना जाता है। सिंहासन पर बैठने पर उसने सुल्तान की उपाधि धारण नहीं की थी। कुतुबुद्दीन ऐबक को लाख बख्श लाखों में देने वाला एवं कुरान खा कहा गया है। ऐबक ने दिल्ली में कुव्वत उल इस्लाम और अजमेर में अढ़ाई दिन का झोपड़ा नामक मस्जिदों का निर्माण कराया था। कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब मीनार की नींव रखी, जिसे इल्तुतमिश ने पूरा करवाया था। कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु चौगान के खेल में घोड़े से गिरने पर 1210 ईस्वी में हो गई थी। उसे लाहौर में दफनाया गया। कुतुबुद्दीन ऐबक का उत्तराधिकारी आराम शाह हुआ, जिसने केवल आठ महीने शासन किया। इल्तुतमिश 1211 से 36। इल्तुतमिश ने 1211 ईस्वी में आराम शाह की हत्या कर सल्तनत की गद्दी प्राप्त कर ली। कुतुबुद्दीन का गुलाम और दामाद इल्तुतमिश इल्बारी तुर्क था। कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु के समय इल्तुतमिश बदायूं का सूबेदार था। इल्तुतमिश को दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। इल्तुतमिश ने दिल्ली को सल्तनत की राजधानी के रूप में स्थापित किया। मोहम्मद गोरी ने 1206 में खोखरों के विद्रोह के समय इल्तुतमिश की असाधारण योग्यता के कारण उसे दांत दासता से मुक्त कर दिया था। बारह सौ उनतीस में इल्तुतमिश को बगदाद के खलीफा ने सुल्तान ए आजम की उपाधि प्रदान करी थी। उसके शासन को वैधानिक स्वीकृति प्रदान की थी इल्तुतमिश के शासन को, ठीक है। इल्तुतमिश ने अपने लिए वफादार गुलाम अमीरों की टुकड़ी रखी, जिसे उसने तुर्कान ए चहलगामी या चालीसा कहा जाता था। इल्तुतमिश ने सल्तनत काल में दो महत्वपूर्ण सिक्के, चांदी का टंका जो 175 ग्रेन का था और तांबे का जीतल आरंभ किया था। सिक्कों पर टकसाल का नाम लिखवाने की परंपरा भी शुरू की थी। इल्तुतमिश के शासनकाल में मंगोल नेता चंगेज खान ख्वारिज्म के मंगबर्नी का पीछा करते हुए भारत के उत्तरी पश्चिमी सीमा पर आया था।
इल्तुतमिश को भारत में इक्ता प्रथा की शुरुआत का श्रेय दिया जाता है। इल्तुतमिश की मृत्यु हो जाती है कब? 1236 में। इल्तुतमिश की मृत्यु के बाद तुर्की अमीरों ने उसके पुत्र रुकनुद्दीन फिरोज शाह को गद्दी पर बैठाया। रुकनुद्दीन को जन समूह द्वारा अपदस्थ कर रजिया को सुल्तान बनाया गया। रजिया के मामले में पहली बार दिल्ली की जनता ने उत्तराधिकारी के प्रश्न पर स्वयं निर्णय लिया था। रजिया सुल्तान 1236 से 40। रजिया मध्यकालीन भारत की प्रथम महिला शासिका थी। रजिया पर्दा प्रथा त्याग कर पुरुषों के समान वस्त्र, कुब, कोट और कुल्ला टोपी धारण कर शासन का कार्य स्वयं संभालती थी। मिनहाज ए सिराज के अनुसार रजिया ने तीन वर्ष छः माह छः दिन शासन किया था। तबकात ए नासरी का ये लेखक हैं मिनहाज ए सिराज। रजिया के विरुद्ध तब्र हिंद भटिंडा का इक्तेदार अल्तुनिया ने विद्रोह किया था। रजिया ने अल्तुनिया से विवाह कर तुर्की सरदारों के विद्रोह को दबाने का प्रयास किया, किंतु वह असफल रही। रजिया की हत्या 1240 में डाकुओं द्वारा कैथल के पास कर दी गई। रजिया की मृत्यु के बाद बहराम शाह बारह में गद्दी में बैठा और इसकी भी हत्या 1242 में कर दी गई। बहराम शाह की हत्या के बाद दिल्ली का सुल्तान अलाउद्दीन मसूद शाह बना। 1246 में बलबन द्वारा किए गए षड्यंत्र द्वारा अलाउद्दीन मसूद शाह को अपदस्थ कर नासिरुद्दीन महमूद को सुल्तान बना दिया गया। मिनहाज ए सिराज की पुस्तक तबकात ए नासरी इसी को समर्पित है। बारह में बलबन ने अपनी पुत्री का विवाह सुल्तान नासिरुद्दीन से कर दिया। नासिरुद्दीन ने बलबन को उलूग खान की उपाधि दी और नायब ए मामलिकात का पद दिया। अब गयासुद्दीन बलबन बारह से बारह सौ सतासी। बलबन बारह में गयासुद्दीन बलबन के नाम से दिल्ली की गद्दी पर बैठा और यह मंगोलों से दिल्ली की सुरक्षा करने में सफल रहा। बलबन ने सुल्तान की इस प्रतिष्ठा के लिए रक्त और लौह की नीति अपनाई थी। बलबन ने राजा को धरती पर ईश्वर का प्रतिनिधि नियामत एक खुदाई माना है। बलबन का मानना था कि सुल्तान जिल्ले अल्लाह या जिल्ले इलाही अर्थात ईश्वर का प्रतिबिंब है। बलबन ने दीवाने अर्ज नामक सैन्य विभाग की स्थापना की थी। बलबन ने सिजदा और पाबोस प्रथा की शुरुआत की, जो मूलतः ईरानी परंपराओं से ग्रहण की गई थी। बलबन ने अपने दरबार में प्रतिवर्ष ईरानी त्यौहार नौरोज मनाने की प्रथा शुरू किया था। अमीर खुसरो को भारत का तोता अथवा तूतिए हिंद तथा अमीर हसन ए देहलवी को भारत का सादी कहा जाता है।
बलबन की मृत्यु के बाद उसका पौत्र कैकुबाद उसका उत्तराधिकारी बनता है। उसके बाद अल्पकाल के लिए क्यूमर्स शासक बनता है। जलालुद्दीन ने क्यूमर्स की हत्या करके राजगद्दी पर अधिकार कर लेता है। अब खिलजी वंश 1290 से 1320। गुलाम वंश के पतन के बाद 1290 में जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने खिलजी वंश की स्थापना की। जलालुद्दीन खिलजी के काल में दिल्ली के संत सिद्दी मौला को हाथी के पैरों के नीचे कुचलवा दिया गया था। जलालुद्दीन खिलजी की हत्या उसके भतीजे और दामाद अलाउद्दीन खिलजी ने कर दिया और बारह सौ छियानवे में उसने धोखे से कड़ा मणिकपुर में इसकी हत्या कर दी थी। अलाउद्दीन खिलजी, अब देखेंगे अलाउद्दीन खिलजी बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह ईस्वी तक। अलाउद्दीन खिलजी ने अपने सिक्कों पर स्वयं का नाम द्वितीय सिकंदर, सिकंदर एसानी के रूप में उत्कीर्ण करवाया था। अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली सल्तनत का पहला शासक था जिसने योग्यता के आधार पर पदों का वितरण किया था। अलाउद्दीन ने रामचंद्र देव को राय रायन की उपाधि दी थी। गुप्तचर विभाग का मुख्य अधिकारी बरीद ए मुमालिक था। उसके अंतर्गत अनेक बरीद होते थे जो संदेशवाहक या हरकारा होते थे। अलाउद्दीन ने राजस्व व्यवस्था से भ्रष्टाचार और लूट को खत्म करने के लिए एक नए विभाग दीवाने मुस्तखराज की स्थापना की। अलाउद्दीन ने सीरी का किला, हजार खंबा महल, हौज ए खास, जमात खाना मस्जिद और अलाई दरवाजा का निर्माण करवाया था। अलाउद्दीन ने केंद्र पर एक बड़ी और अस्थायी सेना रखी जिसे नगद वेतन देता था। अलाउद्दीन ने सैनिकों की हुलिया लिखने और घोड़ों को दागने की प्रथा प्रारंभ किया था। अलाउद्दीन पहला शासक था जिसने भूमि की पैमाइश कराकर लगान वसूली करना आरंभ किया था। अलाउद्दीन खिलजी ने उपज का 50% भाग भूमि कर खराज के रूप में लिया। अलाउद्दीन ने लूट के धन खम्स में सुल्तान का हिस्सा एक बटा पाँच के स्थान पर चार बटा पाँच भाग कर लिया था। ठीक है, अलाउद्दीन जो था, जो खम्स होते थे लूट के धन पे सुल्तान का हिस्सा जो पहले के सुल्तान एक बटा पाँच लेते थे, लेकिन इसने चार बटा पाँच लिया। इब्न बतूता ने रेहला, इसामी ने फतुहात ए सलातीन और अमीर खुसरो ने खजाइन उल फुतूह की रचना की। अमीर खुसरो अलाउद्दीन खिलजी का दरबारी कवि था। अब देख लेते हैं सल्तनत कालीन प्रमुख कर, कर और उसके प्रकार। तो जजिया कर, जजिया कर जो था गैर मुस्लिमों से लिया जाने वाला कर था। जगात कर जो था ये मुस्लिमों से लिया जाने वाला धार्मिक कर था। खुम्स युद्ध में लूट से प्राप्त धन को कहते थे। खराज जो कर था ये गैर मुस्लिम कृषकों से लिया जाता था।
और अलाउद्दीन खिलजी का पुत्र मुबारक खिलजी 1316 में दिल्ली के सिंहासन पर बैठा। कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी ने स्वयं को खलीफा घोषित किया। अल इमाम, उल इमाम, खिलाफत उल्लाह आदि की उपाधियां इसने धारण की। कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी के बाद नासिरुद्दीन खुसरो शाह शासक बना। ये अब आगे तुगलक वंश 1320 से 1412 ईस्वी, तो गयासुद्दीन तुगलक 1320 से 25 के बीच रहा या गाजी मलिक तुगलक वंश का प्रथम शासक था। इसने तुगलकाबाद नामक नगर की स्थापना किया था, निर्माण करवाया था इसने। सुल्तान गयासुद्दीन तथा निजामुद्दीन औलिया के बीच संबंध जो था कटुतापूर्ण हो गए थे। औलिया ने कहा था हनूज दिल्ली दुरुस्त, तो ये हुजूर दिल्ली अभी दूर है, इसने कहा था। इसने सिंचाई के लिए नहरों का निर्माण करवाया था। इसके बाद मुहम्मद बिन तुगलक आता है 1325 से तेरह सौ इक्यावन। गयासुद्दीन की मृत्यु के बाद जौना खान या मुहम्मद बिन तुगलक 1325 से तेरह सौ इक्यावन तक रहा। ये सुल्तान बना कौन? मुहम्मद बिन तुगलक। मुहम्मद तुगलक ने चांदी के सिक्कों के स्थान पर तांबे का सिक्का प्रतीक मुद्रा के रूप में प्रचलित किया। दीवान ए अमीर कोही नामक विभाग जो कृषि संबंधित था मुहम्मद बिन तुगलक द्वारा स्थापित किया गया था। मोरक्को यात्री इब्न बतूता सुल्तान मुहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में 1333 ईस्वी में दिल्ली आया था। इब्न बतूता ने अपनी यात्रा वृतांत अरबी भाषा में किताब उल रेहला नामक ग्रंथ में लिखा था। जैन धर्माचार्य जिन प्रभु सूरी जैसे अनेक विद्वान संतों को इसने संरक्षण दिया था। ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक हिंदुओं का त्यौहार होली में सम्मिलित होता था। मोहम्मद बिन तुगलक की प्रमुख योजनाएं थी दोआब कर में वृद्धि, राजधानी परिवर्तन, दिल्ली से दौलता सॉरी दिल्ली से देवगिरी या दौलताबाद कह लीजिए, और सांकेतिक मुद्रा का चलन, खुरासान तथा कराची अभियान, ये सभी इसकी योजनाएं थी। मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में हरिहर और बुक्का नामक दो भाइयों ने दक्षिण में 1336 में स्वतंत्र राज्य विजयनगर की स्थापना की। सुल्तान के निधन पर बदायूं ने लिखा लिखा था, सुल्तान को उसकी प्रजा से और प्रजा को अपने सुल्तान से मुक्ति मिल गई। तेरह सौ इक्यावन में मोहम्मद तुगलक मृत्यु के बाद उसका चचेरा भाई फिरोज शाह तुगलक सुल्तान बनता है। तेरह सौ इक्यावन से तेरह
तक यह रहा। फिरोज शाह तुगलक फिरोज शाह तुगलक ने हिसार, फतेहाबाद, फिरोजपुर, फिरोजाबाद, जौनपुर, जौना खान के स्मृति में बनाया था। ये सभी नगर इसने बसाए थे और अनेक नहरें भी बनवाई थी। उसने ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाया। सर्वप्रथम लोक निर्माण विभाग की स्थापना की। फिरोज शाह तुगलक को ही जाता है इसका श्रेय, लोक निर्माण विभाग का, ठीक है। हब ए सर्व अर्थात सिंचाई कर लगाने वाला फिरोज शाह तुगलक दिल्ली का प्रथम सुल्तान था। इसने दासों की देखभाल के लिए एक पृथक विभाग दीवान ए बंदेगान का गठन किया। फिरोज शाह तुगलक के द्वारा स्थापित दार उल सफा एक खैराती अस्पताल था। फिरोज तुगलक ने अपनी आत्मकथा फुतुहात ए फिरोज शाही की रचना की। इसने जियाउद्दीन बर्नी एवं शम्स ए सिराज अफीफ को संरक्षण प्रदान किया था। इसने अद्धा एवं बीख नामक सिक्के जारी किए थे जो तांबे और कांसे से निर्मित थे, ठीक है, कांसे से, तांबा और कांसा से। फिरोज तुगलक ने ज्वालामुखी मंदिर को नष्ट कर उसके पुस्तकालय से तेरह सौ ग्रंथों में से कुछ को फारसी में विद्वान अजीजुद्दीन खालिद द्वारा दलायते फिरोज शाही नाम से अनुवाद करवाया था। नासिरुद्दीन महमूद तुगलक वंश का अंतिम शासक था। नासिरुद्दीन महमूद के शासनकाल में तैमूर ने भारत पर आक्रमण किया था तेरह सौ अंठानवे में। अब सैयद वंश आ जाता है चौदह सौ चौदह से चौदह सौ इक्यावन। सैयद वंश का संस्थापक खिज्र खान ने मंगोल आक्रमणकारी तैमूर को सहयोग प्रदान किया था। खिज्र खान को तैमूर ने पश्चिमोत्तर सीमा प्रांत लाहौर, मुल्तान, दीपालपुर का गवर्नर बनाया था। खिज्र खान ने सुल्तान की उपाधि धारण नहीं की थी, वह रैयत आला की उपाधि से ही संतुष्ट था। खिज्र खान के उपरांत मुबारक शाह शासक बनता है। इसने तारीख मुबारक शाही के लेखक याहिया बिन अहमद सरहिंदी को संरक्षण प्रदान किया था। सैयद वंश के बाद लोदी वंश आता है चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ छब्बीस। तो सबसे पहले बहलोल लोदी आएगा। इसने लोदी वंश की स्थापना चौदह सौ इक्यावन में किया था और इसने जौनपुर राज्य को दिल्ली सल्तनत में मिलाया था, बहलोल लोदी। और इसका उत्तराधिकारी कौन था? सिकंदर लोदी था। सिकंदर लोदी के बारे में देखते हैं, यह लोदी वंश का सर्वश्रेष्ठ शासक था। इसने नाप के लिए पैमाना गज ए सिकंदरी प्रारंभ किया था। सिकंदर लोदी के आदेश से एक आयुर्वेदिक ग्रंथ का फारसी में अनुवाद किया गया, जिसका नाम था फरहंगे सिकंदरी रखा गया था। सिकंदर लोदी के समय गायन विद्या का एक श्रेष्ठ ग्रंथ लज्जत ए सिकंदर शाही की रचना हुई थी। सिकंदर लोदी
गुलरुखी उपनाम से कविताएं लिखता था। नोट देख लीजिए, सिकंदर लोदी ने 1504 में राजस्थान के शासकों पर अपने अधिकार को सुरक्षित रखने के लिए आगरा नामक नगर बसाया था। ठीक है, अब देखिए आगे देख लीजिए, मोठ मस्जिद का निर्माण भी सिकंदर लोदी के शासनकाल में हुआ था और यह मस्जिद जो था लोदी स्थापत्य कला का सुंदर उदाहरण है। इब्राहिम लोदी को राणा सांगा ने 1518 ईस्वी में खतौली के युद्ध में पराजित किया था। अप्रैल 1526 में पानीपत के मैदान में बाबर से उसका युद्ध हुआ, जिसमें इब्राहिम लोदी पराजित हुआ। लोदियों के पतन के साथ ही दिल्ली सल्तनत का भी अंत हो गया। अब दिल्ली सल्तनत की शासन व्यवस्था देख लीजिए। सुल्तान की पदवी का प्रारंभ तुर्की शासकों द्वारा किया गया। महमूद गजनबी सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला पहला शासक था। केंद्रीय शासन का प्रधान सुल्तान था। सल्तनत काल में मंत्री परिषद को मजलिस ए खलवत कहा जाता था। ठीक है, दिल्ली सल्तनत के प्रमुख प्रशासनिक विभाग देख लेते हैं और उसके संस्थापक। तो दीवाने अर्ज ये क्या था? सैन्य विभाग था, बलबन के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। दीवान रियासत ये बाजार नियंत्रण विभाग था, अलाउद्दीन के द्वारा, अलाउद्दीन खिलजी इसका संस्थापक था। दीवाने वकूफ यह व्यय विभाग से संबंधित विभाग था, ये जलालुद्दीन खिलजी ने स्थापित किया था। दीवाने मुस्तखराज वित्त विभाग से संबंधित था, अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। दीवान को ही कृषि विभाग से संबंधित था, मोहम्मद बिन तुगलक संस्थापक था। दीवाने बंदगान दासों की देखभाल से संबंधित था, फिरोज शाह तुगलक संस्थापक था। दारुल सफा एक खैराती अस्पताल था, फिरोज शाह तुगलक इसका संस्थापक था। दीवान इस्तिहाक पेंशन विभाग था, ये फिरोज शाह तुगलक इसका संस्थापक था। दीवान रसातल विदेश विभाग होता था। बरीद ए मुमालिक गुप्तचर विभाग के प्रधान अधिकारी थे। सल्तनत कालीन प्रमुख पुस्तकें और लेखक देख लेते हैं। किताब उल हिंद अथवा तहकीक ए हिंद, ये इसके लेखक अलबरूनी है। शाहनामा का फिरदौसी है। तबकात ए नासरी का मिन्हाज ए सिराज है। तारीख फिरोज शाही इसका जियाउद्दीन बर्नी है। रेहला का इब्न बतूता है। किताब उल यामनी इसका कौन है? उतबी है। ठीक है, खजाइन उल पुत तुगलकनामा ये अमीर खुसरो के द्वारा लिखा गया था। श्री कृष्ण विजय ये मालाधर बसु के द्वारा लिखा गया था। अब हम लोग विजयनगर साम्राज्य के बारे में देखेंगे।
विजयनगर साम्राज्य की जो स्थापना है ये हरिहर तथा बुक्का नामक दो भाइयों ने किया था 1336 में। उनके पिता संगम के नाम पर उनका नाम, इनका नाम जो था संगम वंश कहलाया। कृष्णदेव राय जो थे तुलु वंश के शासक थे और कृष्णदेव राय के शासनकाल को तेलुगु साहित्य का स्वर्ण युग कहा जाता है। कृष्णदेव राय ने आंध्र भोज, अभिनव भोज, आंध्र पितामह, यवन राज स्थापनाचार्य आदि की उपाधि धारण की थी। तो किस कृष्णदेव जो राय हैं इनको आंध्र भोज, अभिनव भोज, आंध्र पितामह, यवन राज स्थापनाचार्य की उपाधि इनको दी गई थी। ठीक है, कृष्णदेव राय जो थे संस्कृत भाषा में इन्होंने कौन सा ग्रंथ लिखा था? जाम्बवती कल्याणम। ठीक है, जाम्बवती कल्याणम तथा तेलुगु भाषा में आमुक्त मालदाय नामक ग्रंथ इन्होंने लिखा था। बाबर ने अपनी आत्मकथा में कृष्णदेव राय को भारत का सबसे शक्तिशाली शासक बताया है। ठीक है, तालीकोटा का युद्ध जो है, जिसको राक्षस तंगड़ी का युद्ध, बन्नीहट्टी का युद्ध भी कहते हैं, ये 23 जनवरी 1565 को हुआ था, जिसमें विजयनगर की पराजय हुई थी। ठीक है, अभी हम लोग ये देख लेंगे विजयनगर आने वाले विदेशी यात्री। तो यात्री, देश और शासक। निकोलो कॉन्टी इटली से आया था देवराय प्रथम के शासनकाल में। अब्दुल रज्जाक फारस से आया था देवराय द्वितीय के काल में। डोमिंगो पायस पुर्तगाल से आया था कृष्णदेव राय के काल में। बारबोसा जो है पुर्तगाल से आया था, ये कृष्णदेव राय के समय। नूनीज जो है ये आपका पुर्तगाल से आया था, अच्युत राय के काल में आया था। अब देखेंगे हम लोग बहमनी साम्राज्य। तो जफर खान हसन गंगू ने नामक एक सरदार था, इसने अलाउद्दीन हसन बहमन शाह की उपाधि धारण करके तेरह सौ सैंतालीस में सिंहासन पर बैठा और बहमनी साम्राज्य की स्थापना की। इसने गुलबर्गा को अपने साम्राज्य की राजधानी बनाया और उसका नाम क्या रखा? अहसानाबाद, अहसानाबाद इसका नाम रखा। ये देख लीजिए प्रमुख राजवंश और उसके संस्थापक। तो बीजापुर आदिल शाही वंश के थे और इसका संस्थापक यूसुफ आदिल शाह था चौदह सौ नवासी में। अहमदनगर निजाम शाही वंश के थे, मलिक अहमद ने संस्थापक इसके थे 1490 में। बरार का इमाद शाही वंश के थे और संस्थापक कौन था? फतेह उल्ला इमाद शाह। स्थापना चौदह सौ चौरासी में। गोलकुंडा
कुतुब शाही वंश के थे कुली कुतुब शाह, इसका संस्थापक था 1518 में। बीदर बरीद शाही वंश का था और अमीर अली बरीद इसके संस्थापक थे 1526 में। ठीक है, तो अब देखेंगे कश्मीर के बारे में। सुहादेव नामक एक हिंदू ने चौदहवीं शताब्दी के प्रारंभ में कश्मीर में हिंदू राज्य की स्थापना की थी। कश्मीर का प्रथम मुस्लिम शासक शाम मीर था। 1420 में अली शाह का भाई शाही खान जैन उल आबदीन नाम से सिंहासन पर बैठा। जैन उल आबदीन ये धार्मिक रूप से सही सनु शासक था और इसके कारण इसे कश्मीर का अकबर कहा गया है। जैनपुर के बारे में देखते हैं। जौनपुर दिल्ली सल्तनत की दुर्बलता का लाभ उठाकर मलिक सरवर ने जौनपुर में स्वतंत्र सरकी राजवंश की नींव डाली। साहित्य और स्थापत्य कला में उन्नति के कारण ही जौनपुर जौनपुर को भारत का सिराज कहा जाता था। इब्राहिम शाह ने 1408 में अटाला मस्जिद का निर्माण करवाया था। हुसैन शाह सरकी इस वंश का अंतिम शासक था। मालवा के बारे में देखते हैं। मालवा में खिलजी वंश की स्थापना महमूद शाह ने किया था। मांडू के किले का निर्माण हुसंग शाह ने करवाया था। बाज बहादुर तथा रूपमती के महल का निर्माण सुल्तान नासिरुद्दीन शाह ने करवाया था। दिलावर खान 1401 ईस्वी में मालवा को स्वतंत्र प्रांत घोषित कर वहां का स्वतंत्र शासक बन गया था। ये सभी सल्तनत काल के समय जितने राज्य थे छोटे-छोटे, इनके बारे में ये सभी हम लोग देख रहे हैं। ठीक है, मांडू में हिंडोला महल का निर्माण गयासुद्दीन खिलजी ने करवाया था। मेवाड़ के बारे में देखते हैं। अलाउद्दीन खिलजी ने 1303 में मेवाड़ के गुहलौत राजवंश के शासक रतन सिंह को पराजित करके मेवाड़ को दिल्ली सल्तनत में मिला लिया था। बाद में गुहलौत राजवंश की एक शाखा सिसोदिया वंश के हमीर देव ने मेवाड़ को स्वतंत्र करा लिया था। राणा कुंभा ने 1448 में चित्तौड़ में एक विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था। खानवा का जो युद्ध था 1527 में राणा सांगा और बाबर के बीच हुआ था और इसमें बाबर जो है विजयी हुआ था। हल्दी घाटी का युद्ध 1576 में राणा प्रताप एवं अकबर के बीच हुआ था। भक्ति आंदोलन अब देखेंगे। अब हम लोग भक्ति आंदोलन देखेंगे। तो भक्ति आंदोलन का वास्तविक विकास जो हुआ था सातवीं तथा बारहवीं सदी के मध्य दक्षिण भारत में हुआ था। दक्षिण भारत में शक्ति आंदोलन का विकास बारह अलवार एवं तिरसठ नयनार संतों के द्वारा किया गया था। भक्ति आंदोलन को दक्षिण भारत से उत्तर भारत लाने का जो श्रेय है रामानंद को है। रामानंद का जन्म बारह सौ निन्यानवे में प्रयाग में हुआ था और इन्होंने प्रयाग तथा वाराणसी में शिक्षा प्राप्त किया था। रामानंद के प्रमुख बारह शिष्यों में पद्मावती, सूरसरी ये महिलाएं थी, कबीर, जुलाहा, रैदास, चमार, सेना,
नाई तथा पीपा राजपूत थे। कबीर के बारे में देख लीजिए, निर्गुण भक्ति धारा से जुड़े कबीर ऐसे संत थे जिन्होंने संत होने के बाद भी पूर्णतः गृहस्थ जीवन का निर्वाह किया। बीजक संत कबीर के उपदेशों का संकलन है। गुरु नानक गुरु नानक का जन्म चौदह सौ उनहत्तर में हुआ था। अविभाजित पंजाब के तलवंडी नामक स्थान में हुआ था, आधुनिक नानकाना साहिब में, ठीक है। गुरु नानक जो थे इन्होंने सिख धर्म की स्थापना की, ठीक है। मीराबाई के बारे में देखते हैं। मीराबाई मेड़ता के रतन सिंह राठौर की इकलौती पुत्री थी और मीराबाई का जो विवाह हुआ था राणा सांगा के बड़े पुत्र भोजराज से हुआ था। मीराबाई ने चार ग्रंथों की रचना की थी, बरसी का मायरा, गीत गोविंद टीका, राग गोविंद, राग सोरठ, ये सभी इनकी रचनाएं हैं। तुलसीदास के बारे में देख लीजिए। तुलसीदास का जन्म जो हुआ था 1532 में उत्तर प्रदेश के बांदा जिले में राजापुर गांव में हुआ था। तुलसीदास ने अनेक ग्रंथ लिखे जिसमें रामचरित मानस, कवितावली, दोहावली और विनय पत्रिका सर्वोत्तम है। नामदेव, ये महाराष्ट्र में भक्ति आंदोलन को लोकप्रिय बनाने में नामदेव की महत्वपूर्ण भूमिका है। इनके गुरु विसोबा खेचर या खेचर नाथ थे। नामदेव बरकरी संप्रदाय से संबंधित थे। रैदास के बारे में देख लीजिए। रैदास चमार जाति के थे और ये काशी में निवास करते थे। इन्होंने रैदासी संप्रदाय की स्थापना की थी। दादू दयाल, इनका जन्म 1544 में अहमदाबाद में हुआ था और ये धुनिया जाति के थे। दादू 1586 में आमेर में अकबर से मिले थे। दादू दयाल ने निपक नामक आंदोलन चलाया था। अब देखिए सूफी आंदोलन। सूफी शब्द की उत्पत्ति अरबी भाषा के सफा से हुई है। इसका अर्थ होता है पवित्रता। चौदह सिलसिलों या रहस्यवादी संगठनों में चिश्ती, सुहरावर्दी, कादरी, नक्शबंदी और सतरिया जो है अधिक महत्वपूर्ण है। इनके बारे में अब देख लेते हैं। सबसे पहले चिश्ती सिलसिला। ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती ने भारत में चिश्तिया परंपरा की नींव डाली। शेख फरीदुद्दीन गज ए शंकर चिश्ती सिलसिले के प्रमुख सूफी संत थे जो बाबा फरीद के नाम से प्रसिद्ध थे। बाबा फरीद के दो प्रमुख शिष्य निजामुद्दीन औलिया और नासिरुद्दीन चिराग ए देहलवी चिश्ती संप्रदाय के प्रसिद्ध संत हुए थे। निजामुद्दीन औलिया के प्रमुख शिष्य शेख सलीम चिश्ती, अमीर खुसरो और हसन देहलवी थे।
अब देख लीजिए प्रमुख सूफी सिलसिला और उसके संस्थापक। तो सबसे पहले चिश्ती, चिश्ती के संस्थापक ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती थे। सुहरावर्दी के अब्दुल नजीब अल सुहरावर्दी, कादरी के शेख अब्दुल कादिर जिलानी थे। सतारी के शेख अब्दुल्ला सतारी, फिरदौसी के बदरुद्दीन, नक्शबंदी के ख्वाजा बाकी बिल्ला थे। सूफी संत और उनकी उपाधियां देख लेते हैं। तो सूफी संत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की उपाधि थी कुतुब उल अफ्ताब। शेख हमीदुद्दीन नागौरी की उपाधि सुल्तान तारिकीन। शेख निजामुद्दीन औलिया का महबूब ए इलाही सुल्तान उल औलिया। शेख सिराजुद्दीन उस्मानी का आईने हिंद। शेख नासिरुद्दीन महमूद का चिराग ए देहलवी। शेख सलीम चिश्ती का शेख उल हिंद। अब्दुल अब्दुल कादिर जिलानी का पिरान ए पीर महबूब ए सुहानी सुभानी है। और शेख अहमद सरहिंदी का मुजद्दिद अलिफ सनी, ये इसका था। अब देखेंगे मुगल साम्राज्य। बाबर ने भारत में 1526 में मुगल साम्राज्य को स्थापित किया। बाबर के बारे में देखते हैं 1526 से 30। तो जहीरुद्दीन मुहम्मद बाबर का जो जन्म हुआ था ये 14 फरवरी चौदह सौ तिरासी को फरगना के एक छोटे से राज्य में हुआ था। और बाबर के पिता का नाम था उमर शेख मिर्जा तथा माता का नाम कुतलुग निगार खानम था। बाबर के प्रमुख युद्ध देख लेते हैं। पानीपत का प्रथम युद्ध इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच हुआ था। विजेता सभी में बाबर ही था। और कब हुआ था? 21 अप्रैल 1526 को। खानवा का युद्ध 17 मार्च 1527 को हुआ था और राणा सांगा एवं बाबर के बीच हुआ था। चंदेरी का युद्ध 29 जनवरी 1528 को हुआ था। मेदिनी राय मेदिनी राय और बाबर के बीच हुआ था। घाघरा का युद्ध 5 मई 1529 को हुआ था अफगान एवं बाबर के बीच, और सभी में बाबर ही विजेता रहा। ठीक है, बाबर ने अपनी आत्मकथा तुजुक ए बाबरी में लिखा, जिसे बाबरनामा कहते हैं, और ये तुर्की भाषा में लिखा था। बाबर की आत्मकथा का फारसी भाषा में अनुवाद खान खाना ने किया था और इस कार्य में पायंदा खान ने सहयोग किया था। बाबर की मृत्यु 26 दिसंबर 1530 को आगरा में हो जाती है। बाद में उसकी पूर्व इच्छा अनुसार काबुल में उसके द्वारा चुने गए स्थान पर दफनाया गया था। हुमायूं के बारे में देखिए, हुमायूं 27 जनवरी 1556 को दीन पनाह भवन में स्थित पुस्तकालयों के सीढ़ियों से गिरकर हुमायूं की मृत्यु हो जाती है। और ये पहले राज।
हुमायूं जो था 1530 से 40 के बीच रहा और 1555 से 56 के बीच रहा और फिर छप्पन में तो मृत्यु हो जाती है। शेर शाह सूरी देख लीजिए 1540 से 1545। मध्यकाल में भारत में सूर वंश के द्वितीय अफगान साम्राज्य की स्थापना शेर शाह सूरी ने किया था। शेर शाह के बचपन का नाम क्या था? फरीद था। दक्षिण बिहार के सूबेदार बहार खान लो, लोहानी ने एक शेर को मारने के उपलक्ष्य में फरीद को शेर खान की उपाधि दी थी। बिलग्राम युद्ध के पश्चात शेर शाह जो था दिल्ली की गद्दी पर बैठा। शेर शाह का मकबरा सासाराम में है। रोहतासगढ़ का किला तथा किला ए कुहना नामक जो मस्जिद है का निर्माण शेर शाह के द्वारा किया गया था। शेरशाह का अंतिम युद्ध अभियान 1545 में कालिंजर को माना जाता है। अब देख लीजिए हुमायूं के प्रमुख युद्ध देख लेते हैं। चौसा का युद्ध 26 जून पंद्रह को शेर खान और हुमायूं के बीच हुआ था और शेर खां विजेता था। बिलग्राम का युद्ध में 17 मई 1540 को शेर खान एवं हुमायूं के बीच ही हुआ था, शेर खां ही विजेता था। अब अकबर आ जाते हैं, अकबर द्वारा किए गए महत्वपूर्ण कार्य अकबर के बारे में देखेंगे आगे। तो दास प्रथा का अंत पंद्रह में किया था, पर्दा शासन का अंत पंद्रह में, तीर्थ यात्रा कर की समाप्ति पंद्रह में, जजिया कर की समाप्ति पंद्रह में, फतेहपुर सीकरी की स्थापना एवं आगरा से फतेहपुर सीकरी राजधानी परिवर्तन 1571 में, इबादत खाना की स्थापना इसको पूजा गृह भी कहते हैं 1575 में, मजहर की स्थापना पंद्रह में, दीन ए इलाही की स्थापना पंद्रह में, इलाही संवत की शुरुआत पंद्रह में। ये था अकबर द्वारा किए गए महत्वपूर्ण कार्य। अब अकबर के बारे में देख लेते हैं। 1556 से 1605। अकबर का जन्म 15 अक्टूबर 1542 को हुमायूं की पत्नी हमीदा बानू बेगम के गर्भ से अमरकोट के राणा बीरसाल के महल में हुआ था। अकबर का राज्याभिषेक लगभग तेरह वर्ष की उम्र में 14 फरवरी 1556 को कालानौर में उनके संरक्षक बैरम खान द्वारा ईंटों के सिंहासन पर किया गया था। 5 नवंबर 1556 को अकबर एवं हेमू के बीच पानीपत का दूसरा युद्ध हुआ था। बीरबल के बचपन का नाम महेश दास था। अकबर के दीवान टोडरमल ने भू राजस्व के क्षेत्र में दहशाला व्यवस्था में ख्याति अर्जित की थी। अकबर के दरबार में प्रसिद्ध संगीतकार तानसेन रहते थे। अकबर ने तानसेन को कंठाभरण वाणी विलास की उपाधि दी थी। तानसेन का मूल नाम रामतनु पांडे था। अकबर के दरबार के प्रसिद्ध चित्रकार अब्दुल समद, दसवंद और बसावन थे। बाज बहादुर, बाबा रामदास, बैजू बावरा अकबर के शासनकाल के प्रमुख संगीतकार थे। अकबर के शासन प्रणाली की प्रमुख विशेषता मनसबदारी व्यवस्था थी। फैजी ने लीलावती तथा अबुल फजल ने कालिया दमन का फारसी में अनुवाद किया था। अकबर इंग्लैंड की रानी एलिजाबेथ प्रथम की समकालीन था। अकबर की मृत्यु अक्टूबर 1605 में पेचिश रोग से हो गई थी। अकबर को आगरा के निकट सिकंदरा में दफनाया गया था। अब जहांगीर के बारे में देखेंगे 1605 से 1627। मुगल बादशाह अकबर के पुत्र जहांगीर सलीम का जन्म 30 अगस्त पंद्रह को फतेहपुर सीकरी में स्थित शेख सलीम चिश्ती की कुटिया में आमेर के राजा भारमल की पुत्री मरियम उज्जमानी के गर्भ से हुआ था। खुसरो को सहायता देने के कारण जहांगीर ने सिखों के पांचवें गुरु अर्जुन देव को फांसी दिलवा दी थी। नूरजहां का वास्तविक नाम मेहरू निसा था। विवाह के उपरांत जहांगीर ने उसे नूरजहां की उपाधि दी थी। एतमादुद्दौला के मकबरे का निर्माण जो है ये नूरजहां ने करवाया था, जो पूर्ण रूप से सफ़ेद संगमरमर से निर्मित है और सर्वप्रथम इसी इमारत में पितरा डुरा या जड़ाऊ का काम किया गया था। जहांगीर के ज्येष्ठ पुत्र खुसरो ने 1606 ईस्वी में विद्रोह किया था। जहांगीर ने अपने साम्राज्य में तंबाकू पर प्रतिबंध लगा दिया था। जहांगीर का शासनकाल चित्रकला का स्वर्ण काल माना जाता है। जहांगीर के समय सर्वोत्कृष्ट चित्रकार उस्ताद मंसूर और अबुल हसन था। जहांगीर ने अपनी आत्मकथा तुजुक ए बाबरी फारसी में लिखा था जहांगीर ने, ठीक है। अब देखते हैं प्रमुख स्थापत्य और उसके बारे में निर्माणकर्ता। तो आगरा फोर्ट का निर्माण अकबर ने 1565 से तिहत्तर के बीच करवाया था। फतेहपुर सीकरी भी अकबर के द्वारा 1571 से पचासी के बीच। ताजमहल शाहजहां के द्वारा 1631 से 48 के बीच। जामा मस्जिद दिल्ली का ये शाहजहां के द्वारा 1650 से छप्पन के बीच। लाल किला शाहजहां के द्वारा 1638 से 48 के बीच। बीबी का मकबरा औरंगजेब के द्वारा सोलह सौ इक्यावन से इकसठ के बीच करवाया गया था। जहांगीर के दरबार में आने वाला ब्रिटिश सम्राट जेम्स प्रथम का राजदूत थॉमस रो था। ये जहांगीर हो गया। अब शाहजहां देखेंगे 1628 से सोलह और शाहजहां का जो जन्म है जनवरी पंद्रह सौ बानवे में जहांगीर की पत्नी जगत गोसाई के गर्भ से लाहौर में हुआ था। शाहजहां के बचपन का नाम खुर्रम था। 1612 में खुर्रम का विवाह आसफ खान की पुत्री अर्जुमंद बानो बेगम से हुआ है। अर्जुमंद बानो बेगम कालांतर में मुमताज महल के नाम से विख्यात हुई थी और मुमताज महल की मृत्यु के बाद उसकी स्मृति में शाहजहां ने उसकी कब्र पर ताजमहल का निर्माण करवाया और ताजमहल का निर्माता जो था उस्ताद अहमद लाहौरी था। अब मुगल कालीन पुस्तकें देख लेते हैं और लेखक देख लेते हैं। तुजुक ए बाबरी बाबरनामा, ये बाबर के द्वारा लिखा गया है तुर्की भाषा में। तारीख ए रसीदी मिर्जा हैदर दुगलत के द्वारा फारसी में, बाकी सब फारसी में ही है, ठीक है। एक बाबरनामा ही तुर्की में था। हुमायूं नामा गुलबदन बेगम के द्वारा, तारीख ए सलातीन ए अफगान ये अहमद यादगार के द्वारा, हबीब उस सियार एवं कानून ए हुमायूनी खुंदमीर के द्वारा, तारीख ए शेरशाही तोहफा ए अकबर शाही ए अब्बास खान सरवानी के द्वारा, अकबरनामा अबुल फजल के द्वारा, तबकात ए अकबरी निजामुद्दीन अहमद के द्वारा, मुतकब उस तवारीख अब्दुल कादिर बदायूनी के द्वारा, इकबाल नामा ए जहांगीरी मोतबिंद के खान के द्वारा, मोतमिद खान के द्वारा। जहांगीर के दरबार में आने वाला ब्रिटिश सम्राट जेम्स प्रथम, ये तो हो गया ना, जेम्स प्रथम का राजदूत टॉमस रो था। अप्रैल सोलह में धर्मत का युद्ध होता है, इसमें शाही सेना और औरंगजेब के बीच हुआ था ये युद्ध धर्मत का, जिसमें शाही सेना की पराजय हुई थी। सोलह मई सोलह में सामूगढ़ का युद्ध दारा शिकोह और औरंगजेब के बीच होता है, इसमें दारा की पराजय हुई। दारा शिकोह ने सिर ए अकबर के नाम से उपनिषदों का अनुवाद करवाया था। शाहजहां की मृत्यु 22 जनवरी सोलह को हो गई। अब औरंगजेब के बारे में देखेंगे सोलह से 1707 तो मुइनुद्दीन मोहम्मद औरंगजेब का जन्म 3 नवंबर 1618 को उज्जैन के निकट दोहद नामक स्थान पर हुआ था, पर शाहजहां की पत्नी मुमताज महल के गर्भ से हुआ था। औरंगजेब ने जुलाई सोलह में अपना पहला राज्य अभिषेक कराया और दूसरा राज्य अभिषेक जून सोलह में दिल्ली में ही करवाया था। औरंगजेब ने इस्लाम धर्म स्वीकार न करने के कारण 1675 में सिखों के नौवें गुरु तेग बहादुर की हत्या करा दी थी। औरंगजेब वीणा नामक वाद्य यंत्र बजाने में दक्ष था। औरंगजेब ने हिंदुओं पर पुनः जजिया कर लगा दिया। औरंगजेब की मृत्यु 21 फरवरी या 3 मार्च 1707 को अहमदनगर में हो गई थी।
अब मुगल शासन व्यवस्था देखते हैं। मुगल काल में मीर बख्शी सैन्य विभाग का प्रधान होता था। मुगल प्रशासनिक शब्दावली में माल शब्द जो है भू राजस्व से संबंधित था। मुगलों की सैन्य व्यवस्था दशमलव पद्धति प्रणाली पर आधारित थी। न्याय विभाग का जो प्रमुख था काजी उल कुजात होता था। अकबर के समय में भूमि को उपज के आधार पर चार श्रेणियों में बांटा गया था, पोलज, परती, चाचर और बंजर। मुगल बादशाह और उनके मकबरे देख लेते हैं। बाबर का काबुल में है, हुमायूं का दिल्ली में है, अकबर का आगरा सिकंदरा में है, जहांगीर का लाहौर शाहदरा में है, शाहजहां का आगरा में है, औरंगजेब का औरंगाबाद दौलताबाद में है। ये हो गया मुगलों के बारे में। अब मराठों का उत्कर्ष देख लेते हैं। शिवाजी को मराठा साम्राज्य का संस्थापक कहा जाता है। शिवाजी का जन्म 6 अप्रैल 1627 को या 19 फरवरी 1630 को शिवनेर के दुर्ग में हुआ था। दो डेट दिया हुआ है तो ये कोई बात नहीं, इतिहासकारों में मतभेद रहा होगा। शिवाजी के पिता का नाम शाहजी भोसले एवं माता का नाम जीजाबाई था। शिवाजी ने मुगलों के प्रतिनिधि राजा जयसिंह के साथ जून 1665 में एक संधि कर ली थी। यह संधि पुरंदर की संधि के नाम से फेमस है। शिवाजी ने रायगढ़ को अपनी राजधानी बनाया था। 1665 में शिवाजी ने बीजापुर के सेनापति अफजल खान की हत्या कर दी। 1674 में शिवाजी का राज्याभिषेक काशी के प्रसिद्ध विद्वान गंगा भट्ट द्वारा करवाया गया। मराठा प्रशासन में अष्ट प्रधान नाम की मंत्री परिषद थी। तो देख लेते हैं अष्ट प्रधान के बारे में। पेशवा राजा का मंत्री होता था, अमात्य वित्त एवं राजस्व मंत्री होता था, वाकिया नवीस या मंत्री जो था ये राजा के दैनिक कार्यों तथा दरबार की प्रतिदिन की कार्यवाहियों का विवरण रखता था। सचिव राजकीय पत्र व्यवहार का कार्य देखता था। सुमंत या दबीर विदेश मंत्री होता था। सेनापति या सर ए नौबत ये सेना की भर्ती, संगठन, रसद आदि का प्रबंधन करता था। पंडित राव विद्वानों और धार्मिक कार्यों के लिए अनुदानों का दायित्व निभाना, न्यायाधीश मुख्य न्यायाधीश होता था। शिवाजी के उत्तराधिकारी देख लीजिए, संभाजी। संभाजी शिवाजी का ज्येष्ठ पुत्र था। इसने 1680 से नवासी तक शासन किया था। राजा राम शिवाजी के कनिष्ठ पुत्र राजा राम के नेतृत्व में मुगलों के विरुद्ध मराठा स्वतंत्रता संग्राम जारी रखा। राजा राम ने संभाजी संभाजी के पुत्र साहू के प्रतिनिधि के रूप में शासन किया था। ताराबाई, राजा राम की मृत्यु के बाद विधवा ताराबाई ने अपने चार वर्षीय पुत्र शिवाजी द्वितीय को गद्दी पर बैठाया और संघर्ष जारी रखा। साहू जी, साहू के शासनकाल में मराठा शक्ति का विस्तार हुआ। चौथ सरदेशमुखी भूमिकर राजकीय आय के स्रोत थे। प्रमुख पेशवा देख लेते हैं तो बालाजी विश्वनाथ 1713 से 20 तक रहा। बालाजी विश्वनाथ मराठा साम्राज्य के द्वितीय संस्थापक के रूप में प्रसिद्ध हैं। पेशवा बालाजी प्रथम, ये 1720 से 40 के बीच। बालाजी बाजीराव और श्रेष्ठ मराठा सेनापति सिद्ध हुए और 1733 में संपूर्ण मालवा क्षेत्र और गुजरात पर मराठा आधिपत्य हो गया था। बालाजी बाजीराव 1740 से 1761 तक। बालाजी बाजीराव के काल में मराठे अपनी शक्ति से दक्षिण से चौथ और सरदेशमुखी वसूलने लगे। तो इस तरह देखिए आपका मध्यकालीन भारत का इतिहास कंप्लीट हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किया कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। साथ ही अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। तो चलिए अब नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं।